चलिए ध्यान दीजित देखे आप लोगो सबसे पहले तो डिसिप्लीन फॉलो करना है ब्रीफ में दो तीर मिनट बता देते हैं ठीक है ना यह फर्स्ट वाले गेट से केवल गर्स लोका एंट्री है ठीक है ना वाज लोग पीछे वाले गेट से एंट्री करेंगे पीछे में दो गेट है एक वहां पर है और पीछे ठीक है ठीक ना तो उदर से वाज लोग एंट्री करेंगे और हमेशा गर्स लोग इस गेट सेंट्री करेंगे ठीक है ना उसके बाद से अभी जो अभी जब तक कोरोना का ये परोना तैसे खतम हो गया है फैक्षिन भी लगने लगा ह लेकिन इसके बाव जो तभी जो हम लोग को प्रोटोकॉल्स मिला हुआ है बिहार गॉर्णमेंट से तो उसको फॉलो करना है तो उसको फॉलो करना आप सभी को करना क्या है यहां पर ध्यान दीजे आप लोगो करना क्या है कि आप लोगों को लिए नहीं चल रहा है तो आप लोगों को ये करना है कि मास्क डेली लेकर मास्क पहन कर आना है ठीक है ना इसको हमेशा याद रखिएगा खासकर दो-तीन महीना ठीक है ना कि मास्क पहन कर आना है यह से एक हैंट सेंटाइजयर रखिए अपने पास आप हैंट सेंटाइजर रखिए और आये तो अन्ट 18 कर लिए इसे गेट का डिस्टेंस मेंटेन करना है छेप फीट के दूरी पर बैठना है तो हम तो बोले थे कि एक एक बेंच पे मतलब एक लोको बैठने के लिए लिए आप सब दो दो लोग बैठे हुए हैं तो थ्वासा इसको भी ध्यान दीजे आपके लिए जरूरी है ठीक है ना आपका मैथ के पॉइंट अब भूस अगर बात करें तो दीए मैथ के लिए हमेशा हम एक सेंटेंश से अपने बैच को प्रारंप करते हैं यह सेंटेंश मेरा हर बैच में कॉमन होता है उस सेंटेंश यह हम यहाप सेंटेंश लिख रहा है कि ध्यान दीजे तो इप सिप इफ यू ह यह sentence पहले आप समझ लिजे और उसके बाद यह sentence लिखिएगा भी यहर भी यहर यहर अईब यवगर वैव तो यह सेंटेंस जो है इसका मीनिंग पहले समझेए उसके बाद हम हम है की सुरवात करेंगे दिखें इसमें इसके पहले जो है इसमें एडज Its 막 भाद है राइट यानि एटिचूर की से इस्ता बता रहा है क्या अगर आपके पास एक राइट एटीचूड हो और साथ में क्या हो एप्रिचूड देन ग्लाइम एड़ टॉप अपने एल्टीचूड यहां पे एल्टीचूड वर्ड लिखा हुआ यह तीन वर्ट को हम में मेंली फोकस किये हुए है ध्यान दिजेगा एल्टीचूड का मतलब क्या होता है उसको थ्वा समझेए जो यह वर्ड है एल्टीचूड इसका मीनिंग समझेए आप लो जैसे मान लिजे कि ट्राइंगल जब आप पढ़िएगा तो ट्राइंगल में इसको हम साइड बोलते हैं इसको भी हम क्या बोलते ह हैं साइड बोलते हैं यह सब साइड है जी और उसके बाद से यहां से जो हम लंब गिराते हैं इस लंब को हम क्या बोलते हैं एल्टीचूड बोलते हैं लंब को हम क्या बोलते हैं एल्टीचूड एल्टीचूड का मतलब होता है सिर्स सभजे कि किसी चीज एल्टीचूड क तो इसका मिनिंग समझना है, attitude का मतलब क्या होता है, तो attitude का मतलब होता है, the way of walking and the way of talking, यानि कि आप कैसे चलते हैं, कैसे बात करते हैं, आपका behavior क्या है, कैसे सोचते हैं, अपने बड़ों को समान देते हैं कि नहीं देते हैं, अपने गुरु को समान देते हैं कि नहीं देते ह यह सब चीज जो है आजाता है किसमें राइट अटिश और हलाकि कुछ लोग एटिचूड का मीनिंग भी दूसरे तरीका से लेते हैं जैसे आटिचूड में कभी बोल दिया जाता है क्या रहे वह बहुत अटिचूड वाला बनता है तो यह जो एटिचूड वाला बनता है या आप ही को बोले कि बहुत एटिचूड वाल आदमी है तो डैट मिंस क्या है एटिचूड का मतलब है कि उसके पास एक काइंड ऑफ जो है घमंड है ठीका ना उसमें थोआसा कहीं नहीं कहीं कहीं क्या है घमंड है तो उचीज से बचना है आप कितना भी उपर चले जाई है ले आगे बढ़ने के बाद से हम मालीज आपके माता पीता आपके भाई बहन सपोर्ट करके आपको आगे बहाए और कल के डेट में आप ऑफिसर जब बनिएगा तो अफिसर बनने के बाद आप उन्हीं के सामने घमंड करने लगे लगे कि पापा आपको पता है कुछ ममी आपक लेकिन वहीं जब राइट एटिटी चूट की बात की जाए तो राइट एटिटी चूट का मतलब होता है कि सही बिनम्र रहिए बेहवार सही होना चाहिए बात करने का तरीका सही होना चाहिए बात करने में जो टर्म्स आप यूज करते हैं गलाट टर्म्स नहीं होना चाहिए किसी किसी को देखते हैं न कि थोगा सा पैसा कमाने लगा तो उसका एक बदल जाता है तरीका बोलने का तरीका बदल जाता है यह नहीं होना चाहिए हमेशा दो कोई आदमी कितना भी उपर उड़ता हैं मं दो कभी ना करता है यह नहीं कभी ना तीक busy California लोगर का ज्यादा बात नहीं करेंगे चले धान दीजे तो वहीं डाइट एटी चूड़ होना चाहिए राइट एट चूड़ का मतलब आप समझे दर वे आफ वाकिंग दर वे आफ टॉकिंग ठीक अना इसके बाद यहां पर जाए एक टॉम से सबसे इंपोर्टेंट हम लोग है यह का ना तो उसमें लीके का लिखेगा की इप्रिट चूब टेस्ट को एप्टी यूड एप्रिट्यूट टेस्ट को भी कैटके बुक के लिए कैट ऊगर आप भूली जाए को यह स्टेंडर्ड भूक लिखेंगा तो उसमें यह लिखता है कि में रूक नहीं इस लाइन का मीनिंग निकालते हैं, थ्वा समझेए आप क्या इसका मीनिंग हुआ दोस्त, क्या हुआ बताइएगा, if you have right attitude, यानि अगर आपके पास right attitude हो, aperture हो, aperture का मतलब math, math का मतलब सोचने का तरीका, math का मतलब क्या चीज़, सोचने का तरीका, पढ़ने का तरीका, मैठ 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 Class effects कीजों को चीजों को अगर माल लीजे मशलिटे मैठ का ढम हम आपके ब्रियन का मैध का कि एक झांपल लेते हैं दोस्त ईस्ट इसां पल देते हैं यह पर हम हम कुछ लिख रहा है रहे हैं और आप बताइएगा कि उसमें क्या पटन बन रहा है मतलम मैर्थ यह सा गुषॉ कर देखना पर देख रहे है न जैसे मां लोग में यहां पर लिख रहा है ठीक है ना एक एकजाम्पल दे रहे है ऐसे इस सटन एकजाम्पल हम पढ़ा नहीं रहे हैं अभी पढ़ाएंगे आप लोको जैसे मैं एकजाम्पल दे रहा हूँ आप लोको सामने 99 इंटु 5 पे सपोज ठीक है ना ध्यान दीजेगा सभी लो तो यहाँ पर हम लिख रहे है 9 into five. हम नहीं पढ़ा रहे हैं आपको लिना पढ़ रहे हैं दिकत यह है क्योंकि आपका दिमाग तो थोड़ा बोट है ही क्योंकि मैथ है ठीक है ना कुछ समझ माया यहां पर आपको कुछ समझ माया क्या समझ माया की हाउट नाई ठीक है ना, how to multiply by 5 with reckoning 9, अगर 9 रेकर करें तो कैसे हम multiply करें, ठीक है ना, ये चीज आप जो है, पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, हम यहाँ पे लिखें लेकिन आप समझ गए, हम बहुत जादा समझाने, math एक pattern देता है, math क्या देता है, एक pattern देता है, यहाँ पे pattern है, कि 99 में अगर 5 से multiply करिएगा, तो कुछ नहीं करना है, 9 into 5 होता है, 45 और एक नव बच गया, एक नव बीच में आ गया, कुछ नहीं करना है, पूरा पांस करेंगे, 45 मिलेगा, और 29 यहाँ पर आपको लिख देना है, हम यह समझाए, कि 99 तो यहाँ पे 45 होता है, और 39 बच्छा हुआ, इसको यहाँ पे लिख देना है, यहाँ पे हम समझाए कि 99 into 5, 45 होता है, और यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 9 है, तो 49 यहाँ पे आपको जोता है, क्या करना है, लिख देना है, हम नहीं भी समझाए होते हैं, आप एक पेटरन को पकड़ दिये थे, आपका माइन काम करने लगा था, क्योंकि पेटरन है, तो मैथ पेटरन सिखाता है, और जीए समय भी पेटरन पकड़ के अगर आप याद करिएगा, तो ओचीज लंबे समय तक याद रहता है, अगर अगर इंगलिस भी एक पेटरन से याद रखिएगा, तो आपको इंगलिस भी लंबे समय तक याद रहता है, यानि तो मैथ हे स्ट्रॉंग होगा न इस अब मैड रिजल्ट रुखने वाला नहीं, अब हम जिस पड़ है, बादराद समझ में, अब हम रिजिनिंग पड़ है, अब क्या पड़ है, इंगलिज पड़ है, तो कुछ भी, कितना भी दिमाग लगा लिजे, इसको बोला जाता है, इस मेंद कर्क हमां का बोले धर करेसेल कि ए है क्वेवर कु क्या बोलते है थे जाल फॉक ए वितामे कले है फी ंयदम इस ना कर्फ दूख गाइए थना त्यूष सब्कस्क्षाक्षनào धारा तुर्ट करी कि ओर्व ये गा उन्चाहस हो जाता है तो बहुत दुख होता है कभी कभी औरतालीस हो जाता है तो दुख होता है अरिफ हे सही हुआ मैं दो लिश में आप पचास में पचास बना पाएंगे नहीं बनाएंगे जिस अन्लिम्टेड है एक हिस्टी पढ़िएगा एक अगर आप एंसेंट हिस्टी में भी तीन पाट एंसेंट मेडाईवल और मड़न अब उसमें इतना लंबा चोड़ा कहानी आप रटिएगा सब पुश करिएगा तो उ उसके बाद से उसमें से तीन कोशन आएगा चार कोशन आएगा हिस्टी में पूरा पढ़े तीन चार कोशन आएगा आप उसके लिए हिस्टी के लिए पढ़ना नहीं सही पुशे तो याद करना है उसमें भी ठीक है उसमें भी स्टोरी है समझना है बट उसके कंपरिटिव लाइफ में कभी भी अंसक्सेसफुल नहीं रहेगा और अंसक्सेसफुल हो भी गया कोई गवर्मेंट जॉब नहीं भी हुआ उसको तो भी मैट कहीं भी कोचिंग खोल देगा ना वर्स कंडिशन की बात कर रहे हैं इसा कुछ नहीं है हम सोग से पढ़ाते हैं ठीक ना मेरा होबी है पढ़ाना इसलिए हम टीचिंग करते हैं आप लोग का होबी होगा तो आप लोग भी पढ़ाईएगा लेकिन माल लीजे कि कभी मजबूरी आ गया ऐसा तो कहीं भी गेटर नोडा डेली मुंबई बैंगलोर क आपका पेट जो है ना आपका भी जो है भूखे नहीं रहिएगा मैं ऐसा सब्जेक्ट है बातार समझे में जिसका खुल दीजेगा बैंगलोर में कोई पुछब नहीं करेगा समझे नहीं है नहीं हाँ बढ़िया लेवल का यूपियस से वारा कराईएगा तो ठीक चलेगा लेगन उसके लिए बहुत है श्टगल करना पड़ेगा लेगन मैथ में कहीं आप वहला क्लास दुसरा क्लास पांचवा छथा साथा आठावा आठावा नौवा का मैथ पहाईए पटीस-पचास दर कहीं भी कमा लिजेगा जोब से ज्यादा कमाईएगा किसे ज्यादा आ रहे हैं आप बातर समझ बद तो मैसी सिले अच्छे सकरना चले थे अंदीजे तो हम यह समझा रहे थे बाबू हम यह आप लोग अपको समझा रहे थे कि if you have right attitude attitude स्थाइब होना चाहिए यह हो चाहें नहों लेकिन यह होना चाहिए भाले मैत कम जोड़ हो भाले कुछ भी कम जोड़ हो behavior सही मिलेगा कुई रोख नहीं सकता है तो यह सब सब्सक्राइब चीज है उसके बाद इसे जानते ना आपो, you can climb at the top of any altitude, यानि किसी भी उंचाई पर आप पहुच सकते हैं, अगर आपका math सही है, और आपका behavior, आचरन, ये सब सही है तो, clear है ये चीज, ये मेरा sentence नहीं है, ये किसी बहुत बड़े philosopher का sentence है, जब हम B.T.E.C. कर रहे थे, तो B.T.E.C. में एक subject था, antenna, आ हर जगा एंटीना लगा होता है, एक subject है पढ़ना था, हम लोग को electronics and communication में, एंटीना, तो उसके book के नीचे जो है ना, हर पेज पर, हर new chapter जब स्टार्ट होता था ना, तो वहां पे एक English में बहुत बढ़िया, ये रहता था, तो वहीं पे ये लिखा हुआ था, तो ये चीज ले लिखे, फड़ाफट लिखे, अलाइन वाले गुद बादी अज गुद इविनिंग, गुद इविनिंग, स्वेता, सीमा, मोहन, स्याम, नंद किसोर, अलाइन वाले लोगों भी नोट कर लीजे, नोट कर लिए, चलिए देखिएगा आगे हम बढ़ते हैं, बाबू, सुनिए, भी चुपात चुक है, नाइन इंटू फाइब बताना का अवर्य को क्या होगा, फोडिफाई ऐसे जिए, और बीच में क्या करीए गाइव एक नोटी करना यहां पर हम लिकना है कि लिए कि कैंपर यह इसका बताइए भैलू क्या ओगा यह बताईया कि अगया जी हां तो नौ पचे कितना जी पैफालीस और उसके बासरे यहां पर तीन गो नौ बीच में लिखी लीजिए ठीक ना यह चीज़ हम करवा दिये अभी इसको भी नोट करते जाएए चलिए हम अभी नास कुमार लाइट कम है अब कितना लाइट रहे गए हो गया क्या चलिए अब हम लोग ऐसे तो हम आप लोगों को पढ़ाएंगे ठीक है ना हम आप लोगों को जोड भी पढ़ाएंगे ठीक है ना और सिलेवस हम बता नहीं रहा है तो पूरा बिस्वास के साथ पढ़िया आया है तो कि कोई ना कोई बताया होगा तभी यहां पर आया है तो पूरा सिलेबस एटू जेट बढ़िया से पढ़ाया जाएगा उसके बारे में एक दब निश्रीनते रही है ठीक है ना हम अभी चाह रहे हैं कि आप लोग हम लोग स्टार्ट करते हैं एडिंग डालिये का मल्टिप्लिकेशन ही डालिया मल्टिप्लिकेशन हम लोग पर ने जा रहे हैं बैसिक मैँएख इसको हम रवी भी बोलते हैं आप बेसिक और एपिर मैत टीख है ना इसका मतलब क्या हुआ एकदम हम लोगों को फास्ट करना है चीजों को चले ध्यान दिजिए हम मल्टिप्लीकेस्टन में न हम सबसे पहले एकदम असान से स्टार्ट कर रहें दोस्त देखेगा हम यहां पिलिख रहा है दो अंको का गुड़ा दो अंको से दो अंको का गुड़ा हेडिंग डाल लिजे दो अंको का गुड़ा दो अंको से दो अंको से दो अंको का गुड़ा दो अंको से ठीक है ना यह हम लोग पढ़ने जा रहे है दो अंको का गुड़ा दो अंको से करना है ठीक है चलिए देखि जैसे माल लिए भाई कि यहां पर हम लिए 73 और यहां पर जैसे माल लिए हम ले लिए 2-3 सपोज ले लिए इसको multiply करना है जी multiply करना सबको आता ही है कोई दिकत नहीं है लेगिन हमको fast करना है तो ध्यान दिजे ये नियम आप लोग अप्लाई करिएगा फिलहाल इसका मतलब है क्रोस क्रोस ये step number one है step number two है और ये step number three है तीन step में multiply करना है step number one step number two step number three तीन step पहला step है इकाई का गोड़ा इकाई से unit digit का multiplication unit digit से पहला step है तीसरा step है टेंस डिजिट का multiplication टेंस डिजिट से आप बीच वाला multiplication है क्रोस मल्टिप्लिकेशन यानि की टेंस डिजिट का multiplication unit digit से और unit digit का multiplication टेंस डिजिट से और इसको तीजी में कर लेना है जैसे हम कर रहा है देखिएगा बताए ये तीन तीरी के कितना टीर में तीन मल्टिप्लाई होगा ठीक है ना तो कितना मिलेगा नो तीन साथे 21 आतीन दुना 6 27 पताए साथ तीरी का एकाइस आतीन दुना 6 21 और 6 कितना 27 27 का कितना 7 हाथ में 2 7 दूना 14 आर 14 दो बोलिये 16 तो यह हम एक बार में लिखेंगे 167 9 हम लोग का अंसर है समझ मैं है आप लोको एक बार नोट करिए का जल्दी से नोट करते जाईए इसको नहीं रहा है इसको हटा दे इसको साइब कर दे अ अ अ अ अब उदर बैठे गहते हैं लिखे नोट किट आने वाले टाइम में वहां प्रोजेक्टर लगवाने वाले हैं ठीक ना यह एक प्रोजेक्टर लगवा देंगे आप लोगो दिकत नहीं होगा ठीक ना नोट कर लिए हैं चली देखे तो इसको मिटा रहे हैं इंगलिस वाले लोग लिख लेंगे ठीक नाग कि मल्टिप्लिकेशन आफ मल्टिप्लिकेशन आफ टू डिजिट विथ टू डिजिट दू डिजिट दो अंको का दो अंको से गूड़ा और जन्म हम एक एक्जामपल और देते हैं हम हम क्या एक्जामपल देंगे आप लोग बनांए हम बस लिख देते यहाँ पर बनाई की आजए मठीशन गीजर फोटीश से यहां पर और यहाँ पर हम लिख रहा है 37 है इन दोनों को मल्टिप्लाई करना है तेजी में तेजी में मल्टिप्लाई करिए तेजी में मल्टिप्लाई करिए आप लो क्या हो जागा very good 17 0 2 बना लिए है चलिए देखे देखे तो यार अरे एकदम एक चीज़ारे बता दें जो क्लास में बढ़िए और ये बढ़िए हात में चार आफये फारिट चाट थिर्षट टीरे अठारा साच टोग आथाइस अठाइस प्लस अठारा रूफ जाहीत नहीं जोडना या अठाइस में अठारा जोडना है तरफाइस में पहले 18 का दो दे दिजे 30 बन गया ये 28 में उदर से दोला दिये 30 बन गया अरे बना 18 में से दुला दिये तो 30 बना लेकिन 80 कितना बन गया 16 अप तीस पलस्व ला कितना 46 ये चीज माइंड में लाना है बादा आए समझ में 46 अच्छी आलीस चार बोलिये लोग 50 50 क्या लिखिएगा जी रोग अब हाथ में कितना है पांच अजब बताए चार ती आई चार ती आई बार अब आपार पांच बोलिये लोग सतरा यानिये सतरा जीरो दो किलियर है क्या हम लोग ऐसे किये दोस्त इदा देखिए ऐ कैसे करिक किये पहला स्टेप दूसरा स्टेप क्रॉस आ तीसरा स्टेप सिदा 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 समझ गए होंगे एक दे और बनाईए का चलिए बनाई इस हैलू बताईए आप लोग यहां पर लिख रहा है 37 और यहां पर 7 2 इसको मल्टिप्लाई करके जल्दी आंसर बताईए प हाँ जी अबनाई यह फ्राफट अबना लिए चलिए देखे लोग इधा देखिये तो इधा देखिये अधिये ध्यां दिजिवाबू इधा देखे लोग पीछे देखिया आज आप मल्टिप्लीकेसन सीख रहा है ना जे दिन आप लास दिन यहां से जाईएगा उस दिन आप में इतना हम केपेबिलिटी दे देंगे कि आप लोग पर oh you know र्फ का अधमिन अंदर पचिस कोशन अबनाने का कैपेबिलिटी रखिएगा लेकिन यह किन से पढ़िये practice कर ईए Practice इंप्रप्रेंट है प्रेक्टिस करना पढ़ेगा और सास से आर्फ मिनट ने पॉट्प्रच्रेस कोशन और आने का कैपेबिलिटी ठीक है ना चले ध्यान देजे आप लो देखिए कहां यहां पर दोस्त बताइए साथ दुना अरे बोलो जी साथ दुना चौधा हाथ में वन लिख देते हैं आपको दिखाने के लिए मन में ही रखना है तीन दुना छे साथ सते उन्चार उन्चार छे पश्पन पश्पन एक चपन का छे हाथ में पांच साथ दिरी का इक इस आई किस पांच बोलिये लो 26 कर लिजेगा सुनिए अब ये तो आप करी लिए अब एक बात को समझेए का माल लिजे कि हम कोई कोशन सॉल्फ कर रहे हैं प्रॉफिट एन लॉस का कभी जीवन में प्रॉफिट एन लॉस का न सॉल्फ करते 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 कर्ते का यहां पर यह गुड़ा आ गया 43 इनटु 26 अ गया अन्त में एटा है ना पहले मेठर आते हैं फर्मूला लगाते identific gratis करते हैं डेट करते हैं और लास्ट में क्या आता है मुलिप्लिकाशन आता अला जी तो यहरा इस स्टे अगर किसी भी पेपर में पचीस कोश्चन है पचीस कोश्चन में कम से कम पचीस को गुड़ा आएगा पचीस कोश्चन में कितना गुड़ा आएगा पचीस को किसी कोश्चन में एक भी गुड़ा नहीं होगा तो किसी कोशन में 2 गुड़ा होगा 25 गुड़ा आना एक दम तय है एक गुड़ा में अगर 4 सेकंड बचाईएगा तब 25 गुड़ा में 25 चोग का 100 सेकंड बचाईएगा 100 सेकंड का मतलब होता है GS का 10 कोशन ठीक है ना 100 सेकंड का मतलब होता है जिस का कितना जी, दस कोश्यन यानि एक कोश्यन दस सेकेंड मगर मारते हैं तो जीस का दस कोश्यन लाश्ट में जो बनाईएगा, वो ज leisure मरका आहिएगा झां दस कोश्यन तो जमीन से असमान पर पहुचा देगा जो असमान पर एगा उसको जवीर बिला देगा बातार समझ में न चली देखे तो ये गुड़ा फास करना सीखना हम लोगो क्योंकि हर कोशन में गुड़ा है लेकिन अब ऐसे आ गया तब हम ऐसा नहीं न करेंगे कि सरे को ट्रिक सिखाय थे कि पहले उपर नीचे लिखो तब फाले उपर नीचे लगे अरे हम समय बचाने के लिए सब सीख रहा हैं आप पिसे लिखेंगे ऊपर नीचे अ कहेंगे अब हम सीर्वा सीधा करेंगे करेंगे कर सकरेंगा तो जब ऐसे अगा तो यसी करेंगे सुनिये जी आपलो एकाई कढ़ा ही का осв हाथ में एक इकाई का गुड़ा दहाई से दहाई का गुड़ा इकाई से क्रोस थाना इकाई का गुड़ा दहाई से दहाई का गुड़ा इकाई से उसी को हम बताते हैं नजदीक का गुड़ा नजदीक से एस्टेप दो चल रहा है step two, नजदी का गुड़ा, नजदी से, दूर का गुड़ा, दूर से, अब ऐसा अंध्यान में रखेंगे, किलिए रहे क्या, अब बताइए, तीन दुना, छे, छे चोव का, चोबिस, चोबिस छे, तीस हासिल आया था, हाँ, एक हासिल आया था, तो तीस एक, एक तीस हाथ में तीन, दहाई का गुड़ा, दहाई से, चार दुना, आठ, और आठ तीन, बोलिए, 11, तो हम डारेक्ट ऐसे करके लिखेंगा, आया समझ में क्या, यह नहीं कि एक बार ऐसे आजाएगा, तेक बार उपर लिखेंगा, निचे लिखेंगा, फिर सॉल्फ की जगए, नहीं, डा करेंगे, जो डिस्टेंज़ पर है, भूरी पर है, उसको मृल्टि प्लाइ करेंगे, दोनों को जोड़ देंगे, a step two complete, step three क्या है, टेंस डीजिट, इसका 10 डीजिट का मृल्टिपलीकर्स dagger, इसके 10ग से करेंगे और लिखेंगे और coherit forward जोंगा, उसको करते जाएंगे ठीक आप लो 46 इन्टू इन्टू 63 करके बताईए करके बताईए जल्दी आप लो स्वेता अभिनास पूजा प्रिया मोहन जल्दी आंसर दीजे आप सुनिये फटाग करते हैं हम लोग देखेगा आप लोग बाबू देखे इता देखे आप लोग चाथ- तीरी 18 एक शेचेटर चका 36 जारतीय वारा चाथ- तीस को जोड़ेंगे तक इतना 48 जब लिए लूग उन्चास अब तहए चार चका दहाई का दहाई से खोड़ा छेटर चोगा कितना 24 आच चाविस हासल कितना बोले लोग 4 तो भताई कितना हो गया 24, 28, कर लेंगे न, चलि हम आगे बढ़ जाते हैं बावू, और ध्यान दीजेगा आप लोग, सुनिए, हम यहाँ पर कुछ आपको बताने जा रहे हैं दोस्त, थ्वासात का यूज हम करेंगे जगा जगा पर, उसको समझेए, हम यहाँ पे एक हेडिंग डाल रहा है, पास्कल ट्राइंगल, हेडिंग डाली आप लोग, पास्कल ट्राइंगल, पास्कल ट्राइंगल, हेडिंग डाली पास्कल ट्राइंगल, आधा में पास्कल ट्राइंगल, आधा जगा खाली रखियेगा, ठीक है न, पास्कल ट्राइंगल आधा खाली, नोट करिए जल्दी चलिए अब देखे पास्कल ट्रेंगल क्या होता है इसको समझेंगे सभी लोग पीछे वाले लोग देखिए अब लोग इन्हें देखिए अच्छा यहां पर हम दोस्त लिख रहे हैं एक ठीके ना क्या लिख रहे हैं एक यहां पर हम लिख रहे हैं एक, एक ट्राइंगल के तरह तरह बढ़ते जाएगा नीचे अब यहां पर हम लिख रहे हैं एक यहां पर लिख रहे हैं इन दोनों के बीच में लिखना है कुछ लेकिन इन दोनों को जोड़ के लिखना है यह हो गया है दो अरे यारे समझ में उसके बाद से यहां पर एक यहां पर क्या लिखेगा एक और एक पलस दो बोलिए तीन आद दो पलस एक के बीच में लिखना है जोड़कर तीन समझ पा रहें कि आप लोग अरे नहीं समझे तो पासकल ट्राइंग हमको कमप्लीट करना है अप लोग इसके बाद यहां पर हम क्या लिखेंगा बुलिए वउन यहां पर बुलिए वञ अच्शा एक पलस तीन कितना चार तीन पलस तीन कितना छे तीन पलस एक इतना चार समझ मारह है तो सुनि अगर इतना समझ में आही दो तो आपको जो है इतना नोट करना है इसके बाद अवाला लाइन दो लाइन आपको कम्प्लीट करना है कम्प्लीट करके बताई जल्दी क्या होगा जल्दी से हेडिंग डाल लीजेगा पास्कल ट्राइंगल है हेडिंग डाल यह पास्कल ट्राइंगल पास्कल ट्राइंगल उसके बाद उसके बाद जो है रहा दो लाइन कम्प्लीट करना है इतना नोट करिए दो लाइन कम्प्लीट कर लिजे नोट कर लिए दो लाइन कम्प्लीट किजिए नीचे पास्कल ट्राइंगल के दो लाइन नीचे आप सभी को कम्प्लीट करना है कर लिए आप चलिए देखिए सभी लोग देखेंगे बाबू इदे देखिएगा आप लोग सुनिए एक बाद बताई यहाँ पर कितना वन यहाँ पर बोलिये लो ठीका बताई यह यहाँ पर वन यहाँ पर क्या चीए वन अब पास्कल ट्राइंगल को थोड़ा बढ़िया से समझीएगा यहाँ पर एक चार कितना जी पाँच एक चार कितना पाँच यहाँ एक पाँच तो उधरों से 4 6 कितना? 10 6 4 कितना? 10 5 10 तर इधरों सें 5 10 इधर से 1 4 6 तर इधरों से 1 4 6 1 3 तो 1 3 1 2 1 2 उधर से सिम्यटिकल होता है समझ गया है निचे उला लाइन कम्प्रिट कर लिया है क्या बता ये यहां पर कितना है यहां पहला यूज दिखा रहे हैं आप लोगो ठीक है ना हम यहां से स्टार्ट करते हैं यह ए प्लस बी के प्लस पीका फोले स्क्रॉय लिखना इसफ माझ वता सबोड़े प्लस प्लस होलिय там हो यह समझते रवाध में कप आवर इधर से घट एगा तो यहां पर एक पावर सक क्वारत गट हेगा तो एक स्टार्ट होजाएम तो पलीक स nuclear रहा है ए ऑट्वार नहीं जा यहां पर बहुत है एक पावर जिरो वन होता है को पिसेंट लिखने के समय ध्यान दीजिए यह जो है ना यह कोफिसेंट होता है कि वान टू वान ठीक है अचाइब आप लोग को बोला जाएगा बाभू कि ए प्लस बीके पावर थी लिखी है तो ध्यान दीजिए हम एक यूव लिखेंगे यहां एक पावर घटाएंगे तो क्या लिखेंगे ए अरे लिखेंगा एक पावर दो तो ए उसके बाद क्या लिखेंगा बीका स्कॉयर यहां पर प्लस लिखेंगा न जी अब ध्यान दीजिए यहां पर हम देखिएगा आप लो यह जो है तीन है ठीक है ना तो इसमें एक यहां यहां पेतीन यहां पेतीत और यहां पड़िदाइगा तो ही इस तीन आई यहाँ पर पर कितना जी तीन हर जागा तीन तीन पावर है इसको देख लिजिए सही से एक चार छे चार एक निया आप लोग चली अब देखियेगा यहाँ पर हम ऐसे करने जा रहे हैं दोस्त हम यहाँ पे लिख रहे हैं आपको बताना है कि ए प्लस पी के पावर फ कि इसक्राइर अच्छा इसके बाद बोलिए यहां पर धिया बी can already a b q आयां किया प्लोग क्या करना है को पीजेंट लिख देना है और पोडल को पिजेंट देख लिजे क्या एक चार छे चार एक ठीक है ना तो हम यहाँ पर लिख देते हैं एक चार बोले उसके बाद छे उसके बाद जी बोलिये लोग चार आई यहाँ पर क्या चाहिए वान समझ गए है क्या एक काम करिए दोस्त जल्दी से इतना नोट कीजिए हम याद करवा देते हैं अभी जल्दी नोट करिए आप लोग को A प्लस B के पाउर 5 लिखना है A प्लस B के पाउर 6 भी लिखना है लिखना है ये दोनों कम्प्लीट करना है खुद से जल्दी जल्दी करिए डार्क कलर में लिखिए सर ठीक है कि सोर हो गया हो गया आप लोग अगरिटन हो गया है इतना लिख लिख लिए दोस्त आप लोग एप प्लस B के पाउर 5 और एप लिख्ञकर पाउर 6 लिखी जल्दी इसकों लिखी ए complete किजिए इसको complete किजिए पास्कल टैंगल है आप लोगों पास टैंगल को देखते हुए complete करना जल्दी complete करिएगा फड़ा फड़ ए पलस बी के पाउर पांच जल्दी लिखिए करिए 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 जल्दी करिए हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया एक लाइन में complete कर लिखना चाहिए जी थी कि नौप एक लाइन में लिखने का परयास करना है चे ताम होगा ना पावर 5 तुछे तब्होगा जल्दी लिखे लोग ए प्लस बी के पाउट छे लिख दिये सुनी अब अब सुनी आप लो सुनिये एक बात बता है यह तो यहाँ पर अच्छ बात बता है यह दोस्त कंप्लीट कर लिजेगा घर पर इसके आगे एक बात बता है इधर दिखिए अच्छा पावर दो अगर है तो कितना टम बन रहा है एक दो तीन पावर दो तो तीन टम पावर तीन है तो एक दो तीन चाटम एक ज्यादा अच्छा पावर चार है तो कितना टम बोलिए पांच टम एक दो तीन चार पांच क्लिए रहे क्या अच्छा पावर पांच में कितना टम छे टम पावर छे में टोन संब को मौलए थार्पमी तिन चाहर नीचे करना जानते हैं अतुत यह व्लिए हैं कर दोन दय रोग दृक्त करेंगे ढर को फिसेंट कर आ Rings है बताई यह हम वन से start नहीं करेंगे वनेंगा से नहीं स्टार्ट करेंगे हम 111 से स्टार्ट करेंगे तो बतेना पहला पास्कल टाइंगर का राइंगल का लाइन बुलिए ये से कैस वन टू वन अरे ठीक है मेरे साथ बोलिए कॉंपी में नहीं देखिए हलका भूकर देख लिजएगा भूलिएगा तो ठीक है ना बताइए पहला लाइन क्या है वान टू वान पीछे वान टू वान दूसरा लाइन वान थीरी थीरी वन याद है वान थीरे थीरी वान अगला लाइन वान फूर सिक्स फोर वान लाइन खिलिए मों और पाइपें स Müचछा फ़ाईन वहान तो सोह गेया एक फो फाइप अरे यार्रिक सएइस बोलिए लिखना नहीं है, लिख तो सब लोग देंगे, याद रखना है, उसके बाद, 1, 4, 6, 4, 1, किलियर है, 1, 5, 10, 10, 5, 1, किलियर है, आई इसके बाद, 1, 6, 15, 20, 50, बोलिए, 6 और क्या चीज़, 1, भाई किसे वो डाउट है इसमें, याद रहेगा, चलिए ध्यान दिजे अब, अगर याद रहेगा, तो याद रखिएगा, इसको ठीक है ना, अब देखिएगा आप लोग, एक बात बताईए, हम एक यहाँ पे है, है, multiply लिख रहे रहे है, 102 का गुडा माल लिजेए बाबो, आप लोग फेयां ये 103 से करना है, ठीक है ना, और इस गुड़ा का नाम हम लिख रहे हैं यहाँ पर, हम लिख रहे यहाँ यहाँ पर, हेडिंग डाल लीजेगा बेस मान कर गोड़ा करना कर वेष स्मान कर गोड़ा करना हेडिंग डाल लीजे सरे बेस मान कर कैसे म talked को एसां ज्यास हे देखिए सभी लोग अछ है ऑच देखे संख्या जिसके करीब होती है पूर उसको बेश welcome इसमाना जाता है तो यह संख्या आपका भी बेस सई होगा तभी आगे बढ़ेगएawan तो 102 का गुरह 103 से तो बेस आपकी मानेंगे 100 मानेंगे अच्छा इक बात बताइए यह 100 से कितना जाधा है आशा जाधा का मतलब अब देखिए आप लो एक बात बताइए इन डोनों को गुड़ा करना है तब 2-3 कितना? 6, 6 को हम mini product कहेंगे, mini product या product कहेंगे, क्या कहेंगे? mini product, उसके बाद करना क्या है आप लोग को? कि 3-3 जोड़ देना है, तो चाहे ऐसे जोड़िएगा, अच्छा है, ऐसे जोड़िएगा, 103 में 2 जोड़ेंगे तो 105, 102 में 3 जोड़ेंगे तो 105, ऐसे भी ऐसे भी जोड़ेंगे तो 105 मिलेगा, उसके बाद यहाँ पर गूरा करना है किसे से? यहाँ पर गूरा करना है, बेस से, किसे गूरा करना है? बेस से, आप उसके बाद यह जो product आया है, यह यहाँ पर लाकर क्या कर देना है? जोड़ देना है, एक बर इस नोट किजी आप ल गुड़ा से भी हमेशा एक आथ कोश्चन आते रहता है एक कोश्चन गुड़ा से देता है ओल्लाइन वाले लोग नोट कर लीजेगा चलिए देखिए नोट कर लिए है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर जो आएगा उसमें किसे मल्टिप्लाइ करेंगे बेस से अक्या जोड़ेंगे प्रोड़क्ट अब देखिए तो सभी लोग इसको मिटा दिये सुनिए मेरा गुड़ा था एक साथ दो का गुड़ा एक सो तीन से करना यहीं गुड़ा पढ़ा है और पढ़ा है ना बताइए सो के आईए किस के सो अगर सो के करीब है तो बेस कितना मानियेगा सो मन में मानेंगे लिखेंगे कि मन में मन में कितना जी सो कितना ज्यादा दो ज्यादा कितना ज्यादा तीन ज्यादा तीन दुना कितना छे प्लस प्लस दो का गुड़ा प्लस तीन प्लस सिक्स मिलेगा इसको अब ऐसे ले लिजे एक सो तीन प्लस दो एक सो कितना जी पांच गुड़े कितना सो सो से मल्टिप्लाई करने का मतलब कितना जीरो दो ज खेला के जोड़ देंगे प्लस 6 तो मेरा जो आंसर आएगा कितना आएगा ये 105 जिरो 6 हो जाएगा ये समझे आप लोगो नोट किजिए का एक बार जल्दी नोट करिए आज करिए गालो ठीका ना बस बेसिक के लिए करते चलिए अजिए आगे बढ़ते हैं अब देखिए गाई सो मिटा रहे हैं हम ठीक है ना हम यहाप एक गुड़ा लिख रहे हैं उसको करना लोगोगों को एक सो चार का कुला माल लेजै कि हम लोगों एक एक सबसांसे करना सफोर्च कर लिजेगा बताईर यह यह कितना चार यह शाथ और है जी साथ कितना जी है जो जोड़िये वलिये सो सब में चार जूड़ेगा है एक सो कितना जी एकार डबल जी रो सौ सिकुना मतलब डबल जी रो अठाइस आके जूड़ेगा ते यहां पे अठाइस मिलेगा ते यह मेरा आंसर है एक सो एकार आठाइस चलिए देखिएगा आप लोग इसको मिटा रहे हैं और एक कोशन हम देते हैं उसको बनाई आप बना लीजिएगा अभी लोग बना लेंगे ना मल्टिप्लाई करिएगा 102 गुड़े 109 करिये जी बेरी गुड बेरी गुड बनाई सब लोग बनाई यह हो गया हो गया ना चलिए देखिए हो गया है हो गया है हो गया है चलिए देखिए आप लोद तो ध्यान दीजे इधा देखिए मेरे तरफ मेरे तरफ देखना है नहीं बनाना अब एक बात बताई यह कितना ज्यादा दो यह कितना ज्यादा नो नो दुना अठारा मन में है अठारा कहा है मन में अब ज्यान देज़े अचाइर कितना ज्यादा दो आई कितना ज्यादा 9 और 9 में 2 जोड़ते तो 11 यार यार 111 और 109 में 2 जोड़ते तो कितना 11 11 तो यहां पर हम लिखेंगे 111 बेस है कितना 100 100 से गुड़ा करने का मतलब कितना 0 2 0 और 2 0 पर 9 2 18 अगर जूड़ेगा 9 इंटू 2 आकर अगर इसमें एड होगा तो क्या मिलेगा अठारी मिलेगा 0 खतम हो जाएगा वहां पर दो अंका जाएगा अरे हां कि ना जी समझ पा रहे हैं सुनिएगा हम यह समझा रहे हैं हम समझा रहे हैं आप लोगों को कि 103 में अगर मालों बाभू 104 से मल्टिप्लाइग करना है किसी को नहीं बोलना है सुनना है सही से ध्यान लिजेगा तीन ज्यादा चार ज्यादा तीन चोग का कितना जी बार आपार का दो अंक लिखेंगे एक बार तीन ज्यादा एक बार चार ज्यादा एक बार तीन ज्यादा एक बार चार ज्यादा कुल मिला के कितना ज्यादा साथ ज्यादा किसा से सो से यहां पर कितना लिखे लेकिन नीयम कें है बी शीन मान कर पर लूच हिछान ने है लिए बुलेंगे नहीं चलाइए बोलना हैं मेरे साथ बोढिए गाना जी चलिए लिखेंगां यहां पर हम यहां पर लिख रहा है 106 यहां पर 108 हम चाहते हैं कि आंसर बोली के जादा आठ जादा 1414 149 अरे हाख यह 149 कि लिए है अशह येक और लिखे बुल दीजेगा हम यहां पर लिख रहा है एक सो नो का गुड़ा करना है आपको एक सो तेरा से करके बताइए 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 अच्छा एक बात में लेदे । इस सो से कितना ज्यादा तेरा आप तेरा नहीं जानते हैं 13 में 13 में 13 मुल्टिप्लाई होतर शर्व थर्टीन में 9 मिलेगा 117 का तुर लिखना है सचार तो कि जिरो आता है तो तो पर अगरं 117 जाकर जूड़ेगा ना तो शतर तो मिल येगा लेकिन एक जो है एक बार तयरा ज़्यादा फिर से न ज्यादा कुल मिला के 22 ज्यादा एक सो पारीस आउधर से में क्ई नोट कर लिजे तो रहाँ यहां पर कितना अ यहांचाइस का कोई मिनकी है कि नहीं सुनिंग है अबसements बहुत लोगेशे मंगे बाइश का मतलब है डबल का मतलब दो अंक लिखेंगे इसका मतलब दो अंक, इसका मतलब दो अंक, नोट किजी ही जल्दी से अब तीन बार ड と Nous Sum 2 बार ड सी जीयएगा ठीक है न park थ्वासा फास्ट लिखेंगे आप लोग जी फास्ट लिखेंगे तो खेर सुनिए हम आपको पढ़ा रहे हैं बेस मानकर कैसे मल्टिप्लाई करें लेकिन उसमें भी हम फास्ट ये बताने का कोशिस किये हम फास्ट वाला जितना भी टेक्निक है न वह हम बाद में करते हैं पहले एक बार हम बेस मानकर मल्टिप्लाई करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट बेस लेकर पहले सिख लेते हैं अतब हम फास्ट करना भी सिखाएंगे आप टेंशन मत लिजेगा अगर कोई फास्ट करना जानते भी होंगे तो घंवाईurai यह णहीं आपसे हम फास्टेते अज अगरेंगों नहीं बताएंगे या तो आपके बराबर या आपसे ऊस्टे। बताएंगे सुन नहीं बताएंगे लेकिन पहले बईस्य को ōंसिह्टे है ठीका ना इसको हम छोड़ देते हैं यह चीज़ हम सब करेंगu बाद में हम बेस्जाह करका का कुछ एकजांपल ऋपडाना शुनिए हम यहां पे ले रहा ही 32 का गुड़ा करना है संतानवे से रहाइबड six अक मद 102 का गुड़ा कि अपम विस्क्रान का आठ्ञाल nä। हम सौट्ट टेक्ट बात में बताएंगे ठीक हैं कि अब हम technically आपया आप हेक्ट किए अप्ट है कि अपर नहीं सुर्ण आपक है कि सुनिदेरी आप लोग दो ती आई छे पलस छे की माइनस छे माइनस छे पलस माइनस अशा एक बाद बताई इस संतानवे तू अरे बोलिये लो 99 या 102 में से 3 जाएगा कितना 99 आग गूरे क्या चीज बेस बेस यहां पर कितना है 100 100 से मल्टिप्लाई का मतलब 2 0 इसमें से 6 जोड़ना है कि घटाना है घटाएंगे तो मिलेगा एक हासिल लेंगे तो बनेगा सो सो में से छे गया बनेगा 94 आई यहां बन जाएगा एक हासिल ले लिये हैं तो 99 से बन गया कितना जी अंठानवे 954 में मेरा अंसर है अरे हाई कि नहीं है कोई डाउट नहीं है चलिए हम एक और एक्जामपल लेते 105, 105, जल्दी करिए, पांचो का विस, बेरी गुड, हो गया, इधा देखे, इधा देखे, इधा देखे, इधा देखे, आपर इधा देखे, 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 कोई बात थी, आपसे नहीं हो रहा है, घबडाना नहीं है, एक लड़की का कहानी बता रहे हैं, एक लड़की जिसका नाम सोभा था, मेरे पास पढ़ी थी बहुत पहले, मेरा फ़र्स्ट बैच की स्टूडेंट थी यो, और वो लड़की जो है, आगे जब बैठती थी न, व दिविजन पर गया था न, तो जैसे मालीजी आप हैं कोई नमर देदिये, 21724 डिवाइड वाई फोर मालीजी देदिये, तो हम चार से भाग लगा कर उसको बोलते थे कि सेस निकालो, डिमेंडर निकालो, तो उसको एक्टम ऐसे करती थी, चार एकम चार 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 इतना स्लो थी, इतना स्लो थी कि पुछिये नहीं, और इसको इतना टाइम लगाती थी कि हम को देखकर हम बने बेहुस हो जाते थे, ठीका न, ऐसा होता था, लड़की जादा कम जोड थी, लेकिन महनती थी यो, काफी महनत की, हाला कि आप तेज रहते न, जो भी तेज होग चार का नियम होता है कि लास्त का दो अंक में करना होता है, तो चार चार का चोविस रिमेंडर जीरो डारिक्ट बोला कट या तो रिमेंडर जीरो हो जाएगा, जो तेज वा डारेक्ट ऐसे कर लेगा, लेकिन वो लड़की इतना नहीं तेज थी, ठीका रॉकम जोड थी, ल सब्सक्राइब करने लगता था देख देकर लेकिन एक बार पढ़ी है बहुत ज्यादा कम जोर थी फिर मेरे साई रिक्वेस्ट की सरह में रिविजन करना चाहते हैं तो उसको हम बोले कि कोई बात ने तुम 50% फी देकर और जोता है रिविजन कर लो फी एक बार रिविजन कर रही है बात आरे समय तो मेरे कहने का मतलब है कि आज आप कितना कम जोड है डेजन टमेटर यह कोई मेटर नहीं करता है हम आप से प्रामिस कर रहे हैं कि टूडे आप आज जो भी है मताँ आज जो भी सिच्वेशन में आप है ना ठीक ना जी दिन आप यहां से निकलिए गा बिल्कुल अलग रहे हैगा जाए ओदिस्प्रीन के मामले में होगा जाए बड़ों से बात करने के मामले में हो लिकलिएगा कि हम आप से प्रॉमिस यह कर रहे हैं कि भाले आप इंस्पेक्टर बने या ना बने लेकिन लाइफ को कैसे जीना है ठीका भाले तो जीना सीखनाइ सिखने ये चीज भूजाएगा उसके बाद गांड तरीश नहीं तauen है भूी सुखनेट सुखने हो स्पानिये थे अपने सब अपने ब discour望 कर लिए झातार है तो ध्यान दीजिंगे इसलिए आप पो देह भांखनातों स्लोक रहilippe इसलिए एप पैपो यहां पै न सोच नियों कॉम जोड़ है सर्मयरे पड़वी यह को शनी है अब इंसपेक्टर बन रही है ठीक आजी चणितने इसा निक्रफ यहां पर ए यहाँ पर यहांपर है यहां पर आन फाई कानरर थेखे फिए मेरे तरफ एक बही माइनस चार प्लेस पांच हां की ना अश्वत आइए यहां पर यहां पे पांच उुका कितना माइनस ब्िस माइनस प्लेस माइनस इक लाइए इसको जोड़े गया तो क्या मिलेगा यहां पर देते हैं उसको करना है ध्यान दीजे आप सब लोग आपको करना है 94 multiply by 97 94 multiply by 97 करिए फड़ा फड़ करिए लोग लोग देखेंगे सबी लोग हां देखेंगे सबी लोग हां देखेंगे एक बात बताईए बाइनस छे माइनस तीन किलियर चातिरी कितना जी 18 माइनस इंटू माइनस बराबर क्या ची प्लस अठार ये किलियर है अचा बताईएगा आप लोग इसको जोड़िए 97 में छे गया बोलिये लोग 91 91 पर डबल जीरो डबल जीरो पाठारा के जूड़ेगा ये आंसर होगा क्या अरे हो जाएगा एक और एक जामपल यहां पर हम दे रहे हैं किजिएगा 92 का गुड़ा 90 96 से करके बताईए हम चाहेंगे तो एक बार मैं आंसर पता देंगे आपको आप लोग भी बताने लगिएगा लेकिन अभी हम चाह रहे हैं कि बेसिक से सीखें चीजों को हां बताओ बाबू क्या होगा अशा माइनस आठ माइनस चार आठ चोगा 32 प्लस बत्तिस क्लियर अशा बताई इसको जोड़िये गाना जी तो चान्मे में से चोग जाता तो 90 होता लेकिन दो और जाएगा तो कितना है अठासी है समझभा रहा है सुनिए इधर देखिए दो और जाएगा तो 88 अठे किलियर है 88 अशा 88 और 88 में किसे गुड़ा करेंगे बेस से बेस से आएए दोनों संख्या 100 के करीब है तो बेस कितना है 100 हम आपको समझा चुके हैं कि 100 से गुड़ा करने का मतलब होता है 2-0 बैठाना इसके आगे हम ये भी समझा चुके हैं कि 2- प्रोड़क्ट का यूड़ेगा तो एज इटीज जैसे ये 32 से वैसे यहां पर 32 आपके यूड़ जाएगा इसलिए दो अंक हमेशा से मोटा है तो अंक हमेशा क्या होता है से मोता है अर अरे किलियर हो रहा है सुझ्ये एक्जाम में एक कोश्ण आया था ऐसे करके हम एक्च कभी कोशन कर भाएंगे ठीक थ्यान दियां इन पर जैसे कोशन से माली जमद आप लोगो मालो बाभु कि हम 204 गुड़े पर शार गुड़े आए यहां पर मालो कि हम हम 1088 मेलिख कि सी को आंसर नहीं बताना है नहीं बताना इंदिन प्लीज मेरे तरफ देखे देखिएगा यहाँ पर option A, B, C, D something, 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 something यहाँ पर है last में 92 यहाँ पर है 08 यहाँ पर है 48 और यहाँ पर है आपका यहाँ पर है माल लीजे कि आपका है 62 है सुनिए आप लो इसमें कुछ देगा वो पूरा दिया रहेगा SSE का question है ऐसा हम exact नहीं करवा रहे हैं हम हिंट दे रहे हैं कि ऐसा पुशा question ऐसा एक नहीं बहुत question पुशा एक बात बताए दोस्त, यह कितना ज्यादा बोलिए कितना ज्यादा, 4 आई यह कितना कम 4 दुना, 8 अच्छा, पलस 8 की माइनस 8 माइनस 8 ता लास्ट में जब हासिल लेंगे तो 100 बनेगा और 100 में से 8 घटेगा ता लास्ट में बताए यह 92 आएगा कि 0 आट आएगा, कि 48 आएगा, कि 62 आएगा तो मेरा answer क्या होगा? इसके लिए आपको वहाँ पर कुछ करने की ज़रत नहीं होगी आप जैसे देखेंगे तो यहाँ दिखाई देगा 4, माइनस 2, 4 दुना 8, माइनस 8, माइनस 8 का मतब सो में साट घटेगा, तो 92 टाइप का मिलेगा होगा बाकी जो है कुछ भी हो जाए आरा सभश में कोई-काई से सोचेगा कि 8, 4 का 32, 32 का दू तो दू मिल गया अरे दू मिल गया ना तो दू मिल गया तो फंस गया तो इसलिए हम लोग एक उंक पे नहीं जा रहे हम लोग डारेक कितना अंक से हम लोग गेम कर रहे हैं दू अंक से कि लिए रहे क्या आप दो अंक पे भी फैल करेगा तो बहुंस से टेकनिक आगे आएगा जो कि देख देख आप आंसर बताईएगा टेंसर मत लीजे बस समझ गया है चलिए हम ये कोशन दे रहे हैं उसको करिए जी हाँ हाँ अकिर अच्छा सुने हम जो इंप लड़ा ओपको दिये अभी तक चाहिं थो सां से ज्जादा का उनटा सो से ज्जादा दोक ये इस नमब्ष नोवकैसन अम लिए थैं कषाझ सथ' पोस आसकं माण तो ये थे दोनों से यांन कराया यिगो के ना प्रत्स माने थे बोलिए 100 अब हम यहाँ पे एक गुड़ा कर रहे हैं लिखिए का आप लो 52 into 57 लिखिए के जल्दी फास्ट कल करना सिखाएंगे आज हम बेसिक पढ़ा रहे हैं कल इसी को हम और फास्ट सिखाएंगे कैसे फास्ट करना है 52 गुड़े 57 आवन हाँ चली एक पात बता ही आप पता ही यह संख्या किसके करीब आए तो बेस कितना 50 पचास मन में रखिएगा कहां रखिएगा मन में अच्छाब प्लस टू प्लस से बेंट साथ दूना कितना जोड़ जोड़े इसको पता है 57 तो कितना जी 69, 69 में किसे गुडा बेस से और आप लोग बताइए आप लोग बताइए बेस कितना है अरे बोलिये 50 आज एक कनसेप्ट यहाँ पर सीखेंगे सभी लोग सीखेंगे सभी लोग यहाँ पर एक खनसेप्ट को ध्यान दीजेगा कि यह हम क्या लिखे बताईए एक से लिखे हैं अच्छा बताईए हम यहां पर क्या लिखे है बोले लो दो य में गुड़ा करना है 50 से कि से करना है 50 से यज इस उक्वाइद आफ बाबू देखिए गा वाई इन्टू फिप्टी वाई नुटू फिप्टी अभी तक सही है अशे बात बताये इस में हम ऊपर दो से गुड़ा आउसको बैलेंस करने के लिए नीचे दो से भाग ऐसा कर सकते हैं अरे हा किना तो यह बना यह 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 कितना बन वोले जि लिख सकते हैं वाई गूड़े 100 का मतलब वाई पे कितना 0 अरे बोलिए 2-0 आउसके बाद से क्या कर देना आधा 50 से गूड़ा करने का मतलब होता है दो जीरो बैठाकर क्या कर देना आधा कर देना बातार समझ में तो आप ऐसा कर यह पाले इसको एक साइट में लिखिये इसक 52 x 57 है 52 x 57 है इसको हम सॉल्फ कर रहा है तो यहां पर 50 आ रहा है तो हम 50 से गूड़ा करना भी साइड में सीख रहा है कि 50 से गूड़ा कैसे जल्दी करना है 50 से गूड़ा कैसे जल्दी करना है यह हम सीख रहा है रोट किये चलिए देखी आप सभी लोग देखे बाबू इधर देखे मेरे तरफ इधर देखना है वाई इंटू 50 मतलब किसी भी संख्या में कितना से गुड़ा करना है पचास से किसे जी पचास से तो क्या करना है दो जीरो बैठा कर बैठा कर आउसके बाद क्या कर दीजे आधा तो लिखेगा साइट में इस नीचे लिखेगा पचास से लिखेगा 50 से मल्टिप्लाई करने का मतलब होता है 50 से मल्टिप्लाई करने का मतलब होता है दो जीरो बैठा कर आधा करना दो जीरो बैठा कर आधा करना फिप्ली से मल्टिप्लाई करने का मतलब होता है क्या मतलब होता है दो जीरो बैठा कर बदाईए दो जीरो बैठा कर क्या करना आधा करना किलियर है क्या चलिए देखेगा आप लो फिप्री से मल्टिप्लाई करना सिख लिए देखे इधर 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 आप लो हम यह पर लिखना है जैसे माल लो बाभू कि आपको अगर कहीं फिप्री टू में अगर माले जो पचास से गुड़ा करना तो क्या करिएगा दूजिरो बैठा का अधा कर दीजेगा तो इस एक कि पचास से चुलाई करना है अचा जैसे माल लीजे हम यहां पर लिख रहा है है जैसे यहां पर यहां पर दीशड़्ाख ripक टार आंप करें गजानिय घ्री टूर सुनिए 74 में 50 से मल्टिप्लाई करना है कर सकते हैं 2 0 बैठाकर आधा करना तो 74 का आधा करना है 7000 का आधा 3500 400 का आधा 200 300 200 कितना 100 300 समझ पा रहें कि आप लोग नोट करिएगा इधर नोट करते जाएए आप लोग सभी लोग एक बार इसका अंसर दे दीजेगा तो बहुत अच्छा लगेगा हमको ठीक है ना यहां पर हम कुछ लिख रहें लिख दें क्या 65 का गुड़ा आपको करना है 50 से जी करके बताई जल्दी बोलिए फटाक दे आशा 65 गुड़े 50 का मतलब 65 पे 2 0 500 का आधा अरे हां किना 500 का आधा नहीं कर सकते हैं तब 500 का मतलब 64 600 का आधा 300 100 का आधा कितना जी 50 32 50 नहीं दिखाई दे रहा आप लोगो दिखाई दे रहा है अच्छा आप ध्यान दीजेगा सभी लोग यहां पर हम थोगा सा चेंज करते हैं अभी आप क्या सीखे 50 से गुड़ा 50 का मतलब 100 बनेगा इसमें 2 से गुड़ा करनेगे तो क्या बनेगा 100 100 का मतलब 2 0 बेठा का आधा करना अब ध्यान दीजेगा गौर से देखिएगा गौर से सभी लोग देखेंगे जीवन बदलने वाला आप लोगों का क्या होने बना है जीवन बदलने वाला है ठीक है ना? चलिए देखिए यहां पर हम एक 48 लिख रहा है हम 5 से गुड़ा करने जाएं कितना से? 5 से अशा इसके पहले किसे किये थे? किसे करना सीखे थे? 50 से आब किसे करना है? 5 से 5 से गुड़ा करने का मतलब होता है एक जिरो बैठा के आधा करना पचास से गुड़ा करने का मतलब होता है दो जिरो बैठा के आधा करना पांच का मतलब एक जिरो बैठा के आधा करना पचास का मतलब दो जिरो बैठा के आधा करना पांसो का मतलब तीन जिरो बैठा के आधा करना क्यों क्योंकि सुनिए इसमे जब हम दो से उपर नीचे गुड़ा करेंगे तो क्या बनेगा दस बनेगा अवहीं अगर 50 होता तो उपर नीचे दो से गुड़ा करते तो क्या बनता सो पचास से गुड़ा करने का मतलब दो जिरो बेठा के आधा करेंगे पांस से गुड़ा करने का मतलब एक जिरो बेठा क है तो लिख लीजिएगा एक लाइन लिखिएगा प्लों 5 से multiply करने का मतलब करने का मतलब 10-0 बैठा कर आधा करना है एक जीरो पैठा कर आधा करता एक जीरो बैठाकर आधा करना ठीक है एक जीरो बैठाकर आधा करना पचास से गुड़ा करने का मतलब डैस डैस करते जाएना पांची जब पचास डैस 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 पांच वाला लिख लिए अब लिखे पचास से गुड़ा करने का मतलब पचास से गुड़ा करने का मतलब पचास से गुड़ा करने का मतलब क्या मतलब दो चिरो बैठा कर आधा करना हो dollar है ठीक है पांच हो गया 50 ho गया आप लिखे हैं पांच सो लिखे 500 इस गूड़ा करने का मतलब है 500 से कुड़ा करने का मतलब लोग मतलब 3-0 बेठा कर हाधा करना ज समझे घाना तो यह पांच का सीरी जाप पड़ है कि पांच पचास पांसों पांच हजार का मतलब क्या होता है सुनिए हम इस हम लोग यहां पर एक एक्जामपल ले रहे हैं देखेंगा उसको आप लो बताइए का आप लो अशा कितना हम लिखेंग जी अरे बोलो जी पांस अगुडा तो हम क्या करेंगे जलर बैठहें कितना हो खली जाहां सी गाथ को अनवरियेगत तो सोलिसर अशा बताइए यहां पर लीकरा संतान सॉरक पांच बताइए पांस ओट आओ जो बेठहेंगे पांस बस अईसलों 70 का अधा 35, तो पताए कितना हुआ, 250 अधा 35, 280 न जी, अरे 280 न, तो ऐसे कर लिजेगा, इस एक्जामपल को नोट करिए, एक और एक्जामपल हम देते हैं आप लोगों को, 24 गुड़े 500, तीन जिरो बठाएंगे, 24,000 का अधा 12,000, 24,000 का अधा 12,000, ठीक है न, 24,000 का अधा 12,000 जल्दी लिखिए, फटाक दे, तेजी में लिखना है, चलिए हम आगे बरते हैं, और ध्यान दिजेगा, हम थे यह, हम लोग थे यहां पर भाई, 52 इन्टू 57, यहीं पर न थे, तो बताएए, प्लस 2, प्लस 7, साथ दूना, 14, मेरे तरफ देखना है, 57, 69, 69, गुड़े कितन बेस, बेस कितना है, 100 है कि 50 है, 50 है, 50 है, 50 है न, अब 50 से, 50 से गुड़ा करने का मतलब, 2-0 बेठा के क्या कर देना, आधा, बताइए, अंठावन सो होता तो आधा 2900, लेकि 100 ज्यादा है तो, 2900, पचास, आव 2900, पचास में जूड़ जाएगा, तो बन जाएगा, 2900 कितना 64, अरे बनेगा क्या, बनेगा न, 2964, नोट करिए, 2964, हम आगे बढ़ते हैं, और ध्यान दिजे सभी लोग, सभी लोग ध्यान दिजेगा, एक और मल्टिप्लिकेशन हम देखें, बाबु, हम दे रहे यहां पे, तीरपन गुड़े संतावन, देखना है, यहां पर, प्लस, तीन, प्लस से बें, साथ तिरी का कितना, एक अईस, जोड़िएगा तिर्शा तिर्शी, संतावन, तीन कितना, साथ, साथ में कितना संगुड़ा, बेस से, बेस कितना है, पचास, पचास का मतलब, दो, जिरो करके आधा करना, आधा करेंगे, तीन हजार, तीन हजार में जुड़ेगा तो आंसर एक तीन हजार कितना है जी एक किस तीन हजार इकिस क्लियर है और एक कोश्यन का अंसर आप बताईएगा इसको और फास्ट करना सिखाएंगे अभी एक बार चार रहेंगे थोड़ा बेस बन जाए ठीक है ना फिर आप इसको सिखाएंगे बढ़िया से अभी बस आप अच्छे से पढ़िए अभी एक एक जामपल देते हैं दुसरा ठीक है एक पचास के उपारा दुसरा पचास के नीशे बनाई ये बनाई जल्दी एदम स्पीड पर है ये आप लोग अपना है बहुत कुछ पढ़ना है सिलेबस बहुत ज्यादा है तेजी में लिखना है एकदम जोबिस और तीस चलिए देखिए का सभी लोग प्लस थिरी माइनस आरे हां किना ठीक है बताय ये चारती हैं कितना जी 12 प्लस 12 की माइनस वारा माइनस वारा अब जाय और तो च्यारी समेट तीन जोडेंगे तीन हो जी उंचास काल गया है टाइम हो गया है य आँ उन चास सो, 46- athletic टावर जरो बेठाएंगे उन चास सो न चास वकादा, 2450 में से बार घड़ गया, और चौवी सो पचास में से बार घड़ फड़ तो चौवी सो गार अनतिस नहीं होगा क्या होगा न जी, चलिए धिया दिए कुछ होमवर्ग हम आपको दे रहे हैं, उसक 204 207 गुड़े 197 और 197 गुड़े 192 यह चरपांच हम होमग दिये है इसको करकाना एगर से वान टू थीरी फोर फाइब सुनिए लिख लिए आप लोग हो मर्क है एक पाद समझेए तो खेंट से जब तक डरिएगा ना थो रहिवाल anything like यह श्रूंद क्या कि अब तेस्ट लेते हैं आप लोगों का लिते हैं टेस्ट भागवान देखे कि निव बैचे स्टाट होने वाला सुल जन्वरी को ता प्रोगेड मिसलिये थे तह भागवान क्या कि टेस्ट लिये कि इतना ठंड बढ़ा देते हैं ना कि कुड जाएगा सब अगर से पहरे नहीं निक प्रोश कर गया है तो आप सभी लोग एक बार अपने आप के लिए ताली बजाईए कि आप क्लास में सामिल हो गया है ये अपने आप में क्या है अपने आप में एक समझे की विन जीतने का रिजल्ट लेने का पहला साइन है कि आप लोगडाउन कुलते-खुलके पहला बैच में आप एड्मिसन लिये हैं इसका मतलब है कि जीतने का रिजल्ट लेने का इंस्पेक्टर बनने का बैंक प्यू में जाने का आप पहला जो पहला जो एस्टेप है ना उस्टेप में और लोगों से क्या है आगे है अरे हां कि ना और इसी इसी उमंग को जिस उमंग से आप आज क्लास किये हैं इसी उमंग को सुरू से लेकर अंतक बनाए रखिएगा न तो इंस्पेक्टर क्या है हो सकता है कि आने वाले टाइम में आप यूपीए से क्रेक किजिएगा क्या क्रेक किजिएगा यूपीए से बात आए समझ मे लेकिन इस हुनम को बनाई रखिएगा कितना हूं ठरब पर जाए लिकर कलकर कलाश मेस करना है कि नहीं करना है नहीं करना ऐऊ-ज पर कलकर कलाश मिस्स क पनहों छर्न करता ज्यादा कर देंगे कि कि एक लेबल one च आंस्द वेराँ लेगलन के बाद क्या होता सारे समस्याओं को डो न ताप बनिएगा क्या चीज इस पर पी ओ यह वाटवर जो आपका दिल करता है मन करता वो बनिएगा ठीक है न अ अच्छा कल जो बताया थे अप लोगो ओ जो होमर्वाट दिये थे ठेसे differentiate किये हैं तो हमपुशिक जामपल लेते हैं जानम जो दिये थे ओभालतों याद है नहीं की क्या दिये है लेकिन होगने शलेटेटो हुग होगा है देखिये ह Glory कि जैसे मालनो बाभु की हम 204 इंटू, जैसे मालनो की हम 206 दिये, किसी को बोलना नहीं है, इच्छे से समझना है, चो कि अब आपका हर सेकेंड इंपोर्टेंट है, और हम डो डेली जोता है, बहुँ जादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, कल जो है काफी स्लो पढ़ाय थे, आ हम यह सब पढ़ाने पर ध्यान देंगे, क्योंकि सिल्य बस बहुत बढ़ा है, तो बता यह कितना ज्यादा, चार, यह कितना ज्यादा, छे, छे चो का कितना, चोवविस, आथे कि तिर्शा तिर्शी जोड देना है, दो स्चे में अगर चार जोडेंगे तो मिलेगा, 210, इस में गुडा करना होता है, किसे से, बेस से, आशा, आप लोग बता, यह बेस कितना है, बेस कितना है, 200, तो यहाँ गुडा करेंगे, यहाँ गुडा करेंगे, कितना से, 200 से, क्योंकि दोनों संख्या 200 के करीब है, तो बेस कितना है, 200, तो 200 से गुडा करेंगे, 200 से गुडा क करने का मतलब होता है दुगूना करके दुगूना करके दो-0 बैठा देना तो इसका दुगूना करेगा तो इसका को पलत fuel now कर ये घा तो वाटाई यहां पर क्या मिलेगा में बोलिए क्या मिलेगा जी फरम देगा । चार्सरफ पर कितना जिरो पै體燃 गाट दो जिरो आग 2-0 पर अगर 24 जाकर जुड़ेगा तो जुड़ने का मतलब यहां पर आके क्या होगा बैठ जाएगा तो यानि 424 अरे आया समझ में हम इसको और भी फास्ट करना सिखाएंगे आप टेंसन मत लिजे हम पहले चाहते हैं कि एक बार बेसिक पर ग्रिप बन जाए एक बार ब टीबी और नहीं किये थे क्या कमेंट सो नहीं कर रहा है जो लोगी ऑनलाइन है आसु कुमार स्वेता कुमारी प्रसांत सोनु दिख्सित प्रिया पुजा स्वेता गुड़ इविनिंग टॉल आफ यू अच्छे से क्लास के समझे सही से आपका कमेंट हमको दिखाई दे रह चीलिए ध्यान दीजे आप लो तो हो गया है जी अच्छे हम एक और एक जाबम देते हैं उसको एक और एक जाबम देते हैं और देखिए अपर श्रेश करते चलना हम लोगो हम यहाँ पर लिख रहे हैं बाबू 303 into 3030 ना हम इतना लिख्या है देखिए सभी लोग तो यहां सबसे पहले तीन जादा अरे हा कि ना अरे बोलो जी यहां तीन जादा यहां पर कितना जादा आठ जादा पीछे वाले लोग समझ मारा ना अच्छा वाले आठ तीरिका चाववीश इस वर भी चाववीश हो गया कोई आठ नहीं है ध्यान नहीं था आठ तरीका कितना जी 24 प्लस 24 माइन में रखिये लिखने की कोई जरौत नहीं है अब ध्यान दीजे आप लोग तीर्शा तीर से जोड़िएगा 308 में अगर हम 3 जोड़ेंगे तो 300 कितना मिलेगा 11 या 303 में हम आठ जोड़ेंगे तो भी मिले है गा 303 प्लस आठ कितना 307 आठ प्लस 3 311 आठ तीन सो तीन प्लस आठ भी कितना मिलेगा 30 कार हा की नहीं अब देखिए इसमें गूरा करना होगा किससे है वोले लोग से अचा अब की बार अब की बार इक बात बताये ये दोनों संख्या 300 के करीब है और पीन सो के करीब है कितना 300 300 से गुढ़ा करने का मतलब होता है तिकुना करना क्या करना ओधिविञे कदना हम इसको त्युना करेंगे तती हुना करेंगे तो थीन्सौ तूपारी दूग कुल मुणन नौसा 11 क्या कंदिगून। 33 हाज सो से 30 में 0 है तो यहां 0 आएगा अरे हां कि ना और इस 20 पे आर 3 के 24 दो अंक आपर यहां पे बैठ जाएगा अरे हां कि ना अच्छा एक बात बताईए आर तिरी के 24 में 24 है तो 24 आकर बैठ गया अगर 124 होता तो क्या होता है हां एक सौचोवीस होता तो यहां पर चौवीस आता हात में कितना बज़ता एक इसमें जूठकर जो ये 933 से यहां पर 934 होता बात आगा समझ में ना? जब हम लोग आगे जाके और सौट में करेंगे तो वहां पर हम इसका यूज करेंगे ठीक है ना? नोट करिए इसको आप नोट करिए सभी लोग नोट करिए हम लोग सीख रहे हैं कि how to multiply fast कैसे हम fast multiply करें method है method का नाम क्या है बोलिए अब best मान कर multiply करना सीख रहे हैं best मान कर multiply करना चलिए देखिएगा सभी लोग चलिए हम अगला example दे रहे हैं बाबू next example आप समझिएगा लोग next example देखे तो यहाँ पर सभी लोग देखेंगे यार 197 into 197 में हमको 209 से multiply करना है सबसे पहले आप लोग बताएए यह दोनों संख्या आपकी बार 200 के करीब है यह minus 3 है और यह plus 9 है नतिरी कितना है 27 नतिरी 27 222 माइनस प्लस क्या चीज़ माइनस क्लियर है इतना अब देखिए आप सभी लोग इन दोनों को जो है ना इन दोनों को हम तिर्शा तिर्शी जोड़ेंगे तो 2109 में माइनस 3 जोड़ने का मतलब है 2109 में से 3 घटा ना अरे हां किना तो 209 में से 3 घटाई ये जिए क्या मिलेगा 206 आरे मिलेगा ना 206 मिलेगा आशा इस 206 में अब किसे गुड़ा करियेगा बेस से बेस कितना है 200 तो 200 का मतलब दूगुना 23 का दूगुना करिये कि आप भोलिए जी 400 बार जबल जीरो पर माइनस डबल जीरो का मतलब कोई बात नहीं है माइनस 27 करना पड़ेगा करना पड़ेगा अब घटाना है सुनिए हम एक हासिल लेते हैं देखेगा इधर आप लोग एक हासिल लेंगे तो 100 बनेगा अच्वा में से अगर हम 30 घट अते तिन कम खटाना है तो 70 नहीं 73 बनेगा अरे हां किना अशा उसके बाद यहां बताई यहां 412 था एक हासिल दिये थे तो इधर 100 बना था आई यहां पर बन जाएगा 400 कितना 11 यह कम हो जाएगा किलियर है इतना नोट कर लिजे नोट करते जाएए फटा फटा हो गया है को डाउट नहीं है चलिए अब ध्यान दीजाएगा सभी लोग इसको और हम ट्रिक से बताने वाले हैं और फास्ट कैसे करेंगे ठीक है ना चलिए देखिए सभी लो नेस्टी इंजामपल को देखिए गा जी लाइट में लगता है कुछ प्रॉब्लम फ्लक्चुए सिस्टम वीख है थोड़ा सा भी मतलब एक दो दिन में भी सही होने वाला है थिरी फेज का कनेक्शन जो है न वेडनेश डे को इस वेडनेश डे को थिरी फेज कनेक्शन इसमें लग जाएगा उसके बाद से पटना में कहीं भी लाइट इधा उदर होगा लिगी यहां का ल दो दिन में भी लग जाएगा यानि कि थिरी फेज भी डाउन होगा तो उसके बाद भी क्लास्रूम का लाइट डाउन नहीं होगा तो सारा फेसलिटी मतलब कि हम लोगा क्लास किसी भी कंडिस्टर में डिस्टर नहीं होना चाहिए इसके लिए हम लोग तयार है क्दम कि चा आपका class जो होगा ना एकदम super level का होने वाला है देखोता ना super super किसी भी तरीका से हम नहीं चाहते हैं कि 1% चाहे class आपका disturb होने का थोगा सभी chance हम नहीं चाहते हैं कि रहे class disturb किसी भी कीमत पर नहीं होगा एक ही condition में होगा जब हम लोग में हम अगर मेरा तवियत खराब हो जाया कि तभी मैं कुछ ऐसा हो जाए कि एकदम impossible होगा उसी case में class disturbed रहेगा जैसा आप मेरा management देख रहे हैं बिल्कुल इसके दुगुना तिगुना पढ़ाई रहेगा क्योंकि इसके पहले हम management पे थ्वास अभी ध्यान नहीं देते थे लेकिन अब इस बार से जो है जितना बढ़िया management उसका तिगुना पढ़ाई रहेगा उसमें कहीं डाउट नहीं है ऐसा पढ़ाएंगे ना ऐसा पढ़ाएंगे कि आप याद रखिएगा जीवन में कहां कहीं पढ़े थे और अभी दो बच्चे काफी सिनियर हैं यहारे साही मेंस के लिए वो लोग हम से बात कर रहे थे इसलिए हमको दुचार में अटलेट हो गया आने में बैच में तो लो आपका पढ़ा है सर और आपका नाम सुनकर हमाय हुए हैं और आप यह के पढ़ना है अब आप बताई हैं सर कि online पढ़े के offline पढ़े ताम उनको भूले कि आप बाबू आप online पढ़िए चाएए offline पढ़िए कोई दिक्कत नहीं होगा आपको ठीका ना आपको कही सभी सकते हैं लेकिन पतना में है तो पटना में अगर है तो और आफ-लाइन पढ़ीए एक फिजिकल इंटरेक्शन का अपना अलग मेंनिंग होता है eat to face interaction का अपना अलग मिनिंग होता है आगर पटना में नहीं है पतना से बाहर है कहीं भी जैसे बहुत सब्सके कोई Delhi से class करता है, कोई लाहबाद से करता है, कोई बिहार के, बिहार के हर छे तरह से लोग जुड़े रहते हैं, तो कहीं से अगर class दुसरे जगह से हैं, लेकिन भीके सर से ही अगर पठना है, तो आप online class करिए, online का बयुस्ता हम लोग किये हैं सिर्फ पतना से बाहर के लोगों के लिए लेकिन अगर पतना में है तो आप face to face बढ़िए भले आपके आने जाने में time waste होगा लेकिन 15 मिनट यहां पर हम office में बैठते हैं तो 15 मिनट ओफिस में बैठते हैं तो office में आप doubt हम से पुछ सकते हैं doubt पुछने का यहां पर कोई कोई रोक टोक नहीं है ऐसा नहीं है कि आपको क्यावल अपने material से doubt पुछना है आप कहीं से भी question लाकर पुछ सकते हैं माली जब कोई भी book बनाईए x y z कोई भी book बनाईए अगर कोई chapter हम पढ़ा रहे हैं उस chapter से आपको doubt है तो कहीं से भी पूछ सकते हैं office में बैठाएंगे वहां पूछ सकते हैं बात आरहां से मज़ में कोई और problem है 10 मिट 5 मिट मेरे से बात करना चाहते हैं कर सकते हैं तो यह सारी बेउस्था बने तो आसा offline को और अच्छा बना देता है ठीक ना बाकी तो online में भी हम लोग कोई कसर नहीं छोड़ेंगे ठीक ना दोनों सुब्धा एकदम बढ़िया रहेगा चलिये देखिए हम जो समझा रहे हैं आपको ठीक ना इसका हम सबका और सिंपल कुछ तरीका बताएंगे लेकिन उसके पहले कुछ और कोशन हम लोग कर ले देखिएगा आप लोग इधा देखिएगा जी जैसे कल एक कोशन दिये थे हम ऐसा कुछ दिये थे कि 997 और इंटू अगर मालो बावू हम लोग को करना है 992 करना है सफोज आई यहां पर बताओ कितना माइनस आठ आठ तिरीका कितना जी 24 अशा माइनस माइनस क्या चीज़ प्लस इतना किलियर है ना अशा अब बताईएगा यहां पर आप लोग इसको जूर दिजे तो माइनस तीन घाटाना पड़ेगा अशा 992 में से अगर माइनस थिरी करिएग है तो क्या मिलेगा बोलिए लो 989 आइन है पका वेरी गूड 989 किससे मल्टिप्लाइग करियेगा बेस से बेस क्या है कि एक हजार एक हजार का मतलब कितना जी रो तीन जीरो तो यहां तीन जीरो लिखना नहीं चाहते हम हम इसमें 24 जो है ना तो यहां पर हम जोड़ेंगे तो तीन जिरो पे चोविस आके जूड़ेगा तो जिरो चोविस बन जाएगा तो दिस इज माई फाइनल आंसर अरे सही है कि नहीं है तो नोट कीजिएगा आप लोग यह हम लोग का फाइनल आंसर होगा चले देखिए सभी लोग नेस्ट एक्जामपल हम देने जा रहे हैं उसको देखिएगा भाई सुनी अब हम कुछी यहां पे मल्टिप्लिकेशन लिखेंगे उसको कैसे फास्ट करेंगे और फास्ट बेस को समझते हुए हम लोग करेंगे आप लोग समझने का बस परियास करें बाबू हम तीन पार्ट में बोड को डिवाइट कर दिये हैं और यहां पे जो हम लिख रहे हैं देखिएगा 102 गूडे 106 हम कल पढ़ाय थे लेकिन घबडाईए नहीं बोलिए का नहीं 108 गूडे मालिज यहां पर 103 है सपोज यहां पर मालो बाबू के 113 है और यहां पर आपका जोता हैं 102 है यह तीन एक्जाम्पल हम यहां पर दिये z हो से ज्यादा है 97 इंटु 98 दे दिये है 92 इंटु हम दे दिये है 97 और 89 इंटू 89 into हम दे दिये यहाँ पर suppose हम आपको दे दिये है 97 दे दिये तीन एक जामपल यहाँ पर है खासिय समझ रहे यह अच्छा यह जो एक जामपल हम दिये हैं यह तीनो एक जामपल यह तीनो एक जामपल आप लोग बताईए 100 से जादा है कि नहीं है इसमें दोनो संख्या 100 से क्या है जादा है इसमें दोनो संख्या 100 से कम है यहाँ पर एक संख्या 100 से जादा एक संख्या 100 से जादा एक संख्या 100 से कम एक संख्या 100 से जादा आप दूसरी संख्या 100 से क्या चीज़ कम मानली जी आप पर बानबेह जी ऐसे यह multiply करना है यह सिखे भी हैं आप लोग लेकिन हम चाहते हैं न कि आप इतना बेसोस मानिये नहीं लिखे कम करिये ज़्यादा हम चाहते हैं कि लिखे कम करे ज़्यादा सुनिए का कैसे सभी लोग ध्यान दीजे एक बात बताईए यहाँ पर यह कितना ज़्यादा आईए कितना ज़्यादा छे तो यहाँ पर दो अंक बनाना है क्यों अगर आपसे कोई पुछेगा कि क्यों दो अंक बनाना है तो हम जानते हैं कि सो के करीब है तो सो के करीब है तो इसका बेस बनेगा कितना सो और जब सो मल्टिप्लाई होगा तलाष्ट में कितना जिरो बनेगा दो जिरो और दो जिरो पर छो दुना बार जाकर जुड़ेगा तेक दम बार ही मिलेगा यह दो अंख फिक्स है अरे हां कि ना अरव हर चीज लॉजिकल है यह लॉजिकल कोई भी चीज नहीं पढ़ना है अचा यह बता यह 100 से कितना ज्यादा दो ज्यादा एक बार दो ज्यादा एक बार छे ज्यादा कुल मिला के कितना ज्यादा आठ ज्यादा तो यहां पर हो जाएगा 108 दो ज्यादा छे ज्यादा कुल 118-324, clear, अच्छा इसको बताए, 132-15, 115, 132 ना कितना? 26, अच्छा यहां 126 आता तो क्या करते? हाँ, 115 को 116 कर देते, आरा समझ में? 115 को 116 कर देते, carry forward कर देते, चलिए, अब इसमें आ जाई है आप लोग, इसी को सही से समझना है बाबू, सुनिए कुल होकर, एक बात बताएए, कितना कम? 3 कम, यह कितना कम? 2 कम, minus 3 into minus 2, बराबर, plus 6, 6 की plus 6, plus 6, अच्छा, plus 6 का मतलब 06, 2 अंक, कितना अंक, 2 अंक, क्योंकि 100 है, 2 0 होगा, आद 2 0 पर जाके 6 जुड़ेगा, तो 0 6 बनेगा, यह चीज़ के लिए रहे, अरे है कि नहीं है? अशाब बताएए, यह कितना कम? बोलिए, 3 कम, आईए, तब एक बार 3 कम, एक बार 2 कम, कुल मिला के कितना कम? 5 कम, तब 5 कम करिए, किससे? 5 कम किससे? 100 से, तब 100 minus 5 बराबर, कितना जी? 95, तो यहाँ पे 95 होगा, किलिए रहे कि नहीं है? इसका देखना है, सुनिए, कितना कम? बोलिए, कितना कम? 8 कम, यह कितना कम? 3 कम, आईट टिरी का? अग, कॉम, कॉम, ज्यादा, मिन्टू, बढ़ाबर क्या चीज? ज्याद़ा, बढ़ा है, तो बढ़ाइ, minus into minus 6 बराबर क्या ची? प्लस, तो minus 8 into minus 3, 8 टिरी का कितना जी? 24, minus 24 की plus 24, minus 24 होता तो थोड़ा टेंसन लेते, लेकिन plus 24 है, तो संजोग बनिया है, एक पूरा खूज है, लिखेंगे 24, आरे किलिए रहे कि नहीं है, कितना कम, बोलिए, 8 कम, यह कितना कम, 3 कम, एक बार 8 कम, फिर से 3 कम, खुल मिला के कितना कम, 11 कम, आरे 11 कम, आरे 11 कम न, किसा से 100 से तह सो माइनस एकार कितना 89 अरे किलियर है किलियर है अरे समझें एकार कम तीन कम कम कीसप से 100 से आघर कम करेंगे तो बनेगा 86 से क्लियर है कि नहीं है इख इन आ इसको ए माल ओill से ने इसके रह दिजी ौर्ट ही दूर्च ही कहार ना पहल जादा धिजिए थी कशने चार्च कितना जादा बोलिये बाबू, साथ ज्यादा, आईये कितना कम, इसको हटाईये, इसको पहले देखे, इसमें एक आ रहे है तो थो फ्रोड़ा मल्टिप्लीकेस अंहाड, इसको देखे पहले, कितना ज्यादा, आ कितना कम, पॉलस टू माइनस तीन, माइनस एक्स, तक जीरो सिक्स लिख दे अशा, उपकी बाद, छे जोड़ना है कि घटाना है, घटाना है, क्या करना है, घटाना है, अशा, एक बात बताईए, जब बेस से मल्टिप्लाई करिएगा, तो लास्ट में क्या बनेगा, दूगो जीरो, अरे हां कि ना, दूगो जीरो, अदूगो जीरो में हासिल लेंग तो बोलिए, नहीं बोलिए तो मुझ में कीड़ा पढ़ जाएगा, ठीक है ना, मेरे सांथ जो न इन्साफी करेगा, उसके सांथ गलत हो जाएगा, इसलिए," गोगो बहुत दिल से पढ़ाते हैं," है ठीचिंग मेरा होबी है ना कि प्रोफेशन है," होबी हैं की प्रोफेशन कि इ सलिए जोब्भी पहाते हैं डिलसे पढ़ाते हैं बहुत मन से पराते हैं दिल कर प्लस चे कि माइनस है माइनस है जोड़ेंगे कि घाटाएंगे अचा घाटाएंगे सुनी अब तरnat तर्फ मेत को जीडिया और हां किन्ह सेंगे सी Christmas सव और हां किना चे अड़ानवे अरे अरे हां किना चौहदासान था आठ तुरीका चौह विसमेच अधिल strictनasmac सन था 8 obwohl समझा गया चो दुना बारम मझा गया आपी दुना छो लात तेरह यहांपे ट्यरा दुना छोविश मजा गया यहां पर भी मजा गया था है माने स्विक्स दूना माइन ऐस दू स्वरी माइन स थीन कोरे माइन दो प्लस 6 तो 0 6 माइनस 8 माइनस 8 तरीका 24 मजा गया था यहाँ थोड़ा मजा नहीं आए यहाँ पर सजा मिल रहा हम लोगो अरे हाँ किना जी तो यहाँ पर क्या बना प्लस 2 अच्छे एक बात बताईए फिर समसूरूस करते हैं प्लस 2 माइनस 3 माइनस 6 कितना कम तो दो बढ़ा दो तीन घटा दो क्या हुआ तो बढ़ा दिये तीन घटा दिये तो ओवर ओल इफेक्ट क्या हुआ एक घट गया तो 99 सौव में से न कुछ करना है दो बढ़ा दिये तीन घटा दिये तो एक घट गया, एक घट गया तो कितना जी? 99 आई एक व औह घो आसलों इदर से दे चुके है तो 990 नहीं कितना जी? 90 अरे किलियर है? किलियर है? आप अब तो अब तो दुरी पर लोग तो करोना हो जाएगा तो हमको टेंसन हो जाएगा अब दूर हो जाएगे, आप लोग आगे बैठते हैं, आपको होगा तो हमको भी हो सकता है, ठीक है, चलिए, फिर से समझीए, नहीं समझे ना, हाँ, ठीक है, गुड, हम एक बाद डीटेल में करते हैं, एदम टेंसर मत लिजे, आप ऐसे जगह पे हैं, कि जहाँ आप नहीं सी इंडिया में कहीं नहीं सीखिएगा, बस ये माइन में रख लीजे, ठीक है ना, हम सिखा कहीं छोड़ते हैं, हम एक बाद डीटेल में करना चाहते हैं, साइड में डीटेल आइधर सौट लिख रहेगा, ठीक है ना, एक सथ दो गूरे संतानवे को बाबू, पलस टू हम बो रहे थे, तीन कम है, तो दो ज्यादा तीन कम का मतलब एक कम, सो में से एक कम मतलब कितना है जी, 99, हम वहीं बोल रहे थे, जो किये थे इसके पहले, इसलिए हम उकर रहे थे, तो डैट यहीं नहीं कर देते, टाइमों बच गया होता है, ठीक है ना, 99, और उसके बाद यान द सब्सक्राइब कर दो जोड़ना हैं कि घाटाना है, इस इस घाटाओ के लिए हम तो यह बोल रहे थे बाभू, कि दू जिरो होगा, हम यह बोले थे कि दू जिरो अंत में है तो एक हांसी लेंगे तो बने का कितना जी, 100, हम यह बोले थे कि सुफत से euros 6 जा आएगा, कितना तो अगर माइनस छे आया यह कभी भी आएगा माइनस मैं तो चुकी लाष्ट मेतो हमेसा दो जीरो रहेगा रहे गाना तो जब भी भी लाष्ट में दो जीरो रहेगा तो यह हम हासिल लेंगे भई सो टाइप का बनेगा सो में से छेग हटाएंगे तलाष्ट में 94 बनेगा ओची समझ मैं आप लोगो अचा यहां तो डबल जीरो है जब एक हासिल या कैरी इधर से लेका हम इसको दे दिये तो यहां पर जो भी संख्या पहले थी अब उतना रहेगी कि अलिनावे तब होता जब होस्कों कुछ नहीं देते तब होता, 99 तब होता जब हम कैईरी नहीं दिये होते तब होता, लेकिन हम एक देच चुके हैं, तो यहाँ 99 होगा की? 98 95, किलियर है कि नहीं है समझ गएं आप लोग सुनिये ना, एक काम करिए, एक हम देते हैं गुड़ा कीजिये आप लो ठीका ना तब तक कीजिये तब तक यहां पर हो रहा है हो गया क्या तो एक गुड़ा कीजिये आप लो लिखे गा भाई 94 इंटू 94 इंटू 94 इंटू 10 103 103 94 इंटू 103 बताईए लो कितना हाँ बेरी गुड़ बेरी गुड़ जो लो भी आंसर दे चुके है बेरी गुड़ कोई बात नहीं सर हम वेट करते रहेंगे जब तक क्लास नहीं प्ले होगा आसु कुमार देखिए आप लोग सभी लोग चली ध्यान दीजे अशा अठारव प्लस में की माइनस में माइनस में तर सुनिएगा अठारव घटाना है अरे अठारव क्या करना है घटाना है एक हासिल लेंगे क्या बनेगा सो चुके लाश्ट में दो जिरो है बेस सो है तो मल्टिप्लाई होगा तो जिरो बना देगा दूगोजी दूगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोग किलिर है क्या इतना अशा एक इधर से ले चुके हैं एक ले चुके हैं कि दो एक लेंगे तो सो बनेगा दो लेते तो दूसर में से घ्रटाते लेगिन चुकि ये संख्या 18 था 100 से कम था तो इधर सम लिए थे, एके लिए थे अरे आरा समझ में अब बताइए ये कितना कम 6 कम 3 जादा overall 3 कम, अरे हाँ किना 6 घटा दीजे अर 3 बढ़ा दीजे, तो भी क्या होगा 3 कम, अरे होगा कि नहीं 3 कम का मतलब 97 100 में से 3 कम का मतलब क्या चीज़ 97 97 लिखेंगे कि एक दे चुके है तो यहाँ पर 97 नहीं लिखेंगे एक दे चुके हैं, तो यहाँ लिखेंगे 96 अरे हाँ किना, सुनिए एक हम थोआ बड़ा एक जामपल देते हैं, उसको देखिएगा भाई हम यहाँ पर लिख रहा है है हम यहाँ पर लिख रहा हैं बाबू 88 और यहाँ पर हम लिख रहा है 109 कितना लिखे है, 109 लेकिन हम चाहते हैं कि एक लिख कर दे पूरा गूरा भी नहीं करना पड़ेगा SSC का पेंपर में जाईएगा SSC के पेंपर में जाईएगा तो डाइरेक्ट इकाई दहाई 12 इंटू 9 कितना 108 108 अशा पलस में की माइनस में अशा यह बताएए अब अगर यह को कहरी फरवार लेंगे तो 100 बनेगा लें घटाना है 108 तो 108 100 में से घटा सकते हैं नहीं हम कितना लेंगे? 2 लेंगे 1 लेंगे तो 100 बनेगा 2 लेंगे तो 200 आप 200 में से 108 घटाएएगे तो 92 यहाँ पर 92 आएगा अरे आएगा कि नहीं? अब समझ मार आप लोगो अब बताएगे कितना लिये हैं? इधार से एक लिये थे कि 2 2 अशा यहाँ पर जोब आएगा एक कम करके लिखेंगे कि 2 कम करके 2 कम करके किलियर है? तो अब बताएगे कितना कम? 12 कम एक बार 12 कम किये 9 बढ़ा दिये 12 कम करके 9 बढ़ाएगे तो कितना घटेगा? 3 3 घटेगा तो 97 अच्छा 97 लिखे कि 96 लिखे कि 95 95 Very good 95 समझ गया आप लोग अर समझ गा न? चलिए हम अगला एक्जामपल देने वाले हैं इसको नोट कर लिजा जल्दी से धीरे धीरे इस स्पीड बढ़हेगा ठीक है न? धीरे धीरे स्पीड बढ़हेगा चलिए एक बात को समझना है बाबू फड़ा फड़ ध्यान दिजे आप लोग एक गुणा हम यहाँ पर लिख रहे हैं उसको देखिएगा आप लोग देखें 11 इंटू थीरी टू हम यहाँ पर लिख रहे हैं 11 इंटू थीरी टू लिख रहे हैं देखिएगा सभी लोग तो हम सबसे पहले क्या करेंगे उसको देखिएगा आप ये जो थीरी है ये जो टू है ना ये जो थीरी है ये टू है इसको दोनों को थोगा दूरी दूरी पर लिखेंगे अब बीच में एक अंक लिखना बाकी है बीच में एक अंक लिखना क्या है बाकी है इन दोनों को जोड़के यहां लिख दीजे तीन दू कितना जी पांच हम यह बोल रहा है कि हाउ टू मल्टिप्लाई बाई 11 11 से कैसे हम मल्टिप्लाई करें ठीका ना उस सीख रहा है दो अंकर संख्या हो तो जैसे मालो बाबु यहां चोवन है तो हम सिखाए कि पांच को चार को लिख दीजे आप दोनों को जोड़के बीश में लिख देजे अरे आ अशा इलेबन इन्टू 95 है नहीं बोलिएगा फंच जाई इस बार ध्यान दिजेगा तो यहां पे नाइन आई यहां पे क्या चीज़ फाई नौ पांच बोलो जी नौ पांच कितना चौदा कितना अंक लिखना दों किये कॉंग लिखना है एक उंक तो चौदा लिख दें क क्या लिखेंगे चौदा ऐसे लिखेंगे चौदा आशा यहां पर आप नौ लिखेंगे कि दस तो यहां पर लिखेंगे दस तो यहां पर हम लिख देंगे दस अरे आया समझ में क्या नोट कीजिए का जल्दी से आप लो नोट करते जाए फटा फट लिखे जल्दी लिखे लिख लिए हैं, बेरी गुड़, चलिए हम आगे बढ़ेंगे, हम लोग आगे बढ़ेंगे, मिटाते हैं इसको, मिटाते हैं, चलिए अब देखिएगा आप लोग, एक आप लोग करिए क्या, किसे का आप लोग, 11 into, जितना हम पढ़ा रहे हैं, उसमें पुछिएगा मत, और क्या होता है, जैसे आपके मन में आ रहा होगा न, आएगा मन में, सुनिए, इता देखिए, जैसे मन में आएगा कि सवार, ये 11 गुड़े लिये थे, कई 100 गार होता है, तो क्या होता है, सवाल उठता है, और उठत सवाल हम जानते होंगे कि नहीं, हम इतना सारा विद्यार्थी को पढ़ाए हैं, हम जो आपके मन में सवाल उठ रहा है, उस सवाल हम जानते होंगे कि नहीं, कि ये आपके मन में चल रहा होगा, तो हम बताएंगे कि नहीं, बताएंगे, तो पुछने की जरूत नहीं है, जो बेरी गूर 1078 एक आदमी बोल चुके हैं 1078 आप रोबनाए हैं सुनिए इधर देखिए बाबू अच्छा अब ऐसे करिएगा ऐसे करिए आठ बीच में दोनों को जोड के आठ अनौ भुलिए आठ अनौ कितना सतरा सतरा का कितना साथ हाथ में एक अनौ नहीं आपे कितना जी 10 को ही हम काम किया है लेकिन हम जानते हैं कि इधर फ्रॉबा सहीदा उदर हो सकता है तो हम ऐसे नहीं कर दिये कि नौ आठ लीख देते हैं अनौ आठ 17 लिख अफिर 10 करें तो उसमें थोड़ा काटना कुट्टा पढ रहा है तो अराम से किये 8 8 9 17 का साथ हाथ में एक आया 9 9 क इतना जी 10 किलियर है कर लिजएगा तो हाउ टो मल्टिप्लाई बाई 11 विथ टू डिजिट नंबर ठीक है ना ये था चलिया मागे बढ़ते हैं अब देखिएगा आप लो हम यहाँ पर आते हैं बाबू 204 गूडे 206 नहीं लिखना है किसी यह लिखे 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 इस इक्वाल टो 208 गूडे 211 इस इक्वाल टो 202 गूडे 207 इस इक्वाल टो चलिए जल्दी करिए जल्दी लिखिए लिखना है फट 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 लिखना है फट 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 सुनिए चलिए देखिए आप सभी लोग भाई इधर देखिएगा जी इधर देखिए आप सुनिए हम एक बड़ इधर कुछ करते हैं उससो देखिएगा सभी लोग सभी लोग देखिएगा 204 का गूड़ा 206 से है तब प्लस शार यहां पर प्लस 6 है अरे हाई कि नहीं है अच्छा बताई यहां पर पले 6 चोग का कितना जी 24 आयाँ 206 में चार चे ज्यादा चार ज्यादा कुल मिला के तस ज्यादा दूसर दस लेकिन 210 का एक गुना नहीं दूगुना क्योंकि दोनों संख्या किसके करीब है 200 के करीब है ता दूसर 10 का दूगुना कितना बोल यह लो 420 आ कितना 020 आग 2-0 पर प्लस 24 आकर जूड होना है तो पिन कम चलाना पड़ेगा दिमाग ज्यादा दोराना पड़ेगा ठीक है ना कैसे बताइए छेट चोव का चोविस हम जानते हैं कि दोनों संख्या 200 के करीब है 200 में भी 200 में भी 200 होता है और 20 के वज़र से लाश्ट में 20 बनेगा और उसमें 64 का 24 जाकर जूड़ेग पोलिए 4 कितना ज्यादा 6 6 ज्यादा 4 ज्यादा कितना 10 ज्यादा किसा से 200 से 200 210 अच्छा यह संख्या 200 के करीब है 200 के करीब है कि 100 के करीब तो दूसर के करीब का मतलब दुगुना तो 210 का दुगुना कितना 400 210 का दुगुना 420 तो यहाँ पर हम लिखेंगे 420 अरे आदा समझ में तो इतना करिएगा कि direct यह लिखेंगे अच्छा यह हम क्यों कर रहे हैं fundamental के लिए रहे बात आदा समझ में चलिए इसको करना है जी कर येगा, ओल्लाइन वाले लोग भी अच्छे से किजिए, 400, very good, very good, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, चलिए ध्यान दिजिए, हमाँ देखिएगा, आप सा भी लो, देखिएगा, इधा देखिए, इधा देखिए, देख रहा है न, अब दाईए, यहाँ पर कितना, आठ आ यहाँ पर, एगार, एगार वठे, अठा शे, अठा quickly, 28, सीदा सिदा बैठा दी किलिए, दोंक्छ ऑन यहाँ होगा, 28, कितनार ज्यादा, आठ ज्यादा, 8 यहार ज्यादा, 11, एकार ना इकार आठ, एकार 8, इनल, ता द फूसल ना कि एकसनल इस हूसल है, दो सज्यान आध स चाप लोग कर रहे हैं इसका आंसर बता दिजिए मान जाएंगे अब सात्व दूना चोवदर अचाव बताईए साथ दू नो दूसर नो का दुगूना 400 9 है ना 418 418 भाई किसी को डाउट है तो बताएए डाउट है चलिए बेरी गुड सुनिएगा सुनिएगा conclusion conclusion यह है दोस्त कि 100 के करीब रहेगा तो एक गुना 200 के करीब रहेगा तो इधर वाला पूरा का नहीं इधर वाला का धुना इधर वाला मने इधर वाला इधर जो मीलेगा उसका धुगुना तीनसों करीब रहेगा तो तीगुना चारसों करीब रहेगा चार गुना अरे किलियर है चलिए हम एक एक जामपल देंगे और हम पुरा उमीद करते हैं कि आप लोग आंसर दीजेगा आंसर दीजे भाई एक स्टेप में आंसर दीजे जब करेंगे नहीं तब तक सीखेंगे नहीं मेरे करने से कुछ नहीं होता है आपको करना पड़ेगा ठीक है नँ जोर नहीं करेंगे जिन्दगी में कभी नहीं सीखेंगे ओल्लाइन वाले आंसर दीजे फटाफट आसू कमल किसोर मुखेश प्रसान स्वेता सोनुत तनमय अभिसेख ठीक ना आंसर दीजे पूजा हाँ चलिए ध्यान दीजे बेरी गुड बेरी गुड्स सही आंसर है बना लिए नहीं बनाये हैं बनाये लोग ताम न सीखिये का हुआ है होगे है चले इढ़ा कि प्रुड दीजे मॉढली का सव मजिए घब के समझे आजो कि घबर के नहीं है को कश लोग अगल रइं?' है नहीं है और दर लगने लग तर यह दिया ओछू से सीखेऊ है को olabilir दीए को नहीं को पहले आधान बाद में सब्क्राब रहे हैं तो सीख ही जाईएगा ठीकर ना सुनी अब इस पर माते हैं बाद में जो कम जोड़ है इस पेसली या जो उनके लिए भी दोनों लोगों के लिए देखे स्वाभी विवेकान नंद का एक कथन है उसके बारे में थ्वास हम विचार कर ले उसके बाद आगे बढ़ते ह कि स्वामी विवेकान नंद एक लाइन बोले थे हम यह आप लिख रहा है ध्यान दीजेगा आप लोग यह आप लोगते हुटव आप लो दूट वगप लेगत बार्ट ल बिल्यूज कि put the it the a the कर दो अरे कर मू legg आखया अरस Pokemon अरजوس प्रियोर टासर चीस सबस्कित है आखमरल करन और झालक के लगा यह आखिकले कारा क। आखिकले करेंगा क्या आऄ कै आखिकले ल לכ Some अर। आ-खिकले कार चार और यह पीओ कारेंगार टार is what are you going to become will be will be will be your your present work बात को समझना है बाबु सही से खास का जो कम जोड है present work कोई कम जोड नहीं होता है इस बात पर एक sentence है स्वामी बिवेकानन्द का मेरा नहीं है स्वामी बिवेकानन जी का है ध्यान दीजेगा आप लोग इसका मतलब समझे स्वामी बिवेकानन्द का आप बोले थे भाई ठीका ना स्वामी बिवेकानन ठीका ना ध्यान दीजेगा वाट आर यू वाट आर यू टूडे वाट आर यू टूडे इस रिजल्ट आप योर पिरिवियस वर्क आज आप जो भी है What are you today is result of your previous work यानि कि पहले बच्पन से आज तक आपने जो भी मेहनत किया है उसका result है कि आपकी personality, आपका mathematics, आपका science कैसा है बात आर समझ में तो What are you today is result of your previous work and this also implies यह यह जो है यह भी imply करता है कि What are you going to become आप क्या बनने जा रहे है Will be result of your present work यानि आज आप जो मेहनत कर रहे है आप जो बनने जा रहे है उसमें किसका युगदान होगा आज जो आप मेहनत कर रहे है अरे यार, जब जो पहले काम किये हैं उसका पड़िनाम आप आज है इसका मतलब है कि आज जो आप मेहनत कर रहे हैं इसका पड़िनाम आप आगे जो होँगे उसमें होगा, अरे होगा कि नहीं होगा तो आप बताई अगर आप कमजोड हैं तो क्या आज से मेहनत करना भूल जाईएगा अरे आज से मेहनत नहीं करियेगा आज कमजोड है इसका मतलब पहले हम मेहनत नहीं किये हैं तो क्या आप नहीं मेहनत करेंगे हम आज से मेहनत करेंगे आज हम ठाल लेते हैं इस क्लासरूम में इंजिनियर भीके गुपता के क्लासरूम में आज हम ठाल लेते हैं कि आज के बाद हम पूरा मेहनत करेंगे और पूरे mathematics को ही नहीं पूरे general competition को हम एकदम बढ़ियां से क्या करेंगे क्रेक करेंगे उसके लिए जो भी करना पुटेगा हम करेंगे हम sir के साथ मेरेंगे एकदम मेहनत करेंगे आरे ठान रहें कि नहीं आप लोग चलिए अब आई आप लो ऐसा बाद है यह संबढ़ने वाला रगा है अग जो नहीं पढ़ने वाला है जो नहीं पढ़ने वाला वे ऐसे चलेगा वेसे चलेगा बताते हैं एक लास नहीं होता तो मेरा जिन्गी कितना अच्छा रहता है उसके मन में चलते रहता है एक क्लास नहीं होता तो मेरा जिन्गी कितना अच्छा होता है यह कहां से मैथ आ गया कहां साइस्टीन आ गया मेरे जीवन को नर्क बना दिया सब अधम ऐसे चल रहा है उदास होके लीगा ना जो लेजी टाइब कर रहा हम हुदम चले हिए ना की ritida जी फिल्ड मेत थो क्या किजिती है ना फिल्ड और माताइ्ड आने के समय हां प्रिल्ड माये तो दस में टाइम इलता है इसके-प शाहर gran नहीं है तो फिल्ड में आई एक तो क्या करियेगा दो बाच जोंप कर लिजह है तो बाच आरब जोंप कर लिजे नहीं हो था एक राउड लगा लिजिए ठंड भी लग रही हो एक तर्ट भाग जाएगी ठीक अना उसके बार आक बैठी और अब बढ़ेंगे आज परहेंगे जैसे कुछ्ती करते हैं, कुछ्ती जानते हैं हुआ अप लोग, आख्रा में कुछ्ती तो ऐसे भी पढ़ना हो जो हुआ आदम त्यार होके बैठी है, आधार से तो जुकिह है ठीक है और ठीक है र्दर ही ऑनलाइन निकले दुबार जम्प करिये पहले, आज जम्प करें तब पढ़िये, कौपी किताब सामने रखी, आप पढ़िये, लिखिये, तब नहीं पहाई अच्छे से होगा, क्या जी? अच्छे से बैठने में हम अच्छे से बैठना है, तक उस अलकर बैठना है, आप नहींख करो और कर laundry करा पार जाते हैं कि आर ऐप सोची है, यह बात को समझ जेसे समाण जो भी चोवा चका दो रड़ एक रन कुछ भी ठीक अनौ उसके बद क्या हुआ कि आपका बॉल आया माली जब मेरा बैट से नहीं लगा तो पूरा रोक के रहे हुए है तो रोक के रहे तो बॉल आएगा यहां पर लड़ेगा अर लड़ेगा ना तो लड़ेगा तो कुछ न नहीं हे गए इधर लड़ा ऊट तो नहीं हो रहा है लेग भी फिर आउट नहीं है मैलीजे ठीक हम यह ऊसे तरह मलेज नौलेज वं ऊसे ही है जैसे हम इस हम इस जोल इंगा जोल है ऐसे जा रहा है, catch कर लिया, oh, अंदर, बात आए अदर समझ में, आशा थूआ सा catch नहीं कर रहा है, तो इधर सकत प्रह przyसल रहा है, तो इधर जगा है तो ändने निकल गया, अरे आए आए समझ में, इधर से Yokaday rap, एधर सर निकल गया, आशा जो आदमी ऐसे बेख्था हुआ है, कर लिया बैठने का मतलब क्या था ऐसे बैठी है अच्छे से अच्छे से बैठ रहा है पढ़ने लड़का है मन से पढ़ना भागा उस को मतलब क्या है यह जो पढ़ना रहा है और तो ठीक है नहीं तो ढ़िसनी कल जाएं नहीं ख seguent अज जो पढ़ने वाला लड़का है वे दम अच्छे से बैठा हुआ है अरे अच्छा बैट्समेन जो होता है न क्या करता है कि फुट वर्ग क्या बोलते है उसको अब मतलब वो जेखते हैं न हमाने सरीर का मुव्मेंट रहता है तो अच्छा जो आप लोग प्लेयर है तो आ पढ़ना चाह रहे है अच्छे से बैठना बहुत जरूरी है जो आदमे अच्छे से नहीं बैठेगा उससे मज़ीगा की कम सिख रहा है जितना उस सिक सकता था उससे भी कम सी राच्छे सब्य इसका मतब क्या है कुछ भी हो जाएगा हम भॉल को एटेक्ट कर लेंगे तो अ अच्छे से बैठना यह कि नहीं बैठना है बैठना अठीक का ना चलिए दिखिए कि आप लोग मजा कर वाने तरह आट बैठना गया तरह डिसको दिखिए हम करते हैं एक बाद बताए कि इतना कम बोलिये लोग कितना कम ? 3 कम, कितना कम ? 2 कम, 3 दूना ? 6 क्योंकि 2 गो 0 है लाष्ट में तो उस पे 6 नहीं बनेगा 0 6 बनेगा ? अच्ता कम ? एक बार 3 कम, एक बार 2 कम 5 कम, 5 कम किसा थे ? 2 से यानि एक सो पंचानवे, आचा हैं, दूसो माइनस पांच, तो चीज आपके माइन में जाएगा, किसी किसी का माइन में एक सो पंचानवे, और किसी किसी का माइन में दूसो माइनस पांच, इसका एक गुना की दुगुना, दूसो के करीबे तो दुगुना, तो एक सो पंचा क्या हुआ कि नहीं कर लिजेगा न इसको कर यह आप लोग तो देखते हैं कर लेते हैं कि नहीं वान छोड़िए वान नहीं देंगे हम थो हाट देते हैं 207 नहीं नहीं यह भी हाट इसी हो जाएगा है हम हम जो देना चाहिए उसको देखिया है 267 गुड़े 308 किजिये तो इसको बताई क्या हो दूना की गुणा 300 का क्रीब है कि 200 के 300 के कर ली जगा फटाक फटाक करिए आशा घटाना है हाट भी दिया है जोड़ना नहीं घटाना माइनस मैने वाला है करिए आप इदे देखिए यूँ इतना सुष्ट है एक्टिब रही जॉब लेना है ना जॉब लेना मन से पढ़िए बेरी गुड बेरी गुड कितना बहुत अच्छा बेरी गुड सुनिए आप देखिए आप लोग अच्छा डायटिंग से कोई मतलब नहीं है सुनिए हैंड राइटिंग आपका कैसा है उसे मतलब नहीं फास्ट लिखिए प्लीज जेनल कंपडिशन में हैंड राइटिंग का कोई इंपोर्टेंस नहीं है हम जो बता रहे हैं उसको फास्ट लिखने का पर्यास करिया आप लोग चलिए देखिए गा सभी लोग जी इधर देखिए बाबु देखिएगा इधर अच्छे कबाद बादे कितना कम बोलिए तीन कम आप देखिए से दोनों लोग पर डाउट हो रहा हमको अच्छे से नहीं पढ़ना है जब हम नहीं बताएंगे तो पिन चलाना है ठीक है ना किसी को भी हम बताने लगे तो पिन कितना भी आप त किजेगा हो सकते पॉइंट सिखने के लिए मिल जाएगा ठीक है ना बतायिये कितना कम बोली इदर से कितना कम तीन कम कितना ज्यादा आठ आठ तिरी के पलस 24 की माइनस 24 माइनस 24 जोडियेगा कि घटाईएगा अचाच चौबीस सो से कम है कि ज्यादा है को मैं तो एक हासी लेंगे 100 सो ज्यादा होता है तो दो सुयांसी लेकर गानेगे सवाज़ ना तो यहां एक हासी लेंगे तो कितना बनेगा 100 आ सो में से 24 सब्सक्राइब तो पहले 20 माल लिजिए हम कम जोढ हैं माल लिजिए कि हम घटाए तो कितना चीहत्तर तो हम यहां पर क्या लिखेंगे चीहत्तर क्लियर है अच्छा हासल कितना लिए थे कैईरी कितना लिए थे वन यहां पर जो आने वाला है उतना लिखिएगा कि एक कौम की एक ज्यादा इधर दे रहें कि ले रहें है इधर से दे रहें कि ले रहें में ले रहे हैं एक उले ली है तु एक लिए तो एक कम अर्येहां किना अब आएए कितना कम Этот न बाय में fy सितना कॉम 300 कर तीग ना नौसरा पांच कर तीगुना पंदरा नोसरा पंदरा नहीं नौसरा कितना जोड़ा क्योंकिते दे शूंद यो ते यह अरे की लियर है बेरी स्मझेश चुपे है औरे chance on the example or that and we saw desire सभी लोग ठीक है ना सभी लोग देखिए का इतर हमें कोशन दिये हैं नहीं लिखना है 24 गुड़े 26 दे रहा है छोड़ी इस बहुत असान हो जाएगा 24 गुड़े मान लिजे हम यहां पर दे रहे हैं बाभू 20 दे रहा है सपोश किसी को नहीं लिखना है बुड़ा हम कर सकते हैं 23 का पाड़ा भी आपको याद करवा देंगे आप टेंसर मत लिजे आने वाले टाइम में हैं आपका सब चीज माइने में होगा ठीक है ना जैसे बो आते तो तेश चोगा भी बानवे कहते हैं तेश दूना च्यालिस भी कहके हम कल्कुलेट करें तेली लिए उचीज नहीं सिखाना चाह रहे हैं अगर वो कोई जानते होंगे तो अपने आपको तेज नहीं बनिएगा ठीक हम आपने आपको कम जोड समझ के सिखिए सिखने आ चीहालिस चीहालिस नव कितना की आअजी मुझन बोलिए चीहालिस क्यालिस नव कितना पच्पन ना तो हम ऐसे भी मता सकते तेलिए ये अजम नहीं बता रहे चाहन दीजिए और शूनिये चार्त येइं कितना ना बारण बॉलिए देश चार 27 गुड़े 20 बेस कितना है 20 है very good 20 किलियर है अच्छा बताइए 27 दुना 54 540 में कितना जोड़िये 12 जोड़ को बताइए बोले 500 कितना जी 52 तो 552 आंसर है तो एक बात बताए क्या बेस मेरा कोशन यह है कि क्या बेस हम क्यावल 100 को मनते हैं 200 को मनते हैं 300 को मनते हैं 1500 को मनते हैं पचासे को क्यों मनेंगे कल तो कल आप बाउन गुड़े पच्छपन भी किये थे आएगा लेकिन जेनरली प्राय और पचास के मल्टीपल में मानते हैं ताकि गुड़ा क्या हो असान हो समझ पाए आप लो तो लिखिएगा इस एक्जामपल को जल्दी लिखिएगा जल्दी लिखिए लास्ट पांच मिनट बचा हुए टाइम फटाफट लिखिए हो गया है चलिए ध्यान दीजेए अब आप लोग तो नोट में एक लाइन लिखिएगा लिखिए जेनरली हिंदी वाले लोग लिखिएगा प्राय जेनरली जेनरली बेस जेनरली बेस पचास फिप्टी कोबा हंड्रेड कोबा हंड्रेड कोबा हंड्रेड कोबां फाइप जीरो एक सो पचास कोबां दो सो डैस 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 मानते हैं मानते हैं लेकिन लेकिन बेस लेकिन बेस लेकिन बेस कुछ भी माना जा सकता है लेकिन बेस कुछ भी माना जा सकता है लेकिन बेस कुछ भी माना जा सकता है ठीक है लेकिन बेस कुछ भी माना जा सकता है अरे समझ गया है तो क्या समझे आप लोग क्या बेस केवल 50 के मल्टीपल में होता है 50-100-100 दूसरों का मतलब 50 का मल्टीपल अरे हां कि ना तो केवल 50 का मल्टीपल होता है कि कुछ भी मान सकते है तो कुछ भी मान सकते है ये mind में रखना है ठीक है ना चलिए हम आगे बढ़ते हैं अब एक बात को समझेगा बाबू मैं आप लोगों को बोला क्या कि मैं आप लोगों को सारा टेबल सोगरा सब चीज़ याद करवा करवाद दूंगा ठीक है ना सारा चीजी याद करवाएंगे हम तो हम थोड़ा सा यहां पे हम आज मेरे आने के पहले एक वीडियो क्लिप प्ले हुआ होगा यहां पर जिसमें कुछ ट्रिक होगा ठीक है ना तो इस ट्रिक्स में 19 का टेबल भी था था क्या हाला कि हम जो आज लिए उसमें सारा टेबल हम कवर किए थे लिए इसमें इंकलूड नहीं हो पाया था जो वीडियो बनाया था उसमें थोड़ा ताइम लग गया था तो हम कुछ ट्रिक लिए उसको ठोड़ा देख लिजे हम टेबल का ट्रिक कभी एक दिर अच्छे से समझाएंगे पूरा ट तीन 19 न रहता है चरहे प्रेंक- था आज प्ले हुआ था के यह था सरसर करी कि तना है नहीं कि उसके बाद आप देखिएगा, यहांपर हम लिख रहे हैं, हुँझरे कितना है जी? 10. आचा, टेबल में, 10 तक न होता है, और यह 10 से तक न होता है, जे? सुनिये, इस इक्ना है, यह 2016 टू, Из पूल टू, इस इक्ना है, इस इक्ना है। ऑन्लाइन में भी महागा ऐ ऑफ़्लाइन में महागा है महागा नहीं मोडरेट है लगिन इसका रिजन है कि आपको यहां पर ऑफ नहीं सुपर डूपर क्वालिटी मिलनेवाला है पतार बेश में चरे अप आपको क्या करना भाई हम जैसे लिख रहे हैं वैसे समझना है कुछ समझ में आयागा तो बोलिएगा कुछ समझ में आया क्या अशा और जानते हैं और का मतलब क्या होता है बोलो बाबू अरे और का मतलब क्या होता है बिस्व होता है ना तो हम क्या लिखे हैं, और नमर लिखे हैं न, अब उसके बाद करना क्या यार, कि 0 से लेके, उपक, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 19 का टेबल कम्प्लीट हो गया, अरे हुआ कि नहीं हुआ, पढ़िए पाड़ा, 19 का पाड़ा, 19 का टेबल पढ़िए, 19 से कम 19, 19 दुना, 38, 19, 57, अर जल्दी नोट करें, फोन नहीं निकालना है, मेरे क्लास में कि नम फोन एलाउट नहीं होता है, फोन हम फोड़ते भी हैं, AB, FOR YOUR KIND INFORMATION, कि पटना में सबसे ज़्यादा फोन फोड़ने का रीकॉर्ड किसके नाम है, INGYNER VK गुपता, रीकॉर्ड नमर वन जान लिज़े, आज, current affairs में note कर सकते हैं कि सबसे ज़्यादा phone फोड़ने का record किसके नाम है engineer VK गुपता कि वो लड़कों का phone नहीं फोड़ते है for your kind information कि वो लड़कों का phone नहीं फोड़ते है कहने का मतलब है कि लड़कों का भी phone फोड़ने का record किसके नाम पे engineer VK गुपता तो इसलिए फोन साइलेंट होना चाहिए एक लास में होने के पाले फूड जायेगा तो पैसा नहीं लोटाने का रिकॉड फोन फूड गया तो एक रूपिया भी एक चोवनी भी नहीं लोटाने का रिकॉड इंजिनियर भी के गुता के नाम पे Is it clear? Is it clear? Clear or not? मारता है अण इन्जेनियर भीके गुपता है। ठीक है? भात किलिए है न? मारने का ईकार पिट ने का ईकार संस्कार सिखाने कारी कॉर्ड किसके नाम पर है? दिन विखे गूदा तो दम किलिए आप सब का कोपरेशन हम को चाहिए तो इसलिए यहाँ आने का मतलब इस केंपस का मतलब पढ़ाई सिर्फ पढ़ाई पीप से पढ़ाई किलियर है ना तो एक दाम इस चीज़ को ध्यान में रखिए यह समझ गया है हम थोगा सा एक चीज़ लिख रहा है आज तो टाइम हो गया है ठीका ना चलिए ध्यान देजे आप लोग हम यह पर कुछ लिख रहे हैं बाबू आप लोग समय कम है कोसिस कीजिए समझने का क्या हम लिख रहे हैं क्या लिख रहे हैं बाबू क्या लिख रहे हैं किसका टेबल लिखने जा रहा है आपके लिए नहीं आपका बच्चा जब होगा ना तो उसको बताइएगा नौकात आपको यादे है किसको बताइएगा अपने बच्चों को ठीक है ना या भती जो को या तिस डेट जिसको सुनिए कुछ समझ में आ रहा क्या अरे कुछ समझ में आ या पताइएगा 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 तक 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 नो एकम नो नो दुना ठार ना तिरी सताइट ना चोका चतिस पेंतालिस चोगन तिरसट बहतर एक आसी नपने नोट कर लिए जल्दी से हो गया है न जी कि कैसे बेस मानकर मल्टिप्लाइ करेंगे यह चीज़ हम लोग कर लिए थे लेकिन एक बार हम हालका उसका जो है न जो और विव है उदेना चाहते है ठीक है न थोसे समझे आप लोग लिखना नहीं है लिखना नहीं है बस एक बार देख लीजे जस्ट overview देकर हम आगे बढ़ेंगे जैसे 204 इन्टो माल लिजे कि 20 यहाँ पर 7 है तो हम यही बताए थे न अभी तक इतना ही पहाई हुआ है कि प्लस 6 यह प्लस 7 है यह 4 ज्यादा है यह 7 ज्यादा है उसके बाद से धान दीजे आप लोग इस दोनों को गुड़ा करना है 4 और 7 का गुड़ा करिएगा तो कितना मिलेगा 28 प्लस 28 इसको इसको जोड़िएगा तो मिलेगा कितना जी 200 11 आई इसमें किसे गुड़ा करते हैं बेस से बेस से आई यहाँ पर दोनों संख्या 200 के करीब है तो बेस जो बेस है यहाँ पर ना बेस कितना है जी 200 है तो यानि कि यहाँ बेस से गुड़ा करते हैं तो 200 से गुड़ा करेंगे और 200 से गुड़ा करने का मतलब होता है इसका दुगुणा करना तो इसका दुगुणा करेंगे तो मिलेगा 211 का दुभूना 400 कितना जी 22 आईस पे 20 आकर यहां पे बैठेगा आईसी 20 पे 28 आकर क्या होता है जूड़ जाता है तो यानि आंसर होता है 422 और यहां पे कितना जी 28 हम यहीं समझाये थे ध्मान दीजे इसको फास्ट करना भी कर सिखाये थे हम आप लोगो एक और यामपल हम लेते हैं जैसे और लोगो कि 56 आगोड़े यहां पर यहां पर सिखाय की 46 है तो यह संझाया 50 के करीभ है तो यहां पर 10 यहां पर 10 जो है कितना है जी पीचाओंस है यह 50 से 6 ज़्यादा है यह 50 से कितना कम है बोलिये लोगं 4 कम है उसके बाद से 6-4 का कितना 24 अशा पलस माइनस क्या चीज़ माइनस 24 उसके बाद 3-3 जोड दीजे तो 46 आच्छे बोलना है 46 है कितना 52 अब 52 में किस से गुड़ा 52 में 20 से गुड़ा यहाँ पर 20 कितना है 50 50 से गुड़ा करने का मतलब होता है 2-0 पेठा कर क्या कर देना आवा करना तो कितना हो जाएगा 26 कितना हो जाएगा 26 आई से 24 पलस 24 है कि माइनस 24 तो जोड़िएगा कि गठाईएगा घठाईएगा तो यहाँ पर हम करेंगे माइनस 26 माइनस 26 करेंगे तो 25 Helena सब्सक्राइब करें लेकिन आज एक बार हम स्लोस एकदम अराम से समझाएं कि आपे से जो भी कम जोड़ होंगे एक बार समझ जाएं यहां तक डाउट नहीं नहीं किसी को चलिए अब ध्यान दीजेगा अब लोग एक चीज समझ यह पहले यहां से क्लास अभी स्टार्ट हो अप्यूद थोरा शूरा है यह उंटीप्लीकेशन सपमें है इस्क्राइग विंटिफ्ली का सबस्क्राइब को इस्क्राइब कर ना गिए सब्सक्राइब करेंगे तो हम यहां पर कुछ एक्जामपल देरें उसको देखेगा जैसे मालनों बाबो कि हमको 102 का गुड़ा लिखना नहीं है समझना एक बढ़िया से जैसे 102 का गुड़ा 102 से करना है जी अचा बेस यहां पर कितना है बोलिये लो 100 दोनों संख्या 100 के करीब तो पेस कितना है 100 है आशा ये कितना ज्यादा बोलिए दोज्यादा ये कितना ज्यादा है दोज्यादा आजाएगे है यहां वहां चाले बैट ज़िए उदर से चल जाएए टाइम पर यह 645 में हम नहीं इंप कर रहें इसका डिजन क्या है कि आप लोगों को ये बैस का टा अभी नियू बैच है तो इसलिए हम नहीं कर पा गए क्योंकि ओफिस में भीवर हो जा रहा है ठीक है ना नहीं तो 6.45 में हम एन कर जाएंगे आप लोग 6.30 से आप लोग का एंट्री है 6.30 से 6.45 में आप लोग का एंट्री है 15 मिन एंट्री का टाइम रखे हो रहे है 15 मिन आप लोग के बढ़ जाना है 6.45 में एक्जेक्ट हम इन कर जाएंगे और आने वाले टाइम में 6.45 के बाद से एंट्री एकदम क्लूज रहेगा आप आएंगे तो लोट के जाएंगे ऐसा सिस्टम रहेगा ठीक है ना क्योंकि हम चाहते हैं कि बिल्कुल डिसिप्लीन एक अच्छा इंवर्मेंट बनाना एकदम सिस्टमेटिक पढ़ाई हो ठीक है ना चले दिए तो ध्यान दीजवावू बताएए यह कितना जादा दो जादा यह कितना जादा दो जादा तो अगर हम लिखना चाह हम आपको समझाए थे कि दो अंक लिखना है जो नए है उनको आज हम समझा रहे हैं कि यहां पर हमेसाद दो अंक लिखना है कितना लिखना है दो अंक तो बताए टू इन्टू टू कितना जी जी जीरो फोर अशा यह बता यह कितना जादा दो जादा आई यह कितना जादा सब्सक्राइब कि पैसे हैं 나오gar टो कि आ vita alineum नहीं है ता बता है तो डो ही जो की जान्म कितना की थै़ यहां कि थे तो यहां कि थे डोलो कि लोग तो अरे हां कि ना अचा एक बार कितना ज्यादा दो ज्यादा आए कितना बार करना है दो बार एक बार दो ज्यादा एक बार और दो ज्यादा कितना बार दो बार तो चार ज्यादा दो बूड़े दो बड़ाबर कितना जी चार तो यहां पे चार लिखेंगे कि एक सो चार एक सो सभज पा रहे हैं तो देखें यह मुल्टिप्लिकेशन के हेल्फ से निकालना सिख रहा है इसको आई सिख रहा है ना चलिए देखिए इसा भी लोग अच्छा इसी को थ्वास एक बार हम और बेसिक में जाएंगे बाबू हम चाहते हैं कि आप मेरी यहां हैं तो मैथ मैं इतन feature होला कुधो की से हैं कैसे बəous और हास्ट करने का मतलव कितना जिरी दोजिए यही तो है जो की बोल रहा है कि यहां पर 4 नहीं हो यहां पर कितना होगा जीरो 4 होगा बात आया समझ में चलिए अब इसको हम फार्ष करते हैं ठीक है ना conceptually आप इस्टार हो चुके हैं हम आते हैं 102 का स्क्वाइर हम निकालना चाह रहा हैं ठीक है ना स्कौर्णाटल और हम जुद्यार आरा हरते तो दूश्क्वाइर आइटका इस्टार को हिग्ली शायर और फारसे lot you विर्टिन ते ना छोर्ष को महला है तीन घोली यह इक बार तीन ज्यादा एक बार झादा या और तीन जादा तीन दुना कितना जी छे छे की 106 एक सो चे आशा ओन जीरो फोर का इस्क्वाइर लिखना है चार स्क्वाइर बोलिए 16 चार दुना 8 अरे किलिया रही कि नहीं है 105 का स्क्वाइर बताईए 110 25 अरे 106 का स्क्वाइर देखकर बोलना है 16 12 12 36 अरे हा किना 107 का स्क्वाइर बोलो 114 49 जो नहीं बोलेंगे उसका सेलेक्षन नहीं होगा 116 164 109 का स्क्वाइर 118 181 इतना किलियर है कि अगर आपको लगता है कि याद है तापको याद नहीं है लेकिन एक चीज़ की करांटी है कि जिसको याद है उससे आप कम स्प्राइड में नहीं बोलेंगे भले आपको याद नहीं है लेकिन उसका एस पीर याद जो किया उसका एस पीर और आपका एस पीर में आपका एस पीर कभी भी कॉम रहेगा कि नहीं रहेगा इतना के लिए था ना नोट कीजिए अले आपका एस ऐसेुछे पीर में सकाँ पीर में याद थाद जरीोम के कहोताओ एस हो पीर हाद जसक्या grain का ए फिर हो फिर हैं फिर फे झाह हूट जो लोग भी ऑल लाइन है वो भी नोट करेंगे जल्दी जो लोग भी ऑल लाइन है नोट के जल्दी चलिए ध्यान दीजे सभी लोग हो गया इतना आगे बर जाएं चलिए अच्छा हम आप लोगों को एक डाटा दे रहे हैं हम चाहते हैं कि उसका इस्क्वाइर आप लोगों निकालना है अच्छा यह बताईए 100 से कितना ज्यादा है बोली कितना ज्यादा है 12 12 स्क्वाइर 44 के 144 144 लेकिन फूर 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 लिखेंगे कि फूर फूर कितना अंक लिखना है दो फूर फूर हाथ में कितना वान एक बार में 12 ज्यादा दो बार में 12 दुना 24 एक हासिल एक हासिल है तो कितना एक सो पचीस तो एक सो पचीस चोवालिस वह किसी को दिकत है इसमें नहीं नहीं दिकत है अच्छा आप लोगों को 113 का 113a2 आप लोगों को निकालना है निकाली और बताइए बेरी गुड बेरी गुड सब लोग निकाल लिखते भी जाईएगा अपने सुवदा के कोड़ी लिखते भी जाना है 127 बेरी गुड गुड चलिए रेखिए सबी लोग जी पीछो वाली लोग एक्टिब लेए जो भी सुनिये मेरे दर बेखना है आप में से जो लोग भी हलका फू का मैप पड़े हैं खुश सकता है कि उनको बहुत नॉर्मल चीज लग रहा होगा तो नॉर्मल छोटे चीज को भी बढ़िया से सिखना है आप कितने भी अच्छे होंगे पढ़ने में इसके बावजुद भी यहां पर बहुत कुछ सिखिएगा इस बात का 100 नहीं हम 500 परसेंट गरांटी ले रहा है कि कितना भी पढ़ने में तेज होंगे फिर भी आप हर बैच में मतलब में टॉपिक करें के स्टाट होने दी जबी तो हम सुरू से चल रहा है सिखिएगा आप कितना भी पढ़ने में अच्छे होंगे फिर भी सिखिएगा दो बात तीन बार भी मैठ पढ़ दिए होंगे इसके बावजूद भी सिखिएगा इस बात की गरांटी हम ले रहा है और जो कहीं भी वह भी जीरो से दर हीरो लेबल तक जाईएगा इस बात की भी गरांटी ले रहा है तो कोई तेज होंगे तो घमर्ण नहीं कीजिएगा कि क्या चल रहा है यह भी ज़रूरी है सब चीज ज़रूरी है आज जो कमजोड होंगे वह एक दम आराम से सिखिए हम सब को लेकर चल रह और दूना 26 216 रहे 125 और एक इतना जी 127 क्लिया था यह कि नहीं है है नजी अचा आप थ्याद दिजेगा आप लोग सब लोग थ्याद दिजेगा सुनिए एकदम एक टीप दाना है दोस्त कीज आप लोग कुश याद है कुश है स्क्वार याद है कि नहीं है पचीस तक या 529, 23 का square क्या होता है, 529, माल लिजे नहीं आदे, कोई बात नहीं है, चलिए, हम रोग सिखने जा रहे हैं, हम रोग सिखने जा रहे हैं, इस square निकालना, ठीक है ना, चलिए देखिए गाइदर, अच्छे एक बात बते हैं, हम आप लोगों को, A प्लस B के power 2 पढ़ाए थे, A प्लस B के power 3 पढ़ाए थे, A प्लस B के power 4 पढ़ाए थे, और A प्लस B के power 5 पढ़ाए थे, आरे पढ़ाए थे, A प्लस B का A square याद है क्या, बोलिए लोग क्या होता है, हाँ, तो सुनिएगा, A प्लस B का A square आपको यादे बागो, कि A प्लस B का whole इधर से इधर कालेट करना है इधर से इधर कालेट करना है सिर्फ नंबर वन स्टेप नंबर टू इस टेप नंबर फिरी यह है A और ये हैं B तुम बताई ये B Sqyre B Sqyre Tini Sqyre कितना क्लियर है आशा बताई ये To A B सुलिए To A B To A B co Duna चार चारती हैं 12 ये टू है ये A है ये क्या है भी है तूहे बी कुछ नहीं कर रहा है यह है सब कुछ है तूह डूना चार चारत्य बारा बारख का क्युद हाथ में एंसा कुझा हूं में 8 लिखें भी नहीं एक बात बताएए उधर से उधर से इधर की इधर से उधर इधर से उधर न जी तब पहले दो की पहले 4 पीछे वाले लों पहले दो की 4 तब 2a square 4 2a b 2 4 का 8 8 जुना 16 16 का हाथ में एक, चार स्क्वाइर, चार स्क्वाइर, 16, 16 एक, तो बताएं, 17 सा कितना जी, 64, अरे आरा समझ में, हम एक और एजाम पर लेंगे, हम लिख रहें, यहाँ पे बाबाब 62 का स्क्वाइर, माल लिजा हमको मन हो गया निकालने के लिए, हम चाहते हैं कि सेकंस में निकाले, तो हम स स्क्वाइर, चार, दो, चक्वाइर, बारदुना, 24 का चार, हाथ में, दो, चोड़े स्क्वाइर, 36, 36, दो कितना जी, 38, समझगा है, लोग किजिएगा जल्ली से, स्वेता कुमारी, प्रिसांत, लाड़ले आलम, सोनी, पूजा, प्रिया, सब लोग का कमेंट हमको दिखाई दे रहा है, हम बार बार बोलेंगे नाम नहीं, ठीक है ना, आप लोग अच्छे से क्लास करिए, नहीं दिख रहा है ना, प्रब्लम हो रहा है, इसको हटा दे है, अब ठीक है क्या, चलिए दिखिए गालो, ये लोजी, हो गया है क्या, हो गया है ना, चलिए गुड, हम आगे बढ़ते हैं, और हम आपको एक एक्जामपल दे रहे हैं, और आप लोग को निकालना है स्क्वाइर, इसका, बहुत्तर का स्क्वाइर बताईए, फटा फटा बताना है बागो, 22 स्क्वाइर बताईए लो सब लोग पीछे वाले लोग सब लोग निकाल लिए है इना देखिए इना देखिए लो 2A स्क्वाइर बोलिए 4 2A B 2 साथे 14 दो चौदो दुना 28 का हाथ में साथ स्क्वाइर 49 दो एक आउन के लिए रहे क्या कर लिजेगा चलिए आप लोग को बताना है 83 का स्क्वाइर निकालिए 83 स्क्वाइर बताईए 83 स्क्वाइर निकालिए कितना और 69 एक्सिलेंट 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 गुड चलिए देखिए आप लोग इदे देखेंगे सभी लोग भाई तीन स्क्वाइर कितना नौ तू एबी दो अठे बोलिए लोग दो अठे 96, 48 आर्थानिस्का आर्टानिस्का और छार है स्कोइर ठाट चार, आठ थे स्कॵाइर अरे आठ स्कॵाइर 74 और 64-4, और in सब्स्वाइर 64 vide एबी इसकाल सक्वाइर निकाल सकते हैं दो अंकों का इसकॉइर निकालना से शुके हैं हथिक ह condemnंब अदित हो धंब ठीक हैं याद रखना इन चीजों को जैसे हम बोलेंगे से करिये सेलेक्षं कोई रोग सकता है जे दिन मैंत में एक evolution गलत हो जाएगा इसimes वह दिन मेरा नाम भीके से टांच कर दा दीजेगा ठीक है पिके मों मंगल गरा हो आप देखें ना अब देखें पिके मों भी ना हाँ वही वही वाला ठीक है न चले जांदी आप लो इतार देखिए अच्छा प्रड़ी आप लो तेरह स्कौर कितना अरे बोलिये 169 अच्छा प्रड़ा स्कौर कितना 196 अच्छा 15 स्कौर याद रखना है 225 16 स्कौर बताओ बाबू 256 स्कौर बताओ 289 18 स्कौर बताओ बोलिये 326 अच्छा बताओ 19 स्कौर बोलिये लो 361 अच्छा 20 स्कौर बताओ 400 अच्छा बताओ 21 का स्कौर कितना 441 अच्छा 22 का स्कौर बोलिये 484 अभ्यान दीजिए लो हम यहां पर 23 का स्कौर लिखने जा रहे हैं सुनिए सुनिए लिखने जा रहे हैं भूल गए मालीज हम कमजोड स्टूडेंट है हम एक्जाम में हैं एक्जामिनेशन हॉल में हमको यादी नहीं रहा भीके सबाके भ याद आगया हाँ यही था बाता रहा स्वज में किलियर है ना जी चलिए अब बताए 24 का स्कौर बता सकते हैं बोलिए 500 च्रिया था भूल जाएंगे तो क्या करेंगे रोएंगे एक्जाम में रोईएगा अब भगवान को कुछ दिएगा नहीं ट्रिक भी पता है पता है न चलिए 25 का स्कौर बता देजाए नोट कर लिजए जब दिसे करिए इसमिता सुमन लोट करिए जल्दी हो गया है क्या हो गया है दोस्त चलिए रिखिए आप अच्छा हम चाहते हैं हम चाहते हैं कि ठीक है निकालना दो हम जानेंगे लगिन हम लोगों को छे से साथ मिनट में 25 कोशिन करना है प्री में तो उसके लिए इस स्पीड सुपर डूपर सुपर इस पीड होना चाहिए तब नच्छे से 8 मिनट में 25 कोशिन होगा और बिल्कुल यह पॉसिबल है फेकने वाला काम हम नहीं करते है यह ध्यान में रखिएगा कि फेकने वाला काम नहीं करते हैं जो भूर हो सकता है होगा हम करवाएंगे आपसे आप में से पर तेक बच्छा से करवाएंगे एक प्रिंगल बच्चा भी ऐसा नहीं होगा जो की आठ मिलेट में पचीस कोशी नहीं बनाएगा बस सकते की जैसे हम प्रैक्टिस कराएंगे वैसे करना है हम बोल रहे हैं कि इसको माइन में रखना है तो रखना है अग्दम चाहिए कुछ में हो जाए रात में भले आदा रंटा करम सोना है लेकिन चाहिए तो आपatsay द्रीक मेरे साथ बऻलियेगा अथ कुई समझ गया है तो सम Holmes है कि अपने सांद दुसमनी कर रहा हैं कुई तेज़不好 ओशे सब लोग यह कमजोड़ हैं और अच्छे से सब्सक्राइब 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 उनी सब्सक्राइब 3068 सब्सक्राइब 20 तक सब्सक्राइब कोई डाउप नहीं डाता है अचा बताइब 21 सब्सक्राइब 21 सब्सक्राइब 441 सब्सक्राइब 22 सब्सक्राइब 400 पे दूगो है ठीक Só 441 में चार्व पर 7 में तो 241 store 442 ये तंट ये तो याब है ठीका ना 400 पर 2 टाटा है 400 पर 442 24 beyond 300 भी prof थे में 300 भी दूगो होता है 300 24 37gr बाकि से मतलब नहीं रकना था 324 37 하는데 3413 24 सार्ट में 8は पर 8 tadi स्कॐर 4 सब्सक्राइब नोई स्कॉर एकासी का एक ठीक है ना चलिए अब घ्यान दीजे वैसे ही 500 पे भी दो डाटा होता है एक 529 और 576 तो बताए तेज स्कॉर कितना 529 आच चोविस स्कॉर 576 आए तो याद रहता है सब पर 25 का स्कॉर कितना 600 पचिस क्लियर है चलिए इसको याद र करेंगे तो हम इन स्कॉर के तुरब से चलेंगे कि बिया स्कॉर करेंगे तो यदार से चलेंगे की इसकॉर करता है यादू होता है यहां पर फिरी एसकॉर वी होता है यहाँ थीरीफ्ट होता लिक्षॉर्ट इस लिए वार्व प्षित को संगर होता ना तो हम बोनेगे आपको कि अगर बारे का किव की निकाल ला था इस निकाली जांथा इदर जाएंगे टो कि वर टो कि विख उसकें कि रहें ही थीरी ए बी स्वाय रोता या भी क्योब्स हीला था अआफ दर या किुभ Wie लोटेबर आफ पहला कलासलों होना तो हम बोलों समय आपको कि अगर का कई निकाल भाता दा इसा कालिए बी-क्यूंसरा से इथर जाएंगे हम भाक्वरन की तो हाथ में एक थीरी ए स्कौाइर बी तब थीरी ए स्कौाइर वाउन ऐट इंटू बी तब थीरी एकम थीरी तिन दूना कितना छे अच और एक बोलिये साथ आहां बोलेंगे एक यूब का मतलब वन क्यूब बराबर कितना रिए लेकिन हम क्यूब नहीं पहा रहे हैं सकते हैं और निक्रवाएंगे आपको ट्रीक है ना लेरी के लिए फिनाल छोड़ देते को टीक है जालिए हम लोगों को निकालना है 122 का स्क्राइब और 22 स्क्राइब कितना होता है אि है स्थार 750 यह हम बेरी गुर्ड इतने ताइम लगाएग से जिनदकी बरबाद हो जायगा इधना time लागाईएगा इतना pen चलाईएगा जिनके एकदम परबाद हो जागा पे नहीं चलाना इधा देखिए पेन चलाने वारे लोग इधा देखिए इधा देखिए इधा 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 बताइए सौस मेरे को सुनिए सही से हम जो बोलेंगे वहीं लकीर है mathematics का और यह मत सु आफशन नहीं आता है सुनिये सो से कितना जाता है 22 22 की स्कुयर 400 चार्सोंb 84 लिखेंगे कि 84 84 है आफ में कितना चार अरे कि लियार हाथ में कितना चार अप 22 दुना तो ढईस दुप आर्च वालीष 4-48 आर्था अर्टारीष कि एक सुर्ण तालिष एक तो आर्टालिष। ऐसों आतालिष। आया समझ में हैं सुनी अभी तो यह निकाले थे यार अप लूज़ हैना मूव बनाते हैं यहां वहां बनाते हैं अजीब वजीब टाइब से आज सब मैं स्कॉइर बराव कितना जी जरो नो और पर्एते पारे तेनंस को अगलाव कितना जी जीरो नो आप किन दूला चे जह की एकस चे वहीं तो नुला यहां थिक ज्लू नौरिये हो फिर बना रहा है सब एक सो आट इसकुर एल्जार बोलिए चाहुज़ा आर्दुना 16 की सोला तो यहां भी कर रहे हैं बाइस स्क्वाइर चार सो चोवरासी का चोवरासी हाथ हमें चार बाइस दुना 44 चाहर आर्टालिस एक्सवार्टारीस किलिंहें सुनिए एक्सट तेइस स्क्वाइब कर फास लिखना चाहते हैं त्वाइब सता पान सो उन्तीस का उन्तीस हांथ में पांश एक्सक्ति equation 151 अरे कि एक नहीं है कि लिए है है नोट कीजिए नोट कीजिए कर दो कर दो कर दो हो गया है मिटा रहा है सुनिए 1,2,1 का स्क्वाइर बता देना है 1,2,4 का स्क्वाइर बता देना है बताए 1,1,8 का बताए बाबु यह बहुँ है सकाइड टेसे घुडिए डिजभाद को अ हैसो लें सप्सक्राइड है हैं वागडु गोर्म यह मेर्याच बताइए को Mental Calculation ज़्यादा करना है ठीक है ना ठीक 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 इंटा देखिए मेरे तरफ पहले तो उदास नहीं रहना है मेरे क्लास में जो उदास लाइफ में कितना भी कर्ष्ठ हो उदास नहीं रहना है ठीक है ना उदास नहीं रहना है बाकि मैं तो हम आपको सिखा करें छोड़ेंगे ठीक है ना उदास मत रहिएगा बस ठीक है ध्यान दीजिए आप 21 स्क्वाइर बोलिए अरे बोलिए बाबो 21 स्क्वाइर कितना 400 तो 41 लिख देते हैं हाथ में कितना 4 21 दूना 42 अब 42 अच्चार 846 लिखेंगे सुनिए इतना सुलो नहीं करना हम सुलो हम इसलिए बता रहें कि हम आपको सिखा रहे हैं अब आप सिख चुके हैं अब सिख चुके हैं तो ऐसे करेंगे ठीक है ना 24 स्क्वाइर बोलिए 576 चीहत्ता फटा के दे लिखेंगे हाथ में 5 24 दूना आठालिस पांच तीरपन ता तीरपन के एसो तीरपन एसो तीरपन सुलिए 18 स्कवार 324 का अरे बोलिए 24 हाथ में 3 18 दूना अच्छा 33 49 की 139 अरे किलियर है किसो डाउट है अब सुनिए नोट कर लिए न बना लिए न सब लोग मिटा दे चलिए एक्टिव एकदम एक्टिव डाना है देखें इदर हम कुछ लिखना चाहते हैं आप बताईगा किसका स्क्वार है हम यहाँ पे एक स्क्वार लिख रहा है आपको बताना है कि किसका स्क्वार है बताईगा हम लिख रहा है यहाँ पे 116 64 64 किसका स्क्वार है रिवर्स प्रोसेश चलड़ाब किसका स्क्वार है इदना टाइम रगाईगा यह लोग देखते देखते समझ जना मज़ा गया आठ यह 178 808 208 का स्क्वार है अठीक नगी आख रहे हाँ कुछ動画 नहीं कर पाए ते कुछ नुए सोच कर गाए अग्डर मीश कर शोड़ें historically आप चोड़ेंगे नहीं नहीं है आज अ और शेनी गपशुकिन मेरे से हाब शेए यह ए हम लीख rain आप लोगो बताना है यहां पर बढ़ता है यहां होता है हासिल नहीं आता है तब दूना होता है कभी कभी हासिल आता है तो थ्वास अगरबड होता है आप लोग हम आगे बढ़ते हैं और हम यहां पर कुछ लिखने जा रहें उसका बताना है हम लिख रहे हैं 125 मेरी गूड हम यहीं चाहरेंगे 125 लिखे तो 112 अरे हां किना जी अरे कल करड़िट में तो यहीं न पढ़िएगा यह पढ़िएगा कि इसका बर्मूली का लिए यहीं तो इससी का कॉप्शन रहेगा अरे रहेगा कि नहीं है ऐससी का रहेगा बेंक का रहेगा तो दुसरा कोई नियम से निकालेगा हम किस करेंगे हम देखते देखते समय ओ तुम हमसे तेज हमको उलू बना रहे हो हम तुम भी उलू बना देंगे ऐसे हम करेंगे अरे आ तो ए लिखे थे हम लिखे थे लिखे थे नहीं बताइए क्या होगा है एक स्कॉरा चार सौ एक ताली साथ में कितना है चार एकस्ट दोना ब्याटण और चीलीस आशे सुनिये अभ सुनिये गा ध्यान से सुनिये गाचर एक बात बताई वहां हां को टानी इसको टे क Bowl स्Heезд ग्रहु आर जो की आए कि मेरे माद के लिए 213 नीख थे ।‍ अरे यह कह रहा है कि 23 नहीं यह तो कह रहा है कि 21 है अरे हां कि ना तो मेरे मन में यह आ जाका 21 का स्कुर्ण 400, 41, 441 का 4 गया होगा तो यहां पे ठीक है ना 21, 42, 44, 46 हुआ होगा तो समझ में आ गया कि इसका बर्मूल अगर कभी पूछ देगा तो हम देखकर ही बोल देंगे 21 के बोल देंगे अरे समझ पारें आप लोग न चलिए गुड़ इतना समझ गया हम आगे बढ़ते हैं अब सुनिएगा आप लो 99 into 99 हम रोपढ़े थे 20 मान कर मल्टिप्लाई करना सिखे थे आज सिखे थे बढ़ा यह कितना कम बोली यह कितना कम यह कितना कम 1-1 into minus 1 minus 1 square सुनिए minus 1 into minus 1 minus 1 square minus 1 का square होता है 0,1 क्या होता है 0,1 समझ पा रहें आशा एक बार कितना कम अच्छे कितना कम है 100 से कितना कम है एक कम तो एक बार में एक कम अरे हा कि ना एक बार में एक कम यह और एक कम ऐक कम एक कम दो कम दो कम का मतलब कितना जी यह लिए 909090 consult सो चलिए देखिए गा सभी लोग सभी लोग देखेंगे भाई भाई हम 99 गोड़े 99 लिखेंगे अरे लिखेंगे यह बताइए 100 से कितना कम माइनस एक एक कम का मतलब माइनस एक माइनस वन का स्क्वाईर बैरी गूर दो आंक लिखना है 0 1 अच्छा बताइए ये कितना कम एक बार, ये कितना कम 100 से कितना कम 1 कम, एक बार में 1 कम तो दू बार में 2 कम किसा से, 100 से 100 से 2 कम करेंगे तो बनेगा कितना जी अंठानवे अरे आया है समझ मैं सुनिए हम ये समझाने जा रहें आपको कि अन्ठानबे स्क्वाइर कैसे फास्ट निकालें तो बताना अबावुस कितना कम कितना कम? दो कम दो स्क्वाइर? चार नहीं, 0-4 एक बार में दो कम, दो बार में चार कम किसा से? तो सो से चार कम आरे बोल दीजिये, 96 किलिया रेख्या? सुनिये उदास आत्मा उदास आत्मा इदार देख्ये, पताएं कितना कम? कितना कम? तीन कम एक बार में तीन, तीन स्क्वाइर? बोलो जी जीरो, नौ जीरो, नौ अच्छा एक बात बताइए, एक बार में तीन कम दू बार में छे कम, किसा से? तो 100 से 6 कौन करेंगे तो 94 क्लियर है क्या और इतना क्लियर है तो 92 स्कॉर फर बता दीजे तो देखते हैं क्लियर भी कि नहीं है आरे 8 स्कॉर 64 एक बार मैं 16 कम तो 100 में से 16 कम 100 में से 15 कम होगा 84 ठीक है सोला कम तब 15 कम करेंगे तो 50 से एक और कम करेंगे तो 14 से क्लियर है समझ गए है नोट कीजिए जली नोट कीजिए कर देखेगी तो सब्सक्या कीजिए कि हो गया है चले देखी आप अच्छ पाद वे प्रृष लिए ऊप कैसे देखना है गौन बात वे आप यह जी रूवन देखें हम दो लगने लगा कि लगता है कि एक अपका चकर है एक का सुन रहे हैं तो हमको समस्oupe आना है हमेसा किक ज़्यादा घ्रे खो सैंदा अस उस से ज़्यादा है कि कम है काम है और कम है एक कम अन्वे का स्क्वाइर है और हाँ कि अच्छा एक बात बताईए ये जीरो चार हम देखे तो हमको ये समझ माया कि दो का चकर है किसका चकर है दो का या तो दो जादा या तो दो काम अच्छा ये सो से जादा है कि कम है कम है तो कम का चकर है तो सो में से दो गया कितना जी अन्ठानवे एक बार में दो कम था, चार कम हुआ है, यानि अन्ठानवे का बात है, यह हम देखका बोलेंगे कि अन्ठानवे है, अन्ठानवे का स्कॉर है, नहीं बोल दीजेगा, बोल सकते हैं आप लो, सुनिए, अब आप लो, हम इसको मिटा दिये हैं, ठीक है न, हम इसको मिटा दिये ह और हम कुछ लिखने जा रहा है ठीक है ना हम लिखने जा रहा है बताईएगा कुछ समझ मैं है अच्छा आओ आप बल दीजे किसका A-Square है यह संतानबे का ना तो यही तो बात है यही तो बात है कि कुछ लोग ऐसे बर्मूल निकालके कहेंगे कि पर उसे मेसल लगाएंगे सब्सक्राइब करेंगे आप देखके बुल दीजेगा कि संतानबे है अरे हां कि ना इस पी ऐसे ही लोगता है बहता है कि नहीं वरता है चलिए हम एक और ईजाम पर लेते हैं आप बोल दीजेगा बोल दीजेगा लोग हगरों हमने मत बड़र और में कि बुलीक है अर्फक्राइब और कि अव्यमलति क्वर्ण क आखे बंचान अब को पूज देगा तम देके खेंगे क। मेरे हुड़ों सुनिये यह समझ चुक है आप लो हम आगे बढ़ते हैं अब एक बात को समझेगा एक बात चोटा चीज हम बता रहे हैं उससों देखिएगा जी हम कल नाइन का मल्टिप्लिकेशन बताया थे क्या आप लोगों बताया थे ना को को मैं नियुक्त अब कर दिखें ना इनके अच्ट अच्छ की बात नहीं कर रहा है चुअ कि इन अच्छा थी जा लिख रहा है ऐक चीज आम यह लिख रहा है ठीक है ना एक चीज हम लिख रहे हैं आप बताएगा यह बताया कि आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है यह हम बताए भी है आप लोगों पाला इक लास में बता थे बता है अच्छे के मिटा दीजिए अब उसरा बता रहा है पर रहें नो नो छक्का बोलो जी चोवड़ आज आशा हम यहां पर लिख रहे हैं डबल राइन आ कर लिज़ करना है तो सुनिए आप कर यह क्या साथ नावा बोलिए अरे सात नावा कितना पिर सथ कितना नो बच गया है एक फो नो पचा है तो एक नो नो और आए समझ में अचा अब बताईए आप लोगों यह करना है टीपल नाइन में आपको नालिज आप से मल्टिप्ल करना होगा तो देखके पता चलेगा देखके पता चलेगा ना नोट कीजेगा जल्दी से जल्दी नोट करिए लोगो नोट करना है एक बताईए से मल्टिप्ल हो गया है चली देखिए है सभी लोग हम आगे बढ़ते हैं मिटा रहे हैं इसको सुनिए अच्छा वी किसका मल्टिप्लिकेशन आप देखे नौ का नौ का मल्टिप्लिकेशन सिंगल डिजिट के साथ में देखे ठीक है ना अब हम उन्रों सिखने जा रहे हैं नीनानवे का मल्टिप्लिकेशन नीनानवे का ये अच्छा नौ जब रिपीट करें अभी हम नौ का देखे मने नौ तो भी रिपीट किया था देखिए हम यहां पर हम कुछ लिखने जा रहे हैं उसको देखिए आप लोग जैसे माल लोग कि 99 में 72 से मल्टिप्लाई करना है ल आतारा समझ में तो करना के अपर लोगों को सुनिए रशाई से जब कभी भी यहां पर दूग नौ रहेगा तो यहां भी दो अंक बनाना है इधर दो अंक तो इधर भी कितना अंक दो अंक बनाना है उसके बाद यहां पर जो 72 है ना उस 72 को 170 लिख दीजएगा कितना लिख लिखेगा, एक से, गया हों दिए, उसके लाद भी है हमने में दिए, ने से, ने से एक गया, और आम वे शुक्त हों, अई से आठ गया, दो, बात आया समझ मैं, अर्या की नहीं आया, नोट कीजिए, एंखम और कर बात एंख के लिए उसके बाद नोट कीजिए, सुनुएं, इस दिखलेटहु है आप लो नंटी न्ओं 19-19 में सपोज आप लोगों करना हैं 34 सह सब्सक्राइब कर सकते हैं बताइगे क्या होगा यहां पर हम क्या लिखेंगे फिरी फिरी अरे लिखेंगे यहां 34 है तो 34 में से एक कम करके क्या लिखिएगा 33 अरे लिखिएगा अच्छा बताइए इस 9 में से 3 गया अरे बोलिए इस 9 में से यह वाला 3 गया 6 आइस 9 में से इस 9 में से यह वाला 3 कितना जी 6 तो यह मेरा अंसर हो जाएगा अरे हो जाएगा नहीं होगा क्या नोट किजिए एक वहाँ देए है थार्ड कोशिन बनाईए थार्ड कोशिन बनाईए आप लोग थार्ड कोशिन बनाईए गा आपको कैसे बोड़ें किलियर नहीं है किलियर नहीं है जी या ओनलाइन वाले लोग बोल रहा है बटाएए आंसर क्या होगा बटाएए लोग क्या बोलिया जी फोर्टी सेवेन उसके बाद आप बताएए लोग बटाएए लोग ठीक है ठीक है सब लोग का कुछ सही लग रहा कुछ गलत लग रहा चलिए रखेए देए हम जो समझा है वो नहीं समझे हम यह बोले कि भाई यह दो अंक है ना यह दो अंक है तो इसको दो यह अंक बनाईए आंक को बराबर करिए तो यहां पर तीन अंक है तो तीन अंक बनाना है तो यहां जीरो यह पाले देंगे हम ये समझाए थे हम बोलें कि मेरा लाइन जो है लकीर है जो हम बोलेंगे वो लकीर होगा कभी गलत नहीं बोलेंगे जो बोलेंगे उसी को अप्लाई कर दीजेगा एक कोशन गलत नहीं होगा ठीक है ना एक सिंगल कोशन गलत नहीं होगा बसरते कि जो हम बोल रहे हैं उसको सही से फॉलो कर आना है ठीक है ना अब बताईएगा यह बताईए आनतालिस से कम बुलिए 47 लिए इधर जिलो लिखेगा तो कोई फायदा नहीं है ठीक है ना अब सुनिए अशार, नो में से साथ गया, बोलिए, नो में से साथ गया, बोलिए लो, दो, अशार बताईए, नो में से, इस नो में से साथ गया, दो, सेकेंड वाले, नो में से चार गया, बोलिए, पांच, आई इस नो में से जी लो जाएगा, तो यहां पर कितना जी, नो, तरी, अंसर, क कोई डाउट नहीं है जी हो जाएगा हो जाएगा कर लीजेगा लोग चलिए हम एक और दे मिटा दे सुनिये इसको करना कर दीजेगा बताए बताए जल्दी बताए एक साथ समझ गया है सुनिये इधा देखिये यह कितना गो है एक गो दो गो तीन गो चार गो चार ठो नाइन है यहां पर फोर टाइमस नाइन यहां पर फिरी डिजिट है एक डिजिट अपने मन से बना लेंगे यह क्लियर हुआ दोनों को हम बराबर रखेंगे एक सो तीरपन के जवापर क्या लिखेंगे एक सो बावन घटाना है नौ में से अच्छा कभी कभी क्या होगा आपसे गल्ती होगा गल्ती कहा होगा वो सम नहींद देना ज़रू लिए आप इसे करिए हम बताया अपको कि नौ में से दू गया आपकर दीज judiciary नौ में से तीन गया ऐसा मिश्टेक होता है इसको बोला जाता है sily misthake sily mistake इसको कुष सा मिश्टेक सी मिश्टेक से बचना है ठीक है ना बताईए नो मेंसे तीन गया कि नो मेंसे तीन को ले जाना है कि नो मेंसे दो ले जाना है तो नो मेंसे दो ले जाएंगे बोलिए अरे बोलिए सेव है अगला नो मेंसे पाँच गया बोलिए चार अगला नो मेंसे एक गया आठ अगला नो मेंसे 9 में साचा यहाँ 0 है तो यहाँ 0 रख सकते हैं 9 में से 0 गया कितना बोलिए 9 अरे आया समझ मैं तो यह कर टिप्लाइ करना हम आगे बगते हैं चीजों कुछ समझते हैं चले दिखिए दा सभी लोग मिटा दें सुनिए गा एक बात समझे जी इतने दिखिए सभी लोग अच्छा एक बात बताइए एक बात बताइए यहाँ पे 25 स्क्वाइड निकालना चाह रहे है 35 स्क्वाइड निकालना चाह रहे है 45 स्क्वाइड निकालना चाह रहे है हम यहाँ पे 65 का स्क्वाइड निकालना चाह रहे है 1.5 का A² निकालना चाह रहे हैं और यहां पर 11.5 का A² निकालना चाह रहे हैं तो आठ आठ दीजेगा सभी लोग दिखेगा इधर सब लोग इस ट्रीक को जानते होंगे बहुत सारे लोग कोई बात नहीं जानते हैं तो नौलेज मेरे पास आयां तो नौलेज बढ़ेगा घटेगा नहीं पताए यह 5 A² कितना पशीज़ आठ इसमें खासियत क्या है जो भी डाटा लिखे है उसमें खासियत क्या है अंद में क्या है हाँ इंड कर रहा कितना से फाइफ से तो बताए यह 5 A² कितना जी पशीज़ आचा यहां दो है ना तब दो में हम दो में ही एक बढ़ा कर गोड़ा करेंगे तब दो में हम तीन से गोड़ा करेंगे दो में एक बढ़ा कर गोड़ा करेंगे तो दो में एक बढ़ाएंगे तो तीन दो तीन ही कितना यहाँ दो है तो दो में एक बढ़ाएंगे तो हम तीन से गोड़ा करेंगे दो तीन ही कितना छे पांच ए स्क्वाइर बुलिए पशीज आशा तीन में तीन से खुड़ा करेंगे की चार से चार से तीन चवगा बारा पाँचे स्क्वाइर बुलिए पशीज और चार से खुड़ा करेंगे की पाँचे चार पच्चे कितना बीस आशा पाँचे स्क्वाइर बुलिए पशीज छे से कि साथ से छे साथ से कितना 42 पांच स्कॉयर बुलिए 25 अशा बताईए पांच स्कॉयर कितना 25 और उसके बाद से यहां बचा कितना पांच स्कॉयर 25 दस में 10 से की 11 से तदस रूड़ 1110 रूख जाईए आप तैसे भी कर सकते थे पांच स्कॉयर 25 पांच दूना 110 अरे हा किना हमें वो नियां बताये थे ना कि 100 से ज्यादा का कि 5 स्कॉयर कितना जी पांच दूना 10 लिखेंगे 110 वो भी नियां बताये थे बताये थे ना अरे हा की ना कुछ लो सुफ थे पांच स्कॉयर 25 बोले जो बात कर रहा है आपने जीवन को बदाद कर रहा है जीवन को बदा नहीं करना है जीवन बहुत किंती आपका समय बहुत किंती है बहod Ashley पांच स्कॉयल कितना पशीस आचाए एकार में गारट सखी आचाए गुड़ा बारट सिखाय थे एकार का गुड़ा कर सिखाय थे ऐसे करते हैं बताए ये वान टू अब बीच में फिली दो कुछ हो कर बताया थे न जी तो बताए ये यहां पर क्या लिखे गाए 132 अचाए इसमें दसमलों ही है ना अचा एक बात बताईए दसमलों एक उनको बाद तो स्कॉायल करेंगे तो कितना आया समझ में क्या तो यहां पर दसमलों लगेगा नोड करिएगा अचा करिको बात दसम झालक करना तो यहां यहांगे मेरा पनला पर दसमलों दसमलों एक खालक करना दसमलों इसमलों पर द Trib perspective स्कॉणि भ्हुआ फो लंग जो गया है, चलिए देखिए आप लोग इधे देखिए अच्छे से बैठना है, ठंड लगे चाहां ना लगे बैठी अच्छे से, बोड़ी लेंग्वेज का जीवन में बहुत बढ़ा परभा होता है, ठीक है, जितना बढ़ी आप बोड़ी लेंग्वेज होगा, सफलता उत आदम दूजी रहेगा, वो ख़ड़ा भी होगा तो और ये कुन तरीका है? या ला ली खड़े अच्छे सुड़िये ऐसे होगी है? नहीं ऐसे नहीं ख़ड़ा होना चाहिए, लगना चाहिए कि हाँ ठीक ठाक है अच्छे सुनते हैं मैरे पास कोई आता है उफस में आप में से बहुत सारे लूग आते हैं तो आते हैं Gesundheits, ज़िँ आते हैं या क्या करते हैं व क्या सुगते हैं है कॉम तरीका आपस क्वादा लामके तक है łए कॉम टाका बत करने घर तो अला होना हैं अच्छे बात आपको बताएंगे तो अच्छृकरा ना ही तो नहीं को पर κι 對 revital हो यह है यह, क्सक्ण को भाए rhin 맞 ओ। हैं तो इस्ट रॉन को सुनिये हम आप लोगों कोपाहे तो स्वाइब तो इस्उस सघ्रidents आ अप नहीं समीज़ डिय साविक समझ गया है और यहिए समझ गया है सुनिये समझ गया तो एक बात बताएए, यहां पर 5 है, यहां पर 5 है, 5 25 हम यह समझा रहे थे, 5 25 आई यहां 6 है, आई यहां भी 6 है, तो 6 में 6 से नहीं, 6 में 7 से, 6 सते, 42 सब्सक्राइब कर दो आठे कितना तो आठे कितना सोला आई यहां साथ का गोड़ा साथ से नहीं एक बढ़ा कर साथ का गोड़ा आप से साता वाठे बोलिये छपपन और दिस रूल इसको बोलते हैं सें एंड टें रूल कियो इसका नाम हम रखें सें अंट टें रूल ध्यान दिजेगा यहां पर एक बात बताईए यहाँ पर 6 है यहाँ पर 6 है 6 आ 6 यह क्या है बताईए यहाँ पर 5 है 5 पर 6 है बराबर कितला जी 10 10 है तो सेम एंटेनलो 5 यहाँ आंग का गोगा इकाई अंसर करिये 5 पच्शे 25 2 यह लिखे कितला अंग दो अंगली है, दो 10 का मतलब दो अंगली है और जब को अभी भी सेम हो तो सेम का गोड़ा एक बहा कर तो 6 से नहीं, 6 का गोड़ा 7 से करके 42 लिखिये 7, 7 सेम है और 2, 8, 10 है अरे हाई की रही है? यहाँ 7 और 7 क्या है बताईए? सेम है, तो यह सेम है जी गहीं, नहीं, यह 10 है तो अप्लाइए होगा same and 10 रूल, कौन सा रूल अप्लाई होगा same and 10 रूल, और same and 10 रूल कहता है, 8 गौना कितना 16 ano, और 7 कहँगोगा 7 से के 1 बरहा कर 1 बरहा कर, तो 7 बरहा कर कितना जी, 56 अपन किलियर हो रहा है कि नहीं चलिए एक बात बताईएगा एक काम करें इतना नोट कीजिए इतना नोट कीजिए तो इससे आगे बढ़ते हैं कि अगया है कि अगया है चले देखिए गाइगा चले रहां दीजेगा जी हम कुछ एक जाम पर लिखते हैं उसको देखेंगे भाई हम यहां पर जो लिखेंगे उसको देखेंगे आप लो हम यह पर जिख रहे हैं हम यहां पर लिख रहे हैं 34 आप बुलिये अंसर नहीं बुलिएगा 34 36 से सपोज तो एक बात बटाएए ठी Schmidt Day same आरे हां कि ना 33 तो बताइए सेम एंटेन लगेगा कि नहीं लगेगा लगेगा हमेशा वैसे कर देंगे नहीं सेम एंटेन है इसलिए वैसा करेंगे तो सेम एंटेन रुक आता है चार चाका कितना चौर वीस दो आंक अरे हा किना आशा तीन का गोड़ा तीन से कि तीन का गोड़ा चार से तीन चौर का कितना बार तो यहाँ पर हो गया बार अरे किलियर एक नहीं है हम एक और इजामपल देते हैं आप कर लिजेगा लो अच्छा एक वत्तर का होगा 79 से करिए बताए फटाफट क्या होगा 71 इंटो 79 बताना है कितना होगा अच्छा एक बात बताए same 9 एक ता same and 10 है कि नहीं है same and 10 रूल है कि नहीं है तो बताए नो एक हम कितना आशा 9 कि 0 नो जीरो नो आशा एक बात बताए 7 कर होगा 7 से की 8 से तो 7 और 8 56 ठीक है ना 56 होगा कि लिए रहे क्या कोई डाउट नहीं है आगे बढ़े जाए चलिए दिखिएगा आप लो एक बात क्लेटर बनाने की लिए देना चाहते हैं मालाई जय कि हम बूले कि आप जोता है है एलेक्टॉनिस इंजिनियर है कि और आप लोगों को करना है और आप लोगों को सोचना है उन करना है अब आप लोगों को educate बनाना ना और आपको एक ऐसा केलकुलेटर का डिस्प्ले बनाना है डिस्प्ले होता है ना तो केलकुलेटर का डिस्प्ले बनाना है जिसमें बस आप लोगों को परफॉर्म कराना है वन डिजिट का मल्टिप्लिकेशन वन डिजिट के साथ वन डिजिट का मल्टिप्लिकेशन वन डिज डिस्प्लेय का जो साइज रखिएगा कितने अंकों का रखिएगा है तो हो जाएगा हम बोला तक तीन अंका भी कभी कभी जोद पर जाएगा अचा सबसे बड़ा एक और सबसे बड़ा डिजिट कौन अनो का गोड़ा नो से करेंगे तो क्या मिलेगा एक आसे तो वन डिजिट का वन डिजिट से मल्टिप्लिकेशन को परफॉर्म करने के लिए बहुत ज्यादा डिजिट की ज़रूत नहीं है डिस्प्ले का साइज अगर अगर डिस्प्ले का साइज दो अंका रहेगा तो हमेश साइज जो है दो अंकों के डिस्प्ले के भादे में सोचेंगे क्योंकि हम जानते हैं कि वान इंटू अगर उन्टू आएगा तो हम जिरू भरेंगे अगर हम लोग फोड़ आएगा तो दू चोओगा कितना अरे बोले जिरो आठ अरे हाग जैना अगर बहुत होगा ना बह लुचा में बात नहीं किया है एक अंक का एक अंक से गुडा करेंगे तो आप पुछ दिया एक्जाम में पुछता है एक अंको का गुडा एक अंको लिएगा तो मैं इसमां कितने लुक मिलेंगे बोलिए एक अंकों का गुड़ा एक अंक से करेंगे तो मैक्सिमम कितना अंक बनेंगे एक अंक दो अंक तीन चार अंक आये गुड़ा है पता नहीं तो आप मार करिएगा पता नहीं हमको करेंगे साघ्री करेंगे साथ्रेंगे फैसा करिएगा था गुड़ा कि लिए मेक्सिम्मम कितने अंकों की जगतों होगी चार अंक अब सब्सक्राइगा पाइनक इन नहीं कहि है तीनों कुम में काम चिडा सकते हम अब आः शोचन में जाकर कि और गलत पूश दिया यह गलत भलत हिए में अगोड दो है को करेंगे कि हम ऐसा जोता है हम ऐसा चार आंगे मिलेगा ऐसे अगोस नगा तो हम क्या बोले कि मैसिमुम कितना चारंग पांच अभी होगा की नहीं होगा नहीं होगा यह बात जानना है तीन अंक हो सकता है लेकिन तीन अंक हो सकता है चार अंक में इसमा होगा लें पांच अंक होगा कि नहीं होगा नहीं होगा किलियर है हेडिंग डालिए गा सेम एन हंड्रे टूल हेडिंग डालिए सेम एन हंड्रे टूल सेमेन हंड्रे रूल डालिए हेडिंग सेमेन हंड्रे रूल डालिए सेमेन हंड्रे रूल और सही से समझना है बाबो इदर देखिए आप लो हमें आप लिख रहा है 108 गुडा 192 इसका आँसर नहीं बताना है इसका आँसर नहीं बताना है और यहां पर हम लिख रहा है 108 गुडे 102 दो कोशन है आपके पास कितना कोशन है? दो कोशन है जी सबसे पहले हम इस कोशन को रेखते है एक बात बताईए बाबो यह बताईए आप लो यहाँ 10 आई यहाँ 10 सेम है आई यहाँ 8 है यहाँ 2 पताई क्या है? 10 है तो किस रूल पे जाएगा यह सेम हैं 10 रूल कहता है पीकाई का गुड़ा इकाई से एक अंक का गुड़ा एक अंक से करेंगे तो आप जोना 16 हमेशा 2 वांक बनाएँगे हमैंसा कितना को बनाएंगे ? दो वांग अशाबद है ये दस ने दस से गुडरा की एकहरा से तदस गुडरे एकहरा दस गुडरे एकहरा एकसा तो यहाँ पर हम एकसो दस लिखेंगे काल्करेजिट में यहां पॉइंट लगा के देदेगा बेंक वाले लोग जाएंगे तो गुड़ा दे देगा इसे बेंकी वाले लोगों के लिए कि 10.8 इंटू 10.2 पर जागे कोईगा इक आग दी दे दिया इतना हाड है अरे हाड होड कुछ नहीं है 10 मलों हटा दीजे अब बताइए 108 है 102 10 आइधर क्या है सेम तो 8 होड़ा कितना जी 16 अब बताइए ना यहाँ पर 10 का गुड़ा 10 से के एगारा से तो 10 गुड़ा एगारा कितना 110 110 हम लिखेंगे 10 मलों कहां बइठाइए गा एक औंग, एक औंग, कितना औंग दो औंग, आया समझ मैं तो यह सेमेंट 10 होड़ा है देखें, हम को मन किया ना कि इवी तो 8 दो 10 होड़ा है, 10 मजा गया 10, क्या होगी जी? 10 10 आएँ, 19 तो सेमें तें डों लगएगा कि नहीं लगएगा? लगएगा कि नहीं? नहीं लगएगा अशा, 10 हुआ खूआ कि नहीं हुआ लेकिन इधर दस है इधर उनाईस है तो आप लों बताईए सेम एंटेंड रूल लगेगा नहीं लगेगा ठ्यान से देखिएगा आठ पलस बानवे कितना अरे बोलिए आठ आप पलस बानवे सो अचा वान वान ये बताई क्या चीज़ सेम अरे ये है सेम आज जी लो आठ जाने भे ये दोनो करियेगा तो क्या मिलेगा क्या मिलेगा हँंडिड तो बताए सेमं पिल लगेगा कि सेम हंड्रोर Wow सेमें हंड्रोर सुनिघा यहीं तो सुनने की जरुत है एक बात बताएए यह कितना हंक है बोलेजी कितना फ़कि न लग रहा है तो 8 तumm ऑन्गों क से डिस्प papa का साइइ कितना अंग 4 न अजी हां कि ना भले दू अंक लग रहा है तो आठे तो आठ दूना कितना शोलो आठ नला बहुतर आप बहुतर एक पिवतर लेगिंग डिस्प्ले का साई चाहिए कितना जी चार गो तो यहां जिरू लगा देंगे चार अभी तक दू बना रहे थे यहां कितना अंक अजे अ वा आउनग का गोडा दू अंक से करेंगे तो बनेगा कितना अंक श्रह श्रह तो चार अंक हम बना लियें tekon 0 को बैठा के चार अंकSer को बना लिये हाट तो कुछिए आठ दूना शोलक अच्छे आठ नौ बहत्तर एक तीहत्तर लें चार्ण को बनाना था बना है कितना जी साथ सो च्छतिस चार्ण को बनाने के लिए जीरो दे दिये थे आएका गुड़ा एक बढ़ा के दू हो जाएगा ठीक है ना किलियर है इतना सुनिया आप लो सुनिये औ और आप सभी लोग एक लाइन हमिया पर लिख रहा है उसको लिखेंगे बीना सोचे समझे लिखेगा लिखेगा लिखे हुआ है अ कि मैं अ जब न बर के विखेड़ल अब लुआ है चाहिए अ है आज मां शौश को जुक्त फिर चाहिए सब्ड़निया एरर एरर पढ़ते हैं इंगलिस में ना, common errors इसको बोलते हैं, तो error खोज ना है, लहीना आज नहीं, घर से खोज के लाएंगे, लेकिन इसका meaning सावाज लेते हैं, मेरा हम एंगलिस के teacher नहीं है, ठीक ना, क्या लिखा वो बताएं, to sign like a, to sign like a, ये छोना चाहिए था, to sign like a, a star or sun, ठीक ना, याट आईए, to sign like a star, ये, a star है ते लग जाएगा, अज देख लिजेगा आप लोग, ठीक ना, to sign like a star और sun, sun और a star की तरह चमकने के लिए, क्या करना पड़ेगा, you have to burn like that one, आपको उसी के तरह जलना पड़ेगा, बात आदे समझ में, अगर आप लोगो को, क्य ठीक ना, अगर आप लोगो को, सुनिए, अगर आप लोगो को सही में, चमकना है sun की तरह, तरह sun की तरह क्या करना पड़ेगा, जलना पड़ेगा, अगर आप चाहते हैं कि 6-7 मिनिट में मैथ का प्रॉल्म सॉल्फ करें, तो उसके लिए practice करना पड़ेगा, बिराट कोली इ इसके बावजूद भी, खाने पर बहुत ध्यान रखता है, क्योंको उसको बढ़िया खेला है, अपने fitness पर ध्यान रखता है, fitness पर ध्यान रखने के लिए जरूरी है कि खाना भी, diet भी अपना बढ़िया ले, और इसलिए क्या करता है, उस हिसाब से, मतलब वो player अगर है, त बात आगर समझ में, तो वेसे ही आप लोगो भी, आप ए student है, आप ए student है और आपको जोता है, inspector बनना है, पियो बनना है, और inspector और पियो अगर बनना है, कुछ भी बढ़िया इजाम अगर क्रिप करना है तो बहुत competition है, बहुत ज्यादा competition है, लेकिन इतना भी ज्यादा नही आप एक sit नहीं ले सकते है, बात आगा समझ में, एक sit लेने के लिए, आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत अच्छे से practice करना पड़ेगा, महनत करना पड़ेगा, आपको जोता है अपने आपको जलाना पड़ेगा, अपने आपको क्या करना पड़ेगा, जलाना, आप घर और भगवान त्रख तरह से आपका टेस्ट लेंगे, बताये थे न, भगवान kya करेंगे, सुनिए, पहले आपका बैचे स्टार्ट हुआ तर ठोंड बढ़ा दिए, छोन दिए अगला दिद बारीश करवाएंगे, ठीक हना, एक दो दिन में क्या करेंगे, बारीश कि भगवान चारब जितना भी प्रावलम दीजेगा हम सारे प्रावलम को सुझाते हुए आगे बढ़ेंगे और अपने लक्ष को क्या करेंगे प्राफ करेंगे बात आया समझ मना तकल के क्लास आना है ना जी ठीक है चलिए ओक है ग्वाज रोग अडाम से निकलिएगा बाब क्या बोले यू है यू है तो यू मस्ट बर लाइक ठीक है देख लेंगे कल ठीक है ना क्या एरर है है तो भी गलत नहीं है मस्ट तो मैंने मस्ट हो गया ठीक है ना कभी भी क्लास नहीं मिस करना है ठीक है ना एक हैबिट आलिए कि क्लास कभी भी मिस नहीं करना है सबसे बढ़िया क्लास का टाइमिंग होता है इविनिंग या मौन लीग ठीक हना सामवें अपना क्लास करें दिल भढ़भाई करें अगर सामवें जाकर इस समय क्योंकि आप सब्सक्राइब यह आप अपने जरूत केहि odor निटे जाएगा ठीकर ना सेमेंटेंटेंटें डूल गते हैं कि धिशनल करेंगे थे शायतारी सेमेंसा लिए छैसे मन लोगран देजिए जैसे माल लिजे कि 82 into 88 करना हो suppose ये करना हो हम लोगों को 82 into 88 करना हो तो सबसे पहले तो rule देखना है ये उस rule पे जा पा रहा है कि नहीं तो इसको अगर आप देखिएगा गोर से तो आप देखिएगा कि ये तो same है तो भाई ये same है और ये जो two और ये जो eight है ये क्या है भाई टेन है तो ये जो है same है ये same है और ये ten है तो ये same and ten rule पे जाएगा और same and ten rule कहता है कि इकाई अंग का multiplication इकाई अंग के साथ किजिए unit digit का multiplication unit digit से किजिए और आप अगर 2 को 8 से multiply करेंगे 8 दुना कितना जी 16 और ये唐 पे दो अंक लिखेंगे कितना लिखेंगे 16 लिखेंगे उसके बाद यहाँ पर आफ है यहाँ पर कितना है आफ है आए यहाँ पर आफ है तो ये आफ और आफ बताइए same same एकर different है अरे बोलिए same एकर different है सेम है तो जब कभी भी सेम हो क्या हो जब कभी भी सेम हो तो हमेसा मल्टिप्लाई एक बढ़ा करते हैं यानि आठ का गुड़ा आठ से करेंगे कि आठ का गुड़ा नौ से आठ का गुड़ा किसे से नौ से और आठ का गुड़ा अगर नौ से करेंगे तो आठ नवा कितना जी उसको देखना है आप लोगों को ठीक है ना जैसे मालनों बाबू कि 63 में 67 कहीं आ गया मालनों कि कोई हम अर्थमेटी का प्रव्लम सॉल्फ कर रहे हैं और 63 x 67 आ गया तो आप देखते देखते आपका ध्यानेक तो ऐसे आना चाहिए कि यह सेम है अरे है कि नहीं है और थीरी आ 22 अरे हां कि ना अशा बताईए 6 में 6 से कि 7 से तो 6 में 7 से करेंगे तो कितना हो जाएगा 42 यह हम बताये था ने जी एक और पूरा हम देंगे और उसके बाद से हम आगे बढ़ेंगे ध्यान दीजे सभी लोग जैसे माल रिजे कि आप लों को मल्टिप्लाई करना है 4.2 का मल्टिप्लिकेशन सब्सक्राइब कितना से करना है तो सबसे पहले 10 मलों को भूल जाएए 10 मलों को क्या कीजे भूल जाएए आप बताईए 4 आठ 4 सेम है कि डिफ्रेंट है अशा यह बताईए 2 और 8 टेन है कि 16 एक बाद बताईए यहां पॉइंट लगा है एक उंक बाद इसमें पॉइंट लगा है कि नहीं जुआ है एक अंक बाद है तो इसमें एक अंक बाद लगेगा कि दो अंक बाद कि तीन अंक बाद तो यानि कि यहाँ पर पॉइंट लगेगा एक लिए रहे कि नहीं है नोट कीजे जल्लिसे नोट कीजे झाल झाल नोड करिये लोग, जल्दी नोड करिये लोग आगे बढ़े हैं, किसे कोई दिकत नहीं है, चलिए ध्यान दे रहे हैं, हम चाहते हैं कि गुड़ा आप लोग करें, ठीक है ना, देखेंगा इधर, इधर देखना है सभी को भाई, ठीक है न, यहाँ आप, हम बोलेंगे तब कीजेगा, ठीक है न, यहाँ दस्मलाओ को कीजे आशा बताना है ब़ू, बताईये लोग क्या होगा जी, एक बात बताईये, उस्मलोग को देखेंगे कि नहीं अभी, आभी दे खेंगे, अभी आप देखिए कि 54 x 56 है, क्या सेम एं 10 पे जा रहा है, पीछे बारे लोग सेम एं-10 पे जा रहा है, तो बताईये यहाँ पर, यहाँ पर ध्यान दीजिए पीछे वाले लोग चार में छे से गुड़ा करिए अरे बोलिए चार गुड़े छे कितना है जी 24 ठीक है ना अच्छा पांच में पांच से की छे से तो 30 हो जाएगा दसमलों कहां लगाना चाहिए दो अंक बार यानि यहाँ पर हम दसमलों लगा देंगे किलियर है ना कोई डाउट नहीं है चलिए अब देखिएगा आप लोग एक गुड़ा और हम दे रहे हैं लास्ट ठीक है ना देखिए हम यहाँ पर दे रहे हैं 3.8 इंटू 3.2 कर लिजेगा लोग बताएए 3.8 इंटू 3.2 अब बताएए क्या होगा जी आठ दूना कितना 16 अशा तीन में तीन से की चार से तीन चोगा 12 अशा एक बाद बताएए दसमलों कितना अंक बाद एक अंक बाद एक ऑद किल मिलाके कितना दो अंक अगर डेसिमल अगर decimal अगर decimal एक यहाँ पर एक प्लेस आगे है यहाँ पर एक प्लेस आगे है तो टोटल कितना हुआ दो यहाँ पर कहां लगाईएगा यानि कि यहाँ पर लगाना पड़ेगा clear है ना तो यह सब clear है चलिए यह हो गया था ठीक है ना अब हम लोग कब हम यह पढ़ाते पढ़ाते आगे बढ़े थे और आप लोगों को same in same end hundred rule same in hundred rule same in hundred rule हम सिखा रहे थे कल अरे हां कि ना same in hundred rule को थोगा सा बनिया से समझे ठीक है ना चलिए देखिएगा देखना है इधर बावू ठीक है ना इधर देखिए आप लोग से में hundred हम करवा रहे हैं आप लोगो ठीक है ना जैसे माल लीजे जैसे माल लीजे कि यहां पर one ninety six है आई इसका multiplication one not four से करना है आप लोगो ठीक है ना यह multiplication करना है तो सबसे पहले तो यह देखना है सबसे पहले यह देखना है कि कौन से रूर पे जाएगा तो हम लोग को लगा क्या चीज कि छे चार दस लगता है कि टीन रूर पे जाएगा छे चार कितना दस लेकिन यहां पर उननीस आई यहां पर आरे उननीस आई यहां पर दस तो उननाईस दस आई यहां छे चार दस तो हो गया लेकिन यह सेम हुआ कि नहीं हुआ नहीं हुआ तो सेम एंटेन पर जाएगा कि नहीं जाएगा नहीं जाएगा करेंगे ठीका ना हम दुसर लोग धेंगा ताना किवं ठाइब किया झान भीबैद इंग्त किना करेंगे ऑं यह तो इक आले हुए हुआ यहिए ग हम लोग अई तो एक प्लस एक नहीं हो रहा है क्या एक और एक क्या चीज से अच्छानवे और चार बताइए बोलिये हंड्रेड हंड्रेड ना जी रूपे जैए रूपे जायेगा सेम मेर्छन हंड्रेड रूपे ज्याएगा सेम इंहांकों को चाहता है कि thou का गूडा दो अंहों संसल के दो अंकते याने हैं तो माथ अमने के लिए ले ने अभी आड़ नहीं तो इस चार से हम गुड़ा करेंगे तो चार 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 चोविस का कितना चार हाथ में दो अब तैये चार नौवा कि आफ चारण ओवा थाथ इस आठ आठ दो और तिस और प्सका अুर्टेसर और थिस का और देस योगि चार अनक लिखना है अब खतम हो गया है चांबे का यह पर इतना पाइच है किया कर लिए हम लो क्या कर लिए हम नहीं क्या कर लिए आप डम किकर लिए बताइए दो अंखों का गुड़ा किस से कर लिए दों को से यह complete हो गया है औरadasa कितना अंक बनाचुके हैँ तुर कि You अच्छाब गुरा एक से की एक का गुडादों से एक का गुडा तो एक का गुडा गुरा किसे से दो से और एक का गुडा दोसे और दो कि लिए रहे की नहीं किसी को सुने एक काम कीजिए इसको लिखिए हम एक दोह और एक्जांपल कराते हैं ठीक है ना और प्लीज सब लोग लिखेंगे मन से पढ़िए जिन्द्री बदल जाएगा जिन्द्री आपके हाथ में है अपने जिन्द्री का आप ही निर्माता है पीछ आप लोग दिख रहा है तो दोलर चेंज करें कैसे रेडिट से नहीं लिखें ग्रीन और यह नहीं यलू नहीं मतलब इससे लिखेंगे तो हो दिखेंगा से बुलू से और ब्लैक से दिखेंगा नहीं नहीं बुलू और यह दोनों डीप कलर है इससे दिखेगा चले ठीक आप दिखेंगा आपको अशा वाइट कर देपीछे ठीक कर देते हैं कर देते हैं लिखे पहले आप लोग इतना हो गया ना चलिए दिखें अने टीजेट तो अब दिखेगा आई सब को दीखेंगे अई सब्सक्राइब शाला करने वाले ठीक ना ओनलों तो कोई ना कोई तरीका से नकड़ा करेंगे ठीक है ना हम वो सब पता है चले देखिए इतने देखिए आप लो तो हम यहां पर और एक जामपल दे रहे हैं अपलो अच्छे से समझ जिए गाथी करना जैसे हम यहां पर दे रहें बाभू यहां पर दे रहे हैं 20 तूजीरो टूजीरो थिरी दीख रहा है जी तब बोलने कब लोग कर आता हो है यह लोग कर आता है हम सुन ली जैने भोलने हो चलिए ठीक है दिख रहा है ठीक है ना तूजीरो थिरी का मल्टिप्लिकेशन करना है 297 से करिए बताई आप लोग क्या होगा करिए लो कितना है बेरी गुड़ गुड़ पीछे बैठ जाए बाबू पीछे ही बैठ यार कुरोना हो जाएगा एक बेंच में एक या दो लोको बैठना उससे ज्यादा नहीं अगल लूग लूग हुग है अब से मेंन टीन पर जा रहा है कि से मेन हंडर पे बोलिये लोग से में टीन पर कि से में हंडर पे शेमन हंडर पे बेरी गुड़ अश्व पताई यह तीन आइहाँ संतान पे जूड़िये कितना हुगा तो अब इसका गुड़ा इसके साथ करिए तीन साथे एक इसका एक अब बताइए तीन नवा असटाइस दो उन्तीस लिखने पूरा अशा कितना अंक बना है आशा दो ंंको का गोड़ा दोंको से करते है तकिंस में बना अना है कितना चारंग है कितना अब हुद के आउड इसमया पॉद्ध presenters आरें संपर अधर लीजा आऌग जयर लो सही में है चीक है करिए करिए जल्दी करिए जल्दी नहीं तो अच्छे से बैठिए आप लोग आप अच्छे से बैठिए तो आप कैसे बैठा हैं जी करिए करिए सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो कर दी आप लोग कर दो अट कि अधिक नहीं देते हैं क्या आप पूल दीजिए होगे आपका मास्क लगाई है और कभी सांस ले ली जगा बीच में मास्क लगाना ज़रूरी है कुछ हो जागा तो किस आपने प्रॉडम होगा नहीं हो रहा है मल्टिप्लिकाशन प्रॉइंट को भूल जाएए इधर फ्रेस लिखिए तो इतना इतना पॉइंट अटाक है यहां पर लिखिए इधर साइड में लिखिए बीस एगारह गूड़ है बीस नवासी अब समझी है क्या अब लगा येगा हो गया हो गया हो गया जी हो आप लोगा हो गया ना आप लोग कर लिया है तो ही लोग बैठी है आप लोग इतना टाइम लगा ही दिजेगा किस बात का सोटन लूग अपर जब इतना टाइम लगा ही दीजेगा तो किस बात का सोट ट्रिक यार किस बात का सोट ट्रिक ठीक है ना यह पॉइंट यहां लगाए है यह उपर है चलिए देखिए सब लोग देखिए ना सुनिये परिया से समझेए सबसे पहले सबसे पहले इस पॉइंट को देखिए ही नहीं अब आप यह सब नहीं देख रहे हैं नहीं दिखाई दे रहा है आए उसको इग्णोर करिए ठीक है ना बस आप टार्गेट कीजिए पॉइंट के बाद तो यह बताईए यहाँ पर 11 है और यहाँ पर 89 है दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हन्रेट हो जाएगा पीछे वाले लोग अगर 89 को अगर इस 89 को 11 के साथ एड करिएगा तो क्या हन्रेट दिखाई दे रहा है अशा यह बताई यहाँ 20 है यहाँ 20 है सेम है की नहीं है तो हम सबसे पहले हम रोग सबसे पहले 11 का मल्टिप्लिकेशन करेंगे किसके साथ 89 के साथ अरे करेंगे अशा हम मल्टिप्लिकेशन सिखाए थे 11 का क्या आप लोग को तो बताएगे ना सबसे पहले क्या लिखेंगे 9, लिखेंगे, 9, 8 को जोड़ेंगे, तो 9 plus 8 कितना, 9 plus 8 कितना, सतरह, सतरह का कितना, साथ, हात में 1, उसके बस से 8, 8 हाए, कितना, 9, हम आप लोग को बताए थे, हम आप लोग को बताए थे, 11 का गूरा, अगर 32 करेंगे, जो नए बच्चे हैं उनके लिए, एक बार हम रिकॉल करवा रहे हैं, एक बार बता रहे हैं, अब देखिए यहाँ पे, 11 से गुड़ा करने के लिए 3 और 2 को दूरी-दूरी पर लिखिए, तीन दो कितना जी, पाश, हम यह समझाये थे, कि 11 का गुड़ा अगर आपको माल लि आठ, आठ हा नो कितना, सतरा, सतरा का कितना, साथ हाथ में, अर बोलिए, एक, आए एक करिएगा, तो यहाँ आठ होगा, कि यहाँ नो हो जाएगा, यह बता चुक्ए हैं ना, तो बताए, 979, ठीक है, तो यह 11 का मल्टिप्लिकेसन हम बताये थे, अब देखिए आप लो, त जैसे यहाँ पर हम 11 देखे थे, आज जैसे यहाँ पर 89 देखे थे, इन दोनों को पहरे मल्टिप्लाई करना था, तो यहाँ पर हम बताए क्या लिखेंगे, 9, अशा, 9, 8 कितना, बोलिए, 17, 17 का, साथ, हाथ में, एक, अशा, बताए, यहाँ 8 है, ताथ हाएगा, तो कितना ह हो जाएगा, 9, इतना किलिए है, अशा, यह कितना अंक बना, लेगिन कितना अंक होता है, चार अंक, चार अंक के लिए क्या करियेगा, एक, 0, इतना समझ गरें क्या, अशा, बताएगे, औब 20 का गूड़ा, 20 से की 21 से, तो 20 गूड़े कितना, 21, अशा, बताएगे, 21, दुन अर्येकर इस मिलोटो से यहां ला जाएगा यहां पर आपका हो जाएगए 40-2,420 हो गया लेगे यहां पर ठीक डाफ देशम लोग्हें, अचेक बाद बार बताएं, यहां 1 अंक बाद 얼마나 कंपल मिला लुदिना कहर लिए, त WITHIN 4 यहां पॉइंट हम लगा देंगे तो 420 दस्मलों इतना अंसर हो जाएगा इतना ही लाए थे आप लोग चले भेरी गुर्ण कोई दिकत नहीं है आगे बढ़ जाएं इवर और चले ठीक बताइए क्या था क्या था बोलिए 20 11 अगोरे कितना था 20 और कितना जी नावासी दस्मलों का हिसा बात में करते हैं सुनिए देखिए सभी लोग देखिएगा जी कि देखिए सबसे पहले 11 और 89 दोनों मिला के 100 20 अब 20 क्या चीज़ से तो यह सेम है ठीक है ना आई यह दोनों मिला के 100 है तो कौन सा रूल लगेगा सेम एन हंडेड रूल सेम हंडेड रूल कहता है कि दो अंकों का टू डीजिट का टू डीजिट से मल्टिप्लाई करिए तो 11 का गूरा कितना से करेंगे 89 माल लिए कि नहीं रूल जानते हैं कोई कोई बात नहीं आता है तो कोई बात नहीं है एक आरो नवा नीनानवे का डो एक आरो अठे अठासी आठासी नौ आठासी में दो दे दीजिएगा तो नवे बचा कितना साथ यानि कितना यहां पर आ गया अरे किलियर है तो यहां पर हम लिखेंगे नाइन से बे नाइन अशा यह कितना अंक है तीन अंक लेकिन जब दो अंकों का गूड़ा दो अंकों से करते हैं कल भी बताए थे आज भी बता चुके हैं तोटल कितना अंक बनाते हैं चार अंक यहां कितना अंक है अभी तीन अं अशा बताईए, यहाँ पर भाई 20 है, यहाँ पर कितना है? 20 है, तो क्या 20 का, 20 का multiplication 20 से करेंगे, कि 20 का multiplication 21 से करेंगे? 21 से करेंगे, तो यहाँ साइड में हम कर लेते हैं, 20 का अगुड़ा कितना से? 21 से, 21 दुना, 420, तो यहाँ पर 420 आजाएगा, तो 420 हम लिख दिये हैं, बाबु लोग, समझे के नहीं हैं आप लोग, अशा एक बाद बते, 10 मलो था, कहां 10 मलो था? यहाँ दो अंक बाद था यहाँ पर था, यहाँ पर था, आई इस में, हाँ पता यहें, अब एक अंक बाद, यहाँ तीन अंक बाद, कुल मिलाके, तो एक, दो, तीन, चार, यहाँ पर, यहाँ दसमल Smoke लग जाएगा, किलिर हे की नहीं जी? अरे किलिर है, छिलिए दखेंगे, आप, सुनिये, क्लिए उसको देखिएगा लो, ठीक है ना, इधे देखिए मेरे तरफ, अच्छा आप लोग 50 का स्क्वाइर सबको याद है, बोलिए लो, 50 का स्क्वाइर याद है, 50 का स्क्वाइर बताई कितना होता है, पांच A स्क्वाइर, 25, आठ डबल जीरो, 25 सो, ठीक है, बात नहीं करिए, बात करना है तो यहाँ पने पढ़िए, प्लीज, यहाँ का मतलब होता है कि मैथ इदम सूपर लेवल बनाना, यहाँ का मतलब होता है कि मौफी किल्कुलेशन करना, ठीक है न, यहाँ मैथ पढ़ने क मतलब होता है कि मैथ इदम सूपर डूपर हीट करना, क्लास 75 मिनट का होता है, 75 मिनट में कोई बात नहीं करिए, प्लीज, आप सबसे रिक्वेस्ट है मैरा, आप छोटे लोग नहीं है, सब लोग ग्रिजुएट है, या परसुइंग ग्रिजुएट है, अब आप लोग को ह इसा नहीं है कि जब तक आप हमको नहीं समझेगा कि सर कितने डेडिकेटेड है इस बैच के लिए, तब तक आप बहतर नहीं कर पाएंगे, और आप जब तक मेरे लिए डेडिकेटेड नहीं रहिएगा, तब तक हम और बहतर नहीं कर पाएंगे, दोनों लोगों को क्या करन एक दुसरे के लिए डेडिकेटर रहना है प्लीज बात नहीं किजिएगा ठीक है ना चलिए देखिए आप लोग एक बात बताइए हम एसक्वाइर निकालने का तरीका इसका पर चुग रहा है दो अंकों का एसक्वाइर निकालना कल सीखे थे एसक्वाइर टूए बी बी एस कह सीखे थे ना आज हम दुसरे तरीका से सोचते हैं और शुचे रूर्म्न है एक बात बताइए यह कितना कम है फ्वाइब कितना कम है एक एक का स्क्वायर एक नहीं जीरो एक एक का स्क्वायर एक नहीं जीरो एक तो यहां पर लिखेंगे कितना जी जीरो एक अरे किलियर है अच्छा एक बात बताओ अगर यहां उन्चास नहीं होता अगर यहां पचास होता तो पचास का स्क्वायर पचीस सो पचास क्यों स्कौायर पाचीस सो लेकिन थे तो 50 नहीं है यह 49 क्वाइब पाचीस से लिए यह सफ projects क्वार्ट तीजिसर नहीं 2400 कितना को पीछेश्वाले लोग कितना कम क्वार्ट दो का स्कॉएर गोह नहीं जीडना दो चार जीडना चार आरा साज में अच्छा अगर पक्चास होतां अगर पक्चास होता तो पैशी सो लेकिन गोप तो पैशी जो नहीं नहीं दो सोकव यानि फेसं विया पर टैवार आप्टेजी कॉछरस एक बात भरदेये कितना काँ कितना कम आठ कम, आठ का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर, 16, अले मुर्ख, आठ का स्क्वायर 16 हो रहा है, आठ का स्क्वायर कितना, आठ का स्क्वायर कितना, 64, आठ का स्क्वायर 64, एक बात बताइए, अगर 50 होता तो, पचीश सो पचास हो पचीश सो आठ कम पचीश सो कम तो पचीश सो में 800 गया किक अब कुछ गटिया नहीं रहाए अधिक गटाओ यसे पचीश सो में से 8이라 पारी तौई घटा पर रहे थे ये हो जाएगा हाँ आप लोग से हमें कोशन पुछें बताईएगा बताएंगे आप लोग बताईए जल्दी सांसर बता दीजे जल्दी से कितना एक अई सो चाथ इस नहीं आरे चार कम शो असरे सुने हाँ सांत हो जाए सांत हो जाए इससां इतना देपered आप लोग क्या किये आप में से कुछ बच अश़ किए आप मैं लुकुल से इसलिकिट है कि पर पचास आप चाहर उन्से कुम 7000 held ऐसमाने अससरों अड़न है नोट कीजिए हेडिंग दाल दालीजेगा, हेडिंग दाल लीजे, हम जो लिखा रही आपस दाली, a square a square nearby、 a square nearby 50, a square near by 50, दिपक किसोर, मतुरेंद्रा, नकीम, मुकेस, नरेंद्रा, प्रसांत, राउसनकांत, स्वेता, तनमे, पुजा, प्रिया, जितने लोग भी ओनलाइन है, सब लोग अच्छे से क्लास कीजिए, आपका कमेंट हमको दिखाई दे रहा है, है, हो गया है क्या जी? हो गया है नगा है, चली दिखिएगा आपलो, अच्छा अपलो निकाल दीज़ेगा, यह वाला रूल लगा लीज़ेगा ना, कि नहीं लगा पाईएगा अभी, अभी नहीं लगा पाईएगा, कोई बत नहीं है, फिस्छ इस सुनीएगा, लास्ट ठीक ना मान लिजे कि हमको फोटी वन का स्क्वाइट निकालने का मन कर दिया नियम तो और भी जानते हैं लगिन हम चाहते हैं कि पचास वला नियम लगा है ठीक है तो देखिए कैसे करिएगा पचास बताई बाबू पचास से कितना कॉम कम कर दो आइकासी तो एकास होताइ़ सब्सक्राइब कर दो चैनल सब था पचीश सो अरे हाग ना आशा यह बता यह कितना काम है पचास से कितना काम है नो तो नो सब्सक्राइब आप ये पचीश सो में से नो सब्सक्राइब अजया थो इसे तो कर यह लिए लिए तो एसे तो कर यह लिए गाए तो एक तो अटो आठी कम आठ अरे अच्वाट ना ऑज़ाद चार इसकोर कितना सोल अच्वार्व एक आसे भी कर सकते थे लिए नो रहाच चुके आपको आजम दूसरा चीज बढ़ दूसरा चीज बता रहा है क्लियर है न कर देखते ही हा चलिए आगे बढ़ते हैं सुढिएगा बदलो इसथा करना है है को है हम कुछ लिख रहे हैं और आखको करना है कि यह किसी का स्कॉायर gardener एक इसका स्कॉरम होता है कि अगर परचीज्स से करना है तो यह सब्सक्राइब मत ऋसके कम होगा सब्सक्राइब decisions पॉबघे तो टने और इहां कि नए तो यह तो किलियर है आशा हम यहाल पचीस सो नहीं लिखे हैं हम बाइसो लिखने जा रहे हैं कितना कम है आरे आठ के से कम है हम पचीस सो नहीं लिख रहे हैं हम बाइसो टाप कर लिख रहे हैं कितना कम है तीन कम है अरे थिरी कम है तीन सो कम है माने तीन कम 47 टाइब कर लग रहा है अब तरही किसका स्कॉयर ही है अरे किसका है स्कॉयर है सेटालिस का किलियर हम लिख देंगे तो बता दीजेगा पका चलिए देख लेते हैं नहीं बताईएगा तो सबजिए आप लोगेगा आप लोग को ठीक है ना 216 बताई किसका पचीस सो से कम है कि जादा है अरे पचीस सो से कम है कि जादा है यह तो पचीस सो से कम लग रहा है लग रहा है ना तो पचीस सो से अगर कम है एक अईस सो है भई चार सो कम है तो चार कम पचास नहीं चार कम छिया लिसारी चार का स्कॉयर सोल ला किलियर है हां किना जी चलिए पूर्ग में कि रिखते हैं बताई येगा बता दी सिर्घड़Aloo रप्त देख लेते हैं कि देखले के ए मट deconst progression कालने अवनिद कर रहे हैं हम तेज से लिखे थे खेस लाइड़न सिलोगना व yönपी तय'll है लोल है कि लोल जानते हैं क्या होता है लोल है आप लोग ठीक है ना चलिए इदर देखें फिर से हाँ अब बताईएगा अब लिखेंगे बोल दीजेगा ना अरे मेरा मेरा कलम चले आपका दिमा अभी पूरा मतब थोगा सा चले तो आप हम को फिल किजिए कि हम क्या लिखन तो तुरंत आंस निकाल दीजेगा मेरे टाइप कहीं तो कोई आदमी कोशन सेट करता है बात आना समझ में तो आप जैसे पहला लाइन पढ़िए तापको अंदाज लगने लगना चाहिए कि क्या करना चाह रहा हूँ ऐसे करना चाह रहा है कर लो जो करना कर लो हम तो छोड आप आया ठेक सेंतालीस का ना चिलिए अशाँ अब बताये हैं पचीस सो नहीं लिखे बढ़ाक लिखे है पचास से क्राम की ज्याधा ज्यादा आशा ये किसका स्कॉयर है एक आउन का आठ पचास हो तो प चीस आउनः चोईन्य तो चवश्यू एक ज्याधा पचास नहीं, इह का मइन? खीयक है अब भी हो को अब उनाहाँ को बदा ये इस तुनिये इस तिरपन स्कॉर्ण है बहुत है ये ब Upper Year blue अभी काम करें अंठाउन का स्कुर्ट निकलिए अंठाउन का स्कुर्ट निकलिए अपसी राकोशन अभी उल्टा चल रहा था पहले सी रहा फिर उल्टा फिर सीधा पढ़िए बताई क्या होगा अज्यक वाइए जल्दी चाहा है कितना जीडिक चॉर सट अश्य को देख रहे हैं नहीं तकना प्यास से कितना ज्यादा है देखें पचास से कितना कोमें संजोग बढ़ियां का ज़्यादा आइगास कोई चोरू सट अचा प्चास होता तो पचास होता तो पचीसों पचास होता तो पचीसों आई यह पचास है कि पचास से आठ ज्यादा है पचास होता तो पचीसों आठ ज्यादा है तो आठ सो ज्यादा तो पचीसों प्लस आठ सो कितना अरे बोलिये यहां लिख देते हैं अरी कोई डाउट है जी नहीं नडाउट है आप लोग तिरसट का स्कॉर्ड निकाल दीजिए हम माल नेंगे कि सिख लिया है इस में थर से यह स्कॉर्ड टुए भी इसकॉर मत लगाईएगा कितना है हा बताइए हाँ अशाइए पीन सुनिये अंग शुनिये सुनियो अ ठीक है भाई लोग संत हो जाएए लो इधा देखें लोग मेरे तरफ मेरे तरफ देखें कर सो चला यज़िए बन गया तो ठीक है नहीं बना तो ओटीक है यिस हब बनिया सासे समझांगे इसारी के यह बात प्ट हम कर गाल्ति कर आप सघ कम लगाएं हुसного कई हम पर फैसे देश्वाइचे कि पर तेश्यान होना चाहिए है वहला लगाई कट प्रुक्रायब यौकी कि पध्याभाइट फेटल ठेशा लगाई है तुछ थिन पर धान रखें लेकिना ओडी एक हम पड़र है इस क्राइड नियर्वाइड फिप्टी दाइब प्टाइड पड़र कितना ज्यादा कि पेद रहा बेरा इसक्वाइर कि भुलिये इसके बाद बताईएगा आशा अगर पचास होता तो पचीस सो पचास होता तो पचीस सो कितना ज्यादा है तेरा ज्यादा मतलब क्या को टेरज़एगा चीक है तब पचीस सो एक हजार होता टो कितना होता पैंतीस सो तीन सो और जोड़ेंगे तो कितना जी और तीस सो इस अचीतों स्टीन की तरी से ओन छोटीज़ दें समझ होंगे चलिए हम आगे बढ़ेंगे अब आप लोग जो है ना एक्टिव रही है हो गया है जी चोवन इसक्वार निकाल दीजेगा निकाल लिए निकालना क्या है मुर्ख है के पेंच ला रहे हैं इसक्वार नहीं दीखाए निकालने लगा सब इतना मेंनद कर रहें फिर निकाल रहा है चलो देखे लोग इते देखे कल जब आप आगे बढ़िएगा जब हम इसक्वार उट पढ़ाएंगे अभी पढ़ा नहीं रहा है कि स्क्वार उट में कैसा कोशन आएगा ऐसा कोशन आएगा भाई कि 29 एक्स 6 क्या रहेगा 29 एक्स 6 परफेक्ट स्क्वार नंबर है परफेक्ट स्क्वार नंबर है परफेक्ट स्क्वार नंबर है परफेक्ट स्क्वार क्या है नंबर है if 2986 is a perfect square then what is the value of x 4 of Sandiya रहेगा बताइए अरे बोलिए अगर 2986 पूरबर्ग संख्या है perfect square number है तो what is the value of x, what is the value of x, तो x का मान बताइए 1, अरे 1 रहे न होगा कि यह वान होगा, तब ही तो आप जानते हैं, आप जानते हैं कि 29 से 4 जाधा यह 54 का है, तो यहां पर 16 आना चाहिए, एक पर बराबर कितना होगा? हुआ होगा तो फॉष्ट में ऐसा कॉषट आएगा तो गहीन यह क्मा से नहीं क्या इढ़ने कंगे आज अंगे पर को वहां पर पढ़ेंगे नियम कुछ जो ईनियम पर टी बाग यह भाग भी फाग जाु हुआ है माने सेलेक्शन और नहीं होना है ठीक है उसमें ठीक है ना तो उसमें कुछ भाग भी दिल लगाएगा सब इसे करके हम तब पढ़े हैं खुब बनिया से ओ माई गॉड ठीक है ना पांच पचे पशीज बच गया चार उतार दो एक्स को उतार दो शिक्स को यहां पांच यहां अब दस इसके बाद हमको चार बनाना है एक चे बनाना है क्या रखें तो चेरा रखेंगे तो चार करेंगे देखते हैं चार चुखका सोलना तो बाद काम बन जाएगा और गठाए टिक करेंगे तो सेलेक्षन होगा कि नहीं होगा यह मिथाड होगा आगे चलके हम पढ़ेंगे अभी पहाए नहीं आपको लिएसे नहीं करना है गेस कब होगा गेसा आपको प्रफिक्टली कर सकते हैं जब जब आपका सोचने का तरीका कैलकुलेट करने का तरीका एकदम स्माइब भी होना चाहिए कि खिलिए रहे की नहीं है इसको भी प्लाइब आगए चलके ठीक ना चलिए मांगे बढ़ते हैं जी आप लोग समझगाए हैं पका समझ गया है चलिए समयज गया है आप लोग कि पर्फेक्ट स्क्वाइर तो वाटिज टाफाली अव्प एक्सप्व्ड प्लस वाईब स्क्वाइर इस फौरी ज बना समझ घाए ना शाबते ही यहां पे पढ़िए बना अन्यों इस आए धर मेलू कितना बोलिए चार फॉरा कितना ही सोह किलिए की नहीं है तो ऐसा कोशन मीलेगा मेटेरील हम भी देंगे आपको तो मिलेगा ठीक ना आपका मेटेरीयल एक अलग परीके से miya जा रहा है उसमें थोगा टाइम लग रहा है हम दो चार दिन के बाद ही मेटेरियल देंगे लगिन मेटेरियल देंगे तो बहुत धंक अकॉशन्स में रहाएगा ठीक है एक बात बताईए इधर देखिए आप लोग अच्छा बताईए इलेवन का स्क्वाइर बता दीजिए बिलें व्यां टू वहन ठीक है अशा बताईए रिपल वन का स्क्वार बताना है विलिए हटी के नहीं जानते कोई बात नहीं है चले देखिए अधर अगर अगर वंगर वंगर दो बार एपीट किया तो दो हैएस्ट होगा अगर तीन बारे रिपीट करेगा तो तो तीन हा नहीं समझें कोई बात नहीं है अच्छा यह बताए कितना वन है यहां पर कितना वन है चार गों है चार गों का मतलब समझे के नहीं आप लोग समझ गया है नोट किजिएगा आप लोग इंश हो गया है क्या चलिए अब बताईएगा आप लोग सुनिए गा एकदम सांत रहना है और समझना है हम चाहते हैं कि आप लोग एक निकालिये खुद से हम चाहते हैं कि आप यह जो है इसका निकालिये निकालिये हुआ है वाल टो वन ठीक बिए जो आप इक देखें कि अलिख रहा है जिकना हम लिख रहा है आप लोगों को देखना है कि हम सही लिख रहा है कि नहीं जीशे पीछे वाले लोग नट को आई देखे इधर 1, 2, 3, 4, 5 सही लिख्या भी तक 5, 4, 3, 2, 1 सही है क्या कर बर हो गया हम तो यहीं बोले थे कि बढ़ी यह फिर से घटी यह तो नहीं तो किये थे हाँ तो सुनिये इसका जो गराप होता है ऐसे होता है 1, 2, 1 ऐसा नहीं होता है पीक पॉइंट, पीक पॉइंट, पीक पॉइंट, पीक पॉइंट, पीक पॉइंट, एक बार, दो बार, कितना बार अरे यह पीक पॉइंट, एक बार की दो बार यह पीक पॉइंट, एक बार की दो बार नहीं होना चाहिए कितना बार एक बार इसमें कितना बार, यह है कि गलत है, गलत है, तो यह सही है कि गलत है, क्या इसमें गलत है, एक हो पांच होना चाहिए था, हम दुव पांच लिखें यही गलत है, आरे है न जी, तो जो पिक पॉइंट है, वो कितना बार है, पिक पॉइंट कितना बार, एक बार, आरे किलियर ह है कि नहीं कि लिए रहा है हो गया कि लिए आगे बढ़ें चलिए दिखिए गाप लोग सुनिए गाशी से समझे जिन्द के बदलने वाला है ठीक है ना सही से समझिएगा इधर दो आएकदम नहीं बताइएगा आशे आप जानते बाईस का इसकोड़ा रट वाए थे चाश्यार सी चाश्यार सी सुनियों हम कुछ करना मने कुछ करना है उसको समझिया आप को करना क्या है कि यह को दो का इसकोड़ा निकालना है सुनिए सही से प्लीज लीज लिसन केरफुली एक दो का स्क्वाइर निकालना है, तो एक दो का स्क्वाइर बुलिए, बुलिए, चार, एक दो का स्क्वाइर, चार, अब सुनिएगा, अगर 11 होता, तो 1 to 1 होता, अरे हां किना, एक दो का स्क्ाइर होता तो 1 to 1 होता, एक 2 का स्क्वाइर, चार, मन ही मन करिएगा, चारे कम चारे, चार दुला आठ, चारे कम चारे, अरे हां किना जी, यह समझें आएक की नहीं कि आप लोगों, नहीं समझे हैं, ओ serious कोई बात नहीं है अगला मारी समझेंगें जी इंधाय अगला दिखिए अश्वा हम यहां पर लिख रहे हैं टेपल टू कि अच्छा सुनिए अगर यहां पर 111 होता तो उसका बता दीजेगा बता दीजेगा तो बताइए वान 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 का टीपल वान होता तो क्या होता बुलिए यहां पर मिलिक रहा है वान टू थीरी आ उसके बाहर टू वान यह होता ना जी पीक पॉइंट एक बार की दो बार एक बार एक बार अगर एक होता तब नहीं होता लेकिन एक है की दो है दो है तो नहीं तो जो कम जोड़ है ओलो सुने चार मन में है यहाँ पर यह चीज है चार से गोड़ा करते जाना है चार एकम चार चार दुना आठ चार तियाई बार का हाथ में एक चार दुना आठ एक चार एकम चार एक समझ में क्या कोई डाउट है एक बार नोट कीजिए हम एक बार और समझाते हैं झाल झाल हो गया चले दिखे साभी लोग कोई बात नहीं है कमजोड है में लिजे आप कमजोड है तो आप कमजोड है तो कोई बात नहीं है एक बात dephora समझते हम यह समझा रहे हैं बाबव आप लोगो के तना बढ़रीएं चीज समझा रहे हैं देखीयेगा टेपल 2 का square निकालने के लिए हम में थर समझा रहे थे हम यह समझाने का कोसिस किये आप लोगों को कि इसका मतलब है 2 into टेपल 1 का whole square हम यह समझाए क्या गलत लिखे हैं कि आप गलत नहीं न लिखे हैं अब बताईएगा is equal to 2 square 4 आई इसका मतलब बोलिए वन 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 का एस्टॉइर बुलिये, वन टू थीरी, टू वन, अच्छ एक बात बताइए, इधर से गुड़ा करते हैं कि उधर से, इधर उधर मत की जब, ऐसे पता नहीं चल रहा है, माने इधरे से गूड़ा करते हैं न, कि आप लों कोई ठीक आना नहीं है, आप लों तो चार, एकम, कितना ? चार, एकम, चार, चार दुना, आठ, चार ती हाई ऑनरा, लॉफाई, दो, चार दुना, आठ, आठ, एक, नो, चार एकम कितना, चार किलिए रहे किया ? अ रहे समझ मैं आया ? इसको valueगाए आप नोट किजेए डीटेल में हो गया था हो गया है चले देखिए चले देखिएगा आप लो है असे बात बताए तीन गोग इधर सबस्क्राइब तू है तु चायर चाहिए एक गूल ना चार का दूงला चार का छार ना कर तीने बार है ना इजरत कर एक गुछना चार का दूंढ दी हुणा उसके बाद जब टीनल का तदीन ai General उश्पी कि चारका एक गुना चारका दुगुना यूकु तिहान दूचे निए उसके निचे माद करो सब आता हमको , पुहली क्लास में समझा दिये कि सबसे ज्यादा मार्नेका डिकौर्ड इंजिनियर भी के गुट है अग्रें पुरूल अर्णे का रिकोर्ड इंजिनिर भी के गुपतिया कर नाम पर पूरा पटना में हम प्यार से बोलते हैं हम चाहते हैं कि आप से अनुस्वर संबंद रहे हैं हम प्लीज को प्रेंड किजिए इंडिस्प्रिन मत होएं, बात मत किजए, पढ़ना है तो पढ़िए, नहीं तो आपका जो है, हम बोलेंगे कि प्लीज, आप जाए करें, यहां इस केमपस का मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई, मैथ में अगर पचीस पुछेगा, तो पचीस बनेगा, तीस है, बहुत सारे टीचर है, मेरे महल को क्यों खराब कर रहा है, कई और जाकर महल खराब करेए, पहले ही से खराब है उधर, जहां पहले से खराब है, वहां जाईएगा, घुल मिल जाईएगा, पता नहीं चलेगा, लेकिन यहां तो एक आदमी आएगा, तो गरवर हो चलेए ध्यान देजे, जब यहां पूरा फूर रहता था क्लास ना, तो पिछला बेंच पर कौन क्या करता हूं, हमको सब पता चलता है, और आपको पता होना चाहिए, यह पूरा केमपस, जैसे खजानची रोड से आप इन करते हैं, तो आप केमेरे के CCTV केमरा हर जगा पर ल प पाइस, बात कर रहा है, तो बेक्तिकेघ्टों के बीच जगा जगेरा हुआ, तो पहले कौन जगडा कीया, वह भी पता चलेगा, और जो पहले जगडा कीया हुआ उसका, सबस्क्राइबieve आप पीछह पेड़ दिवाल कर तरफ कंवेड़े च्जागे तो हाँ समझ गया ना आप लो उस पेंड पर जाकर बैठीएगा तो पेंड पर चीडिया भी बैठता तो पता चलता है कि हाँ बैठा हुआ चड़िया मेरा पना हरी एक ड ही के अलावा रा महरा सेमिनरी कैमपस का ही अलग से केमरा है मेरा कैमरी मेरा है के मैंने चेहरा म सब्सक्राई तो भी आ जाएगा है उसमें समझ ना आंप लोग इसलिए बात नहीं किजे प्लीज टिंगना बहुत गला जगव पर आ चुक है अम आया चलिया पढ़िए डरना नहीं यह अ सब्सक्राइब कुछ जोडे हैं हम आप सबसे प्रॉमिस कर रहा हैं प्लीज हमको फालो किजे हम ही नहीं कर रहे हैं कि मेरा और सब चीज फालो किजे हमेने में बहुत सारा कमी होगा लेकिन मेरे बस math को follow किजे हम जैसा math पढ़ाना चाहते है उसको please follow किजे विस्वास करके पढ़िए आपका 30 में 30 नहीं आएगा 29 आजाएगा उधिर हमको बहुत दुख होगा कि क्यों 29 आगया कैसे ये question गलत हो गया ये हम capability रखते हैं और ये capability आपको देना चाहते हैं कहीं 25 question है तो हम 25 में 25 चाहते हैं कि आप सही करें अगर 26 को सही करके आईगा तो हमको खुसी नहीं मिलता है आशा 25 भी सही करिएगा लेइन 25 मिनट लगा दीज़गा तो भी खुसी नहीं मिलता है 25 question आप से 10 मिनट का अंदर बना दीज़गा तब लगेगा कि आप मेरे student है बात आरा समझ में तो ये चाहते हम और उसके लिए हम base त्यार कर रहे हैं वो base को follow कीज़े सही से चलिए देखिए सुनिये बाबू आप लो please बात नहीं करना है और फिर से सही से समझना हम क्या समझा रहे थे हम ये समझा रहे थे आप लोगों कि यहां पे अगर मन में आना चाहिए मन में फील करना है ठीक ना आपके senior आपको बोले होंगे जाईए का भीके सर के पास तो फील करवाते हैं क्या करवाते हैं तो यहां पर वन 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 होता तो उसके समय एक गूना दुगूना उसके बाद तीगूना उसके बाद चार गूना तो चार पहारा भी नहीं आता है चारे कम चारे कर दन्सकर करके लिखये चारे कम चारे कम् learnt गूना चार दूना आठ आठ एक नो अलाश में चार्यक्म चार अन्य हुआ कि नहीं हुआ डांस करते अप्लिख सकते हैं नहीं सकते हैं सहीन है अब उसके डांस मत करने लगेगा ठीक है ना इसका बताइए इसका बताई अपलों बता दीजेगा बताई कितना चार एकम कितना जी चार एकम चार दुना चार त्याई बार का हाथ में चार चोगा 16 अब एक यह अचार चोगा चार पचे हाँ नहीं यहीं तो हम चाहते हैं का प्रोक्राइब चार पच्छे बीस अच्छार त्याई चार थे पार एक तेरा का तीन हाथ में चार दुना आठेक चारेकम अरे आया समझ मैं नोट किजेगा कि कि हो गया है चले दिखेंगा अच्छा अगर हम थाटी थीरी का स्कुराइड लिखें तो लिख दिजेगा अच्छा थाटी थीरी में किसका पहारा पढ़िएगा अच्छा इपना अच्छा की थीरी थीरी में किसका पहारा पढ़िएगा आशा ये कितना बार है दो बार का वान टॉट्वा टाइक न स्कुराइड लिख सब्सक्राइड का नाई पहारा नो का तीन का स्कुराइड मैं नो कॉट युकर म नाद रք अठारइक अम नो एक न क्लिए रहे क्या अरे क्लिए रहे दोस्त सुनिए यह यह आप लोग इसका बता सकते हैं पताइए तीन स्क्वार आशा इसका पहड़ा कैसे बताइए वन टू थीरी टू आन अरे हां कि ना जी कर दीजिए कंप्रीट करिये गुड़ु भेरी गुड़ु कि कि हाँ ठीक है बहुत अच्छा कि कर उदिक मिटरा रहा है हम मिटा दिये सुनिय कर लिये था न आप लोग कर लिजिएगा सुनिये अच्छा माल ली जबू अगर हम अगर हम आपको दे दे, टुपल सेulsive स्क्वायर्, तो निकालना है। लेकिन याँ 7 स्क्वायर्, उन्चास का पहड़ा याद नहीं है। लेकिन याद होना चाहिए था। 49,N promatt BE, 4999 कितना। अरे बोलिए। देखिए 50, 50 के multiple से Complet Salon asta, तीन कम ऐसे करना चाहिए उन्चास से कम उन्चास उन्चास दुना अन्ठान बे उन्चास तियाई 147 तीने बढ़ जुर्थ पढ़ेगा नहीं छोड़ दीजिए बताइए वन टू थीरी टू वन इंटू 49 यह सही लिखे हैं क्या और यह सही लिखे हैं आई इसके घर पर किजिए नोट किजिए अब आपना इस्पिट लगाईए उन्चास से कम उन्चास उन्चास दुना अन्ठान बे उन्चास तियाई 147 और नहीं तर दो गुड़ा करना जानते हैं कि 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 आगे कि का चले इसके आगे हम करेंगे ध्यान देजे आपकर ओ स्टेश कहलेस कख़कर यहां पर हमें एक Special Rule बताने जा रहे है। को रोल बताने जा रहे है? Special Special Rule Special Person के लिए Special Rule किसके लिए Special Person जैसे किआप लोग है ठीक है نगा? तो Special Rule कोई भी Special जो होता है Special लोगों के लिए होता है यहां पर Special है 3, 6 If 3, 6 or 9 repeats अभी तक repeat कर रहा था लिपीट किया था तो वन का नियम असांद था उसके बास से दो रीपीट किया था तो दो में हम डिटील में है विना रहा थे यह चार का पाहड़ा पर रहे थे का था भी बना॥े श्यार को चाहरी यह इसकोर निकाल लेते हैं लोग तो इसके पहले वाला जो नियम था उस सब के लिए था कुछ भी रीपीट कर रहा था तो वहां पर वह नियम लग रहा था को से में अरें, का, इस नियम को समझना के लिए एक छोटासा बात समझते हैं, हम यहां पर एक चीज लिखे रहे हैं उसको दिखिएगा आप लो, सब्सक्राइब है उनियों है होन्द बोलते हैं इस होन्ग है ऑलग प्लेस होन्ड-डेट्ट यह न अच्छ यह सब्सक्राइब मतलब एक जहेंक दहाई का मतलब कि शीस सेका मतलब सो होगा सब्सक्राइब करें वर इसमें अगर हम थोड़ा सा चेंज कर दें चिहेनगें estou के जगह पर अगर हम आठ कर दें एक अंक हम बदल दिये हैं यह को घटा दिये हैं बस हम नौ के जगह पर आठ कर देंगे तब पूरा संख्या मात्र एके से कम होगा क्योंकि एकाई के अस्थान पर हम इधर उदर किये हैं बहुत कम पर भाव पड़ा कि यहां पर यहां पर यह किये थे ना अभी कितना है पैंतालीहे चेसन अबसी है और है्या जी आगर हम चार के जगह पे तीन कर दे तो पैंतालीह जार होगा की पैंतीस जार कितना हजार घट गया पाद तो कुछ है इधर एक करके कर एक को जीदाघा के किक एह जाने कुछ है फिर कुर जादा इफ्रेक्ट कि अ फिर हाँ पसुनित्र इसको Nपने आप लग लोग एक इसडी इसको क्या गोलते है असक को बोलते हैं हम लोग MSD MSD का फूर्परम होता है most significant, significant, most significant, most significant digit अरे इसका value क्या होता है? इसका full form क्या होता है? most significant digit आइसका मतलब होता है least significant, significant, least significant और बताई क्या होता है? क्या होना चाहिए? digit, सुनिए, आप लोग ना सोच रहें कि यहां कुछ पता नहीं क्या चलता है अरे यह list का मतलब? list का मतलब सबसे कम, a significance, significant का मतलब? महत्वपूर, significant हम बोलते हैं कि हम less significant है तो इसका मतलब मेरा महत्व नहीं है आपके साबने और हम बोलते हैं कि हम आपके लिए बहुत माइने रखते हैं यारी कि हम most significant person of your life बाता रसवज में, तो significance का मतलब होता है, significance या significant का मतलब होता है, महत्वपूर तो बताइए, LSD का मतलब क्या चीज, least significant digit, मनि यह कम महत्वपूर है, इसमें एक आथ हीदा उदर होगा तो बहुत जारा परभाव नहीं पड़ेगा आई यह जो है सबसे ज़्यादा most significant digit है, इस पूरा संख्या में यह सबसे ज़्यादा महत्वपूर है, इसमें अगर एक आथ बीदा उदर करेंगे ना तर सीधे देख रहे हैं, 10,000 बदल रहा है, अरे हां किना जी, इसमें सबसे, अगर आप से पूछेंगे, कि MSD बताइए most significant digit बताइए, तो answer कितना, 4, अगर आप से पुछेंगे कि less significant digit बताइए, answer कितना जी, 9, इतना समझें आप लोग, note किजिएगा, जल्दी से, note करिए, online वाले लोग भी note करते जाएगा, note करते जाएगा, online वाले लोग भी, note किजिए जल्दी टाइम होने वाला है, note किजिए जल्दी टाइम होने वाला है, हो गया है, चलिए, मिटा रहे है, मिटा दे इतना न, तो बताए, कौन सा नियम पढ़ड़े हम लोग, फिटी, सीस, और ना, अब सुनिए यह साई से, अब सुनिए, अब सुनिए, अगर हम बोले, कि लोवर बताईए, लोवर किधर है, तो इधर क्या है, अरे, बुलिए लो, लोवर, अइधर मिडिल है, अइधर क्या है, हाईयर है, लोवर किधर है, इधर, हाईयर किधर है, उधर, अरे, है ना, चेरे ठीक है, अब ध्यान दीजेगा, आप लोग, सही से सुनिए गवाई, यह जो नियम आप पढ़ रहे हैं, वो किसके लिए यह ज़ितर अरे, हाई कि लोड़ा है, अरे बोलियो लोग, अशा, और यह उच्छान, आप अशै UNEण बताने वाले है इस सहाल, लगेगा कि नहीं, नहीं लगेगा, पीन कि लिए, छे के लिए, नो के लिए, यहा पर यए तिन, लगे सावा कि नहीं, अज यह स्छान, आप नियम्सुनिए गा अच्छा सुनिए चितना अभी बाकी है यह को तीन जो अह वाके एक पुजिशन यहां यह flight लोवर साइड है कि हायर है अभी समझेते हैं लोवर है कि हायर है लोवर आये क्या है हायर ये के लिए रहे अब ध्यान से सुनिएगा हम जो बोल रहे हैं उसको ध्यान से सुनिएगा हम ये बोल रहे हैं कि लोवर पे लोवर करें हायर पे हायर करें हम बोल रहे हैं कि लोवर प और आया समझ में, चलिए ध्यान दिजेगा, कुछ लोग नहीं समझ पाए हैं, कोई बात नहीं है भाई, समझा के छोड़ेंगे, चलिए ध्यान दिजेए, एक तीन का स्कॉयर बुलिए, नौ फिर बोल दिए, नौ के जिरो नौ, सेलेक्शन लेना है तो सही से समझेए, एक त तीन का स्कॉयर कितना, जीरो नौ, आशा कितना, तीन अभी बाकी है, बोलिए, दो, तो दो पोजीशन यहां खाले, और यह समझ में आया, अब ध्यान से सुनिएगा, लोग पे, लोग करें, हाईर पे, हाईर करें, और यार समझ में, तो यह यह क्या है, हाईर है, तो लोग पे लोग करना है, तो लोग करिए, आठ, साथ नहीं, एके बाद लोग करना है, एके बाद लोग करना है, तो आठ, उसके बाद फिर आठे रहेगा, अब नहीं, लोग, एक बाद लोग करके सेम, बात हैं समझ में, अचा यह होता है, हाईर करिए, अरे हाईर समझ में, अब ह अब हम इसका लिखने जा रहे हैं और देखते हैं कि आप बोल पाई एक ने पीन का स्क्वार बोलिए आज बोलिए जी रोड़ा कितना थीन बाकी है तीन वो तीन पोजीशन तीन पोजीशन किलियर है यहां पर नोट किसे लिए आप एक दम तेजी में नोट करें लोग नोट करेंगे अब नोट करेंगे कर लिजेगा सुनिए आप लोग हमको दो से तीन मिनट और टाइम देंगे प्लीज डबल नाइन का स्क्वाइर जैसे माल लिजे निकालना है हमको छोड़िए लगोटा है यहां पर यहां पर चयर माल यह और संस्क्वाअ ऑडिटालनिग आइस गले दोन और में किलें यहां पर फाइं यहां पे चार आप लोग इसका स्कोर बताई टी पर सिसका स्कोर बताई फटाग दें बदाई जल्दी शे का स्कॉर बोल दीजे चाथिस अले हुआ जी दू चे बाकिये बुली आंसर कि यहां पर लोग करना है पांच पांच यहां पर चार चार क्लियर है नोट करिए नोट करिए जल्दी से कि अधिया कि प्लीज चलिए देखिए आप लोग ध्यान दीजेगा आप लोग आपको हम एक कोशन दे रहे हैं तो उसका अंसर बताना है बताइए इसका स्कॉर्ट अबताइए सभी लोग बताइए अंठावे जी रोवान कैसे यह नीनावे स्कॉर्ट थोड़ी है जी आपको दिखता नहीं है क्या हाँ ठीक बताइए नौवे स्कॉर्ट कितना एक आसी किलियर है अचा कितना नोबाकी है तीन तो यहां पर कितना पुजिशन तीन आई यहां पर कितना तीन लोग पर क्या करें लोग पर लोग ता लोग कर दीजें हाईयर अरे आया समझ में हो गया किलियर है तो फुरी रिपेर्स पूर रिपेर्स शोरी रिपेर्स शीश रिपी साल नाइन रिपेर्स अचा सुनिए गाब यह वो कोशन हम दे रहा है कि इतना आसान चीज हम आपको पढ़ा दिए बताए इए इतना मजा रहा है चार इसकॉ यहां पर लगेगा कि नहीं कि इसके लिए लगता है कि से नौ के लिए तहीए वुटा क्या है तो इस पर ब्रेकेट में यहां लिखली जिएता अलिखली रेक्रोत अधर अन्य immigrants के लिए कि कोशन बहुत असान देना चाहते हैं गूरा का उसके बाद छोड़ना चाहते हैं आप लोग को ठीक है ना गूरा का कोर्शन एक एकदम असान कोर्शन देना चाहते हैं और हम चाहते ही कि आप लोग बना दीजिए ठीक है जी बनाईएगा लोग मिटा देना मिटा दे बनाईएगा कि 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 वाट इस गुड़ा करना है क्या होगा बताई लोग सभी लोग से मेरा कोशन है अब कोड़ा का एक बेसी कोशन आप से पूछे हैं कि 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 नई पाले परड़ा है सुनिए कोई बात नहीं है एंप लोग से बढ़ियां से शिखिये बस सुनिए हम दो तरीका से बताते हैं कोशन यह है कोशन आएगा यह, एक्जाम में जाएगा तो, बोलेगा कि x x x multiply by x, then value, the result obtained is 8 x x 1, then what is the value of x, x का मान क्या होगा, यह कोशन आएगा, ठीक है ना, हिंदी में दे देगा बढ़िया से, कि यदि x x x का गुड़ा x से किया जाता है तो, 8 x x 1 प्राप्थ होता है, तो x का value क्या होगा, यह कोशन आजाएगा, ठीक है ना, तो simple भाहि, आपको यहाँ पर 1 लाना है, दो चीज मल्टिप्लाई ही, दोनों सेम चीज मल्टिप्लाई करके 1 लाना है, तो एक चांस बनता है कि 1 into 1 बराबर क्या चीज, 1, अगर 1 1 ले लेंगे तो यहाँ पर, चुकि 1 1 ले लेंगे तो यहाँ भी 1 लेना पड़ेगा, अरे हाँ किला जी, तभी तो यह सब बराबर ह यह सब बराबर है, तो जब यहाँ 1 1 लिये थे 1, तो आप पताइए, 111 गुड़े 1 करेंगे, तो कितना मिलेगा, 111, तो क्या यह 8 x x 1 मिल पाएगा, अरे मिलेगा कि नहीं, नहीं मिलेगा, तो जो हम सोच रहे थे, कि 1 आने के लिए 1 into 1 होना चाहिए, उस सही है कि गलत है, रहा कि ना, फिर मेरे मन में आया, कि अगर यहाँ पे 2 होता, तो 2 गुड़े 2 करेंगे, तो 4 आ जाएगा, 3 तिरी के 9 आ जाएगा, 4 गुड़े 4, 16 आ जाएगा, 5 पचे 25 सा जाएगा, 6 छका 36 सा जाएगा, 7 सते 49, एक है, 8 अठाटारी, 64 का 4, 99, 81, तो एकस का वैलू कितना, 9 अगर अब डाउट होगा, तो यहाँ साइड में अगर लेंगे, 9, 9, इंटू 9, अरे करेंगे जी, 9, 81 का, 9, 81, 88, बोलिए, क्या कितना, 9, 9, 81, 88, 89, तो आप लो बताएगे, x, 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 यहाँ पर 8 और यहाँ पर 1 आ गया, यहाँ पर 8 आ गया, यहाँ पर 1 आ गया, और एकस सब एकस के जगाँ पर कितना है, जी, 9, 9, 9, 9, तो what is the value of x, आंसर कितना हो जाएगा, नहों हो जाएगा, समझे कि नहीं आप लोड, नोट कीजिएगा जल्दी से, जल्दी नोट कर लीजिए, हो गया है क्या, जिए, बिढ़ाँ एक,bot gaming करेम दूट सुथा हो, रेक सबस्क्राइस आप लोग, जी, धियान दीज्ञे सभी लोग, अचा एक चीज हम बतायते हैं। सबस्कforward भूहिए तो जी एक तो थ्यान दीज्यां दिजियेगा हम कि युद्ध नाइन में अगर सेबिन से गुड़ा करेंगे तो साथ गुड़े नो साथ नावा कीतना साइड ने मिलेगा अब बीच वाला साथ नवा तिरसट अधूगो क्या जी जी नहीं बताय थे अशा पताइएगा इसका गुड़ा बताहिए आप खुलो, यह बता है थे हम, बताएगे क्या होगा, अरे आठ नवा कितना है जी, बहुतर, गातर मा, आठ नवा, बहुतर, कितना भचा है, तो बीच में कितना, ये समझे थे, याद आ रहा है, चीक है, तो याद आ रहा है, तो उधर देखे, ये दे देखे बएई, अच्छ एक तो नो , नो , नौ , होता यहां नो होता तौ न। नंवजी से नंवजी जाएका नउजी से नौइलिक घ्लीजाव चाही insights नई कि और 2 सो नउजी के ने आ अञा कि आप लोग और 9 डाव़ाइव चैसे थो तो कोई डाउट नहीं है ठीक है ना चले हम यहीं पर क्लास को क्लोज करते हैं ठीक है ना कल आ फ़लोग क्लास में जो लाश्ण में हम पर है थे कर तर तुसको रिकॉल करके आगए बढ़ते हैं तो सबसे लाश्ण में हम यह समझायते हैं आप लोग को कि अगर 3, 6, 9 ये तीनों में से कोई भी repeat करने लगे तीनों में से कोई भी repeat करने लगे तो उसको हम लोग ठीक है ना बहुत आसानी से उसका square निकाल सकते है जैसे कि जैसे यहां पे 3 है तो जैसे माल लिजे कि हम double 3 का square निकाले अगर 33 का a square कहीं भी निकालना हो तो हम बताया थे कि सबसे पहले एक 3 को पकड़िए और एक 3 का a square 0 9 होता है तो 0 9 लिख लिजे उसके बाद एक 3 का a square हो गया है जो हो गया उसको छोड़ दीजे उसके बाद से कितना 3 बचा है एक 3 एक 3 बचने का मतलब है एक position यहां खाली एक position यहां खाली कल हम आपको समझाये थे कि इधर LSD होता है और इधर MSD होता है LSD का मतलब lower significant या least significant digit either क्या है most significant digit हम यह समझाये थे कि lower पे lower करें और higher पे क्या करें higher करें तो यह बताइए lower पे lower करें तो 9 से lower कितना नौ से lower कितना जी 8 और आप बताइए यहां higher करिये तो कितना हुआ यह समझाये थे बहुत easy trick है ध्यान दीजे आप लोग अगर मालों बाभू कि यह triple three का a square आपको निकालना हो सपोज तो टीपल three में यह को तीन पकड़िया पाले तो एक ठोट तीन का a square लिखेंगे तो 09 आएगा उसके बाद से कितना three अभी भी बाकी है दो तो यहां पर कितना position दो और आप लोग बताइए यहां पर कितना position दो यह lower है तो lower करें और higher है तो क्या करें higher करें यह चीज़ समझाये थे उसके बाद देखिए माल लीज़े की करके डेट में कोई एजाम देने गए और माल लीज़े की कोशन पुछ दिया पुछ रहा है समझ सुचिए कि important नहीं है सब चीज कि इंप्रोटेंट है का जाएंगा आप नहीं जानते हैं बस यह समझीए कि हर कोशन जो है दो मांक्स का होता है हर कोश हर कोशन का मांस क्या है इक वाल अब किसी भी कोशन को किसी भी कोशन को जो ऑना यह नहीं सोचना है कि बैसी का है तो इसको हम कम important देंगे अरे बेसिक अगर a square root बनाके या a square बनाके अगर आपको दो marks मिल जाता है तो हम कैसे बोलेंगे कि टिग्रोमेट्री से basic खरब है और एक हम CGL की बात छोड़ दे तो बाकि जितना एक्जाम है सारे एक्जाम में हम दू चेप्टर परहाएंगे बस आपको बेसिक पलस नंबर सिस्टम हम परहाएंगे आप बेसिक और नंबर सिस्टम से केवल जो तहां 10 कोशन रहेगा ओभी 10 कोशन हम बोड़ाया ना 25 कोशन में 10 कोशन दे देता है इसलिए यह दोनों चेप्टर काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है इसको एकदम थ्वास अभी ना आप लाइटली मत लीजिए ठीक है ना तो चलिए एक नौ एक नौ का स्कॉयर लिखना हम लोगों को थ्वासा ध्यान दीजेगा सभी लोग नौ नौ का स्कॉयर बताईए आपलगों क्या होगा एक नौ का स्कॉयर कितना एक असी, नौ एस्कुार्इड, एकासी, 81, अच्छा, एक बात बाते, कितना नौ बाकी है, 4, यहाँ पर कितना प्लेस, 4 प्लेस, अच्छा, यहाँ प्लेस, अरे होगा ना, अब बताएए, यह लोवर है कि हाईर है, तो लोवर पर क्या करें, लोवर, तो लोवर करिये, नौ, और क्या चीज़, नौ, किलिए है कि नहीं है, किसे को डाउट नहीं नहीं, चली हम आगे बढ़ते हैं, और एक चीज़ को समझेगा बरियासे आप लोग, एक चीज़ समझेगा, हम यहाँ पर कुछ हेडिंग डालने जा रहा है, उस हेडिंग को सही से, पहले समझेग याँ ही याँ पर हेडिंग डाल रहा है, a square ending with, ending with, अशा, a square ending with 5 बताये थे हैं आप लोगो, अंत में 5 तो बताये थे ना जी, a square ending with 5 तो बता चुके हैं, अशा, आज हम बताने जा रहा है, a square ending with 1, a square ending with क्या चीज़ 1, जब अंत में 1 हो, तो कैसे आज तक जो हम ट्रिक सीखे थे, उसके अलावा किसी ट्रिक से जल्दी कैसे हम निकाले, जो ट्रिक सीखे वो सब तो काम आए गाई, ठीक है ना, जैसे हम एक जामपल काफी easy ले रहे हैं, जैसे माल लिजे कि हमको 21 का square लेना है बाबू, किसका square लेना है, 21 का, अच्छ इसका base कितना है, बोलिए, 20 का square, 400, अच्छा, 20 से यह कितना ज्यादा, हाँ, 20 से एक ज्यादा तो ऐसे सुचे, 20 का square, 400, अब 20 अप पलस 21, जो है वो, 20 पलस 21, 20 पलस 21 कितना, 41, तो यानि यह हो गया, 441, नहीं समझे तो कोई बात नहीं है, हम फिर से समझाते हैं, इसको मिटा देते हैं, फिर से देखिए, आप लोग सुनिये सही से, 21 का square, 20 के करीब है, 20 का square, 20 का square, 20 का square, मन में रखेंगे कितना, 400, अब उसके बात से 20, आप पलस 21, जोड़ेंगे तो कितना जी, 41, तो 400, 400, 41 आगया, तो हम बोलेंगे कितना जी, 441, नहीं समझे, नहीं समझे, अचा, नहीं समझे तो, 31 square को हम निकालते हैं, आप सुनिये का सही से, अचा, किसके करीब है, बोलिए बाब लो, 30 square, 900, तो भाई, 30 square, 900, अब 30 में क्या जोड़िये, 31, तो 30 पलस 31, बराब क्या चीज़, 61, तो बताईए, 900, 61, अरे 900 कितना जी, 61, नहीं समझे, समझ गया हैं, अचा, अबर समझ गया हैं, तो आप लो, 41 square बता दीजेगा, बताईए, 1600, 1681, अरे हाँ जी, 1681, अच्छा बताईए, 40 के करीब, 40 के square, 1600, 40 के square, 1600, अच्छा बलस 41, 81, क्लियर है, तो बताईए, कितना लिख देए, 1681, इतना समझे में आप लोगों, ना, अच्छा, समझे में आ गया है, तो एक बात बताईए, आप ट्रिक बहुत बढ़ियां से सीखे, बहुत जल्दी सीख लिए है, आगर सीख लिए हैं, तो फटाक दीश ट्रिक पे, 42 के square बताईए, जल्दी बताईए, 20 का square बताईए, आच्छा, एक बात बताईए, सुनिए, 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 आप बताईए, आप कोई सा ट्रिक सीख लिए है, A square ending with, आच्छा, आप लोग को हम बोल दिये कि 42 का square बताईए, ता आप तुरंद केलकुलेट करके आंसरों बता दिये, आरे यार, A square ending with, क्या सीखे, A square ending with, 1, ये A square ending with 1 है कि 2 है, तो इस पर ट्रिक लगे गा कि नहीं, तक कैसे आप answer बोल रहा है, यहीं गल्ती तो आप करते ह है, आरे आया समझ में, ठीक है, एक आवन का बताईए, एक आवन का A square, बताईए लोग, आशा, कॉल वहला ट्रिक मत लगा दीजेगा, यह वहला ट्रिक मत लगा दीजेगा, कि 50 होता है, तो तो पचीस सो, एक ज्यादा है, तो एक सो ज्यादा है, च्विस सो ये कांसरों हैं, एक आवन किसके करीब पचास का ISquare, पचैसकोय, पचीससो, पचीससो अचांच परसके कावन एक सीससो अचांच पचीससो, एक आवन एक सो एक साथ, टापाची शो एक कुल मिला के, छब इस है, किलिया है क्या, नोट करिये, नोट करिए लोग जल्दी जल्दी लिखिए लोग जितने लोग भी ओल्लाइन है अच्छे से पढ़िए तैनमाय सिकंदर स्वेता प्रसांत नरेंद्र किसोर पूजा प्रिया एंस आन बहुत सरे लोग हैं कि अब दो कि अब कि अब कि अब हो गया क्या चलिए अब देखिएगा अप्रोब चलिए देखिए तो इधर मेरे तरफ अच्छा एक दो एजांपले बना लीजेगा क्या बनाई एक लोग पीछे वाले लोग बना लीजेगा चलिए देखिए आप लोगो एक सट का स्कॉयर बताना है दोस्त कितना अनि 202 खों मुट शेय। अतनी वहर खेय साट क्रेकर इसकॉयर ख़टी सूर असाइट पालस एक सटű एक सटारी चाइट फैना ख़टी स्थट का दुग्यूना प्लस वार्द या थो सुन्य प्लीज लिस लिसर्ट या थो साथ पर्लस एक्सक्ट्राइन या तो साथ रुड़ मॉड्य प्लश दॉटियों 700 भुखा extra tour a time lagain Twa साथ्टोमा एक्सटिस प्लस टो eliminate कितना रिएक्सी कहितना this or it's a Чितना 3600, 121, जोड़ियेगा तो कितना हो जाएगा, 3700, बोलिए 21, बाई समझ गया है, चलिए, आचा हेडिंग डालिएगा आप लोग, स्क्वाइर इंडिंग वीथ नाइन, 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 देखना है आप लोगों को, चले देखिए आप से भी लोग, देखेंगे इधर भाई, हम एक छोटा सा एजामपल से यहां भी चलेंगे, ठीक है ना, हम चाहते हैं कि आप हर तरह से समझे चीजों को, ठीक है ना, अब देखिए फाइदा क्या होगा, जो अभी जो आप ट्रिक सीखे, उसका फाइदा क्या होगा, फ्रस समझे चीजों का फाइदा क्या होगा, ठीक है ना, उसका फाइदा क्या होगा, देखिएगा आप लोग, जैसे माल लिजाएगा हम यहां पर 961 लिखेंगे तो कुछ फील होने लगेगा, अरे इसी को तो बोलते हैं फील मेथड, फील हो रहा है कि नहीं हो रहा क्या हो रहा है, बताइए, लाश्ट में वन है, अरे वन है जी, आश्या कीस का 900 मतलब तीस, 900 मतलब तीस, देखिए, सारा के सारा चीज, जो हम बोलते हैं ना, कि 6-7 मिनिट में 25 कोश्चन बनना एकदम पुस्बल है, कुछ लोगों को लग रहा हुआ कि नहीं बनेगा, बने यह किसका है, बताइए, एक तीस, रिवर्स सोचेंगे तो भाई सोचेंगे कि 30 प्लस 31, 60 हो यह रहा है, यानि एक तीस का तो पक्का है, अरे यह फिल कर पा रहे हैं, पेछे वाले लोग फिल कर पा रहे हैं, अश्या चलिए, हम यहाँ पर लिख रहे हैं, आप बताईएगा कि किसका स्क्वाइर है, बता सकते हैं ना, देखे, आप यह इस चीज को बहुत छोटा भी मान रहा है, सोचने के वासर जो है, यह छोटा-छोटा चीज बता रहे हैं, कल तो यही कोशन पुछने वाला है, जब आप बर्गमुल पढ़िएगा ते कोशन ऐसा आएगा, कि ती तीन अंकों की वा बड़ी से बड़ी संख्या निकालें, जो पर्फेक्ट स्क्वाइर हो, कल जब आप स्क्वाइर में जाईएगा, पर्फेक्ट स्क्वाइर पढ़िएगा, ते कोशन आएगा, कि फाइंड आउट दा लार्जेस्ट नमबर, फाइंड आउट थिरी डिजि का सबसे बड़ी संख्या 999 होती है, अरे हाँ किना जी, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, 99 होती है, फिरी डिजिट का सबसे बड़ी संख्या क्या होती है, 999, हाला कि ये तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या है, लेकिन इसके साथ एक प्रोब्लम है, ये स्क्वाइर में तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या 999 सबसे उपर आता है लेकिन यह पर फेक्ट एसक्वाइब नहीं है इसके नीचे आईएगा तो यह तीन अंकों की सबसे सबसे बड़ी संख्या में दुसरे पोजीशन परफेक्ट स्क्वाइड नहीं है इसके नीचे जाते जाएंगे जाते जाएंगेchos 960 है ये तीन अंकों की सबसे बड़ी शंख्या है ये तीन अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या है जो परफेक्ट स्क्वाइर भी है और यहां रहा समझ में यह नहीं आ रहा है अच्छा यह क्या है बताइए बोलिए तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या आई यह क्या है तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो पर्फेक्ट स्क्वाइर है यह तीन अंकों की बड़ी संख्या नहीं है तीन अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या फिर डिजिट की वह सबसे बड़ी संख्या विचिजे पर्फेक्ट स्क्वाइर जो क्या है पर्फेक्ट स्क्वाइर तो आप देखिए, यह कोशन पूछ देगा, बुलेगा कि तीन अंको की, निम्रे लिखीत में से तीन अंको की, वह कौन तीन अंको की बड़ी से बड़ी संख्या कौन है, इस टाइप से, लेंगोईज इरोदर हो गया थोर सा, मैनेज करिएगा, तो देखिएगा, तो कोई बन इसे, आज हम बना देएगे, तीन अंको की संख्या, सर बताय थे भाग भी दी, भाग का मतलब भाग जाओ, सेलक्शन नहीं होगा, ठीक है ना, तीन तीरी के नो, हम छोड़ेंगे नहीं, बनाइए देंगे, ठीक है 99 आ गया, कितना बर में जाएगा, एक कम, दो कम, दो बार छिएरी में नहीं जाएगा, एक बन सबस्क्राइब हो 1 तो एक सर्थ यहाँ पालीख लिखे गाइगा, यहां पालीख गे गाथ, यहां पालीख लिगा ओल्धां जादा है, तो बोलेका, बोलेका नो सो नीन आनुप्यक के पालाग दिए लेकिन EMENTE में लिख गॉणन इन हो सब्सक्राइब को जवाब पढ़िएगा सुनिए अब वहीं जो लड़का फ्वासा स्माटली पढ़ाई किया होगा वह हर बातों को देखते हुए चल रहा है आगे क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकता है वह देखते हुए चल रहा है तो उसको पता है कि यह कोशन आने वाला है कि तीन अंकों की वह बड़ी सबड़ी संख्या क्या है जो परफेक्ट स्क्राइब है तो देखते देखते समझ जाएक है कि 999 के करीब है ठीक ना 31 से यह 31 का स्क्राइर है आँ उसके नीचे आएंगे तो 30 का स्क्राइब में 900 मिलेगा सबसे बड़ी संख्या पर्फेक्ट इसको बनाई एक अब देखते देखते मार दीजेगा मार देंगे कोई कोई कि बनाई एक कोई कि मारिये नहीं बनाई यह तब क्या किजेगा इकजाम में जाएगे मार नहीं तो बनाई देंगे दिविजन मेथद परेंगे इंगलुस वाले लोग डिवीजन मेथड परेंगे तो डिविजन मेथड हम सिखा देंगे तो मेथड भी आप सिख जाएगा बाकी ऑबजेक्टिव पॉइंट और भी से भी आगे बढ़ना है इ स्क्रिप्रिव पॉइंट और भूर से भी आगे बढ़ना है अधी किलिए रहे है चलिए ध्यान दीजे एक यह कोश्चिन थोड़ी पुछेगा यह भी पुछेगा सुनिए तीन अंको की पीछे वाले लोग तीन अंको की बड़ी से बड़ी संख्या में से क्या घटाया जाए परफेक्ट इसक्वाइड नंबर प्राफ्थ हो जाए तो जो भाग बिली से बनाएगा पूरा महनथ करेगा गए आज हम गर्दा उड़ा देंगे उसी का गर्दा उड़ा भाई वो क्या उड़ा आएगा उड़ा नहीं रहा उड़ा उसका गर्दा ठीक है ना उसके बास से जाज रहा है कि 999 है लेकिन पर्फेक्ट स्क्वाइड 961 है तो नो इनननबे से नो इक सफ़ेड पर पहुचने के लिए घटाएंगे तो यहाँ पे आठे यहाँ पे तीन यानिक और 30 इससे यह कम है और 30 घटा देंगे तो हम पर्फेक्ट स्क्वाइड पर पहुंच जाएंग कि राकि यह ने के अधर भान है मिएक इस यह कॉने का स्क्वाइड होगा अरे हाँ कि ना लास्ट में वन है तो रहाँ एक ने स्कवाइब होगा ישक 9वी सकता है हां ठीक नौक भी जो हो सकता है हां ठीक है न कुई बात टेक किसका बताईब है शुल सो academy 490 City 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 हो रहा है तो किसका है बताइए किसका है अच्छा हम अगर 3700 लिख रहे हैं 371 लिख रहे हैं तो 3600 आरे 3600 माने 60 60 plus 3600 माने 60, 60 plus 61 माने कितना बोलिए 21 साथ पलस साथ पलस 61 कितना एक सो एक सो एक इस तो अगर हम 3700 या कहीं आपको दिखाई देगा तो आप बनाएंगे तो टाइम लगेगा लेगिन हम चाहते हैं कि बनाना तो हम सीखेंगे ही तो नर्मल बात है सब कुछ सीखता है लिए आपके वहीं नहीं सीखिए आप कुछ एक अलग भीजान रखिए एक अलग अपना परस्पेक्टिव रखिए को देखने का ठीक नाता कि देखते देखते समझ में आ जाए कि लगता कि 61 है अरे यारे समझ में चलिए आगे बर जाते हैं आगे बर देवाबू चलिए हम लोग क्या सिखने जाते हैं जी स्कॉाइड इंडिंग वीथ नाइन सुनिया इसका स्कॉाइर निकलना भाई अब देखिए आप से भी लोग चलिए देखिए आप से भी लोग ऑई 19 अच्छा ये किस के करीब है अरे बोलिये 20 के करीब तब 20 का स्कॉाइर 20 का स्कॉाइर 400 अच्छा 20 में पहले एक इस जोड़ रहा थे लेकिन आप 20 में 19 जोड़ देजिए 20 प्लस नाइस अरे बोलिये 49 49 माने 39 अरे 39 ना तो 400 में से 39 घटा देजिए तो 400 में से 40 घटा ते तो 360 लेकिन हम 40 नहीं घटाना है यह को कम घटाना है तो ज़्यादा मिलेगा यानि कि 300 कितना जी एक सथ 20 से कम हें तो घटाएंगे 20 से जादा पटो जोड़ते थे हम यह आप पर व्य लिख रहा है 21 का earth square निकालते थे तो 20 से जादा है तो जोड़ते थे तो 20 का square कितना 400 आँप 20 पलस 21 41 तो यहाँ जोड कि हम बोलते थे 441 अरे दो निब्स आरहा है ना जहां देखिए इन आईस 20 का स्कॉर कितना चार सो अब 20 पलस तो पिलीए रो रहा है अच्छा उन्तीस का स्कॉर आप सब को इस मेथर से बताना है एक बात बताएं यह 30 का स्क्वाइर अच्छा यह 30 के करीब है तो 30 का स्क्वाइर 900 आप 30 पलस 39 अगर हम 7 घटाते तो 900 में से 60 जाता तो कितना 840 लेगिन अगर 49 अगर एक कौम घटाएंगे तो एक ज्यादा तो पते क्या मिलेगा 841 समझ गया है जी तो ऐसे भी हम निकाल सकते हैं ठीक है न नोट कर लिए अपलो नोट करिए हम कुछ हिंट देने वारे हैं उस हिंट को समझना वह इंपोर्टेंट है बहुत ज्यादा इसक्वाइर तो निकालने के लिए बहुत मेथड़ है लेगिन जो हिंट है उसको समझिएगा हो गया है ना चले दिखिएगा अच्छे बात बताईए आप लो एक बात बताइए अगर हम यहाँ पे एक तिसका स्क्राइब पूछें तो पता दीजिएगा लो नौसे अक्षाट है नहुचे से ज्यादा है तो 9 नो भी ये तो वन, एक भी ये तो वन, नो भी ये तो वन, एक भी ये तो वन, तीस से ज़्यादा है, तो 900 से ज़्यादा, अरे हां कि ना, आईए बताइए, तीस से ज़्यादा है कि कम है, कम है, तो ये 900 है कि 9 से कम है, कम है, समझ पा रहे हैं, सुनिये, हम ये लिख रहे हैं क हम यहां 841 अफ लिख है यह बताए 900 है कि 900 से कम है अशा लाश्ट में 1 है कि नहीं है है अरे है तो किसका है 30 से एक कम अरे 30 से एक कम कितना जी 29 अरे 29 न जी अरे हां किना अशा यहां पर हम कुछ लिख रहे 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 30 की 30 से जादा है 30 से जादा कितना जादा एक तो यह 31 का है अरे हाई कि नहीं है तो यह देखिएगा तो अपने आप समझ में आने लगेगा ठीक है ना हम कुछ और इक जाम पर लें जैसे माल लीजे कि जैसे माल लीजे, हम यहाँ पैसे लेते हैं बाबू, हम यहाँ पे लेते हैं 1681, ठीक है ना जी, 1681, आज यहाँ पर हम लेते हैं, 1680 से कितना घटाना परेगा, 40 plus 49, 40 plus 49 मैंने 79, तो पहले 80 घटा लीजे, तो बताए कितना हो जाएगा, पंदरो सो, पंदरो सो बीस, नहीं 20, हम बोले कि 80 घटा यह तो बीस, लेगिन एक कम घटा यह तो जादा, अभी इन दोनों को देखके बताए आप लो, एक बात बताएए, आशा यह 1600 से कम है कि जादा, जादा, तो बताएए, आशा लास्ट में एक है, तो एक है तो एक आएगा जी, एक तालीस है क्या यह, यह तो एक तालीस है ना, आएए बताएए, शोलो सो से जादा है कि कम, तो चालीस से कम, चालीस से कम, यानि कितना जी, उन तालीस, तो इसे, अगर अच्छे से अउजर्व करके पढ़िएगा न, तो देखते देखते आपको लास्ट मे जैसे question आएगा दिखाई देने लगेगा नोट आउट सब बनाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है कि, ऐसा कोई लड़का नहीं होगा कि, इस कोशन को नहीं बना सकता है, लिए बनाने का तरीका अलग अलग होगा, ताइम टेकन अलग अलग होगा, और वहीं से रिजल्ट निकलेगा, भाई जो समय बचाएगा, उसका सेलेक् नहीं होगा, बहुत सारा बच्चा जो है, यह सब कोशन बनाएगा, 20 सेकंड लेगा, पचीस सेकंड लेगा, लोगी लास्ट में दो-तीन कोशन ऐसा होता है, किसी भी पेपर में दो-तीन कोशन ऐसा होता है, मैथमेटिक्स में, जिसमें देर मिनट, दो मिनट देना पर सकता ह जो hard होता है जो आप छोड़ के आते हैं और उस law question इसलिए छोड़ता है क्योंकि आप easy question को ज़्यादा समय दिये रहते हैं तो वहाँ पर कही ना कही psychologically आपको pressure होता है आप pressure में ज़्यादा समय नहीं दे पाते हैं उस question को तो बनने वाला question भी आपसे छोड़ता है या गलत होता है अगर इस तरह के question को कर लेते हैं अगर हम समय में मैनेज कर लेते हैं तो क्या होगा जो hard वाला question है उसमें हम डेर के जब दुन मिनट देंगे हम सांतिस एकदम बनाएंगे उसको धिर के जब दू मिनट देंगे तो सही हो गया हर्ण को शाही करने का मतलब होता है और उसे बहुत उपर निकल जाना इजी सब सही करते हुए इन एजी गलत करते हुए हाड सही कर दीजेगा बात आया समझेए इजी सारा सही करते हुए ही हाड कोश्चन सही करने का मतलब होता है और उससे आगे निकल जाना तो वहीं सब चीज है ध्यान दीजिए अब यह देखके कुछ समझ में आ रहे हैं 900 है कि 900 से कम है अरे बोलो बाबू अशा महिए न तो न एक तालिस है कि चालिस सब rice और यह ताली से करते तो नंम स default 1000 है 900 ठीक है 900 थिक है 900 थिक हैं 900 देनगें ठीक है न अनम तिस लिख दें है ऊण पिसमें अपर कर नट आशा, 2.9, अरे है जी, बोलिए, ये बताइए कितना, 2 अंग, 2 अंग, 6 अंग है, 3 अंग बाद दसमलो लगेगा, 29 आएगा, लेकिन 3 अंग बाद, तो 29 को हम कैसे लिखेंगे, 3 अंग बाद मैंने ऐसे, ऐसे लिखेंगे न, दसमलो एक लाइन में लिखा जाता है, तो 0, 29 लि यहाँ पर 2 अंग बाद, ना, 4 अंग बाद हो तो 2 अंग बाद कासलिखेंगे, आप लो, ठीक है? सुनिए। हाँ यहां पे 0.00 हम लिख लेते हैं। ठीक है। इसको कैसे हैं यहां प्वाइन क्रुक्त हैं के रिए यहां प्वाइन ? अवे लिखेंगे कितना अंक बाद के तो इसलिखेंगे ना तो यानि पॉइंट, जीरो टू नань अर ऐसे लिखेंगे ना, जोड देंगे आंसर आ जाएगा अजाएगा ना, तो ऐसे टाइम बचाना होगा चल यह आकर बढ़ते हैं, अब देखिएगा आपसे भी लोग, कर लिये हैं यह नोट किये हैं ना चलिए ठीक है हम आगे बढ़ते हैं अब सुनिएगा आप लोग समझिएगा यह सब अभी स्क्वाइर रूट का कोश्यन है इस पर अभी हम हलका फूल का ध्यान दिला रहे हैं कि आगे इसका यूज पढ़ेगा इसका अलग से हम एक्सिसाइज करवाएंगे आप एंसा मत लिजिए बहुत बढ़िया वर यह कोश्यन इस पर हम करवाएंगे जो कि एक्जा अलमुस्स सेम चीज है ठीक है ना हम यहां पर हम लिख रहा है मल्टिप्लीकेशन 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 ओफ थिरी डिजिट थिरी डिजिट वीट थिरी डिजिट तीन अंकों का तीन अंकों से मल्टिप्लाई करना हेडिंग मल्टिप्लीकेशन ओफ थिरी तीन अंकों का तीन अंकों से मल्टिप्लाई करना तीन अंकों का ओल्लाइन वाले सिक अंदर गया पोल रहें के रिप्लाई कीजिए सर आप जो भी अगर डाउट होगा तो पुछ दीजेगा कि सरे एक बार रिपीट कीजिए पाकी कोई चीज मत पुछिए कि बार बार हम नाम नहीं ले सकते हैं जो लोग ही ओलाइन देख रह रहा हैं वबस आप लोग कोरी τιडाउट होगा तो बस बोल दीजेगा कि य्द। विम्हों देखकर हम यहां से घर देंगे में हम देखके आए तेंगे नहीं इग हाfter कि अंच को थे लोग कि प्रोड़ कह थे मत्रैों की टीओ थिन सबोड़ dost शीले कि चलिए अब टीमस जब टूर HR गूर्शेव सब्सक्राइब बतायाते जी, एक दूसरा तरीका क्या बताया थे, UD into UD, UD का मतलब, UD का मतलब, अगर हम UD बोलेंगे आज पास से तक क्या समझियेगा, UD डिजिट, अजिस समझियेगा न, यह नहीं कि अभी UD तक हम बोलेंगे UD तक मुझ बना लीजएगा, UD, यह क्या है, UD का मतलब, unit digit, अग TD का मतलब, TD का मतलब, tense digit, TD का मतलब, tense digit, दहाई यंग, ठीक है न, चलिए देखिए आप लो, तो हम यह बताया, UD into UD, अगर उसके बास से नजदीक का गुड़ा, नजदीक से दूर का गुड़ा, दूर से, अलास्ट वाले स्टेप था, TD into TD, अरे था कि नहीं था, यहीं न था, लेकिन आज हम देख रहे हैं, इस टाइप से गुड़ा ध्यान दीजेगा सभी लो, इधर देखिए आप लो, जैसे हम लिख रहे हैं, बाव, थिरी, फोर, थिरी, इसमें अगर आपको multiply करना है, तीन अंक है, है न जी, इसमें आपको multiply करना है, तू थिरी, माल उसके बाद क्या करेंगे, complete cross, complete cross का मतलब corner to corner, corner to corner, बीच का बीच से, थिसरा step है, फिर उसके बाद से cross, अपरीब उसके बाद सिधा, यह step से बहुत लेंदी लग रहा हैं, देखने में, लेंदी है नहीं, हम करवाएंगे तो लेंदी नहीं लगेगा, यह example लिखे साइड मे यह से सुनी के बाले हो गया क्या, लिख लिख ले आप लोग, छेरे देखे तो, ध्यान देजे, करिए, हम जैसे बता है, उस steps को सही सफ्टो करना है, हम बोले कि सीधा सीधा गुड़ा, तो सीधा सीधा गुड़ा, में तरफ सही से एक बार देखिए, सीधा सीधा गुड़ा, तीन चव का, बोलीए तीन चव का बार, बार का दो, हाथ में एक, ठीक है ना, उसके बाद क्रोस यहां क्रोस आरा समझ में यह क्रोस हम कर रहा है अज़े ठीक है क्रोस करना बता है चार चाहू का 16 तीन तिरी के 9 16 9 25 25 एक 26 26 का 6 हाथ में 2 ठीक है नो 26 का 6 हाथ में 2 अर इतना क्रियर है अचा बताईए अब क्या करिएगा complete क्रोस का मतलब corner to corner corner to corner अब बीच का घुड़ा बीच से चार ती चार ती आईं 12 तीन दोना 6 12 चे चार ती आईं 12 18 बार इन आ तक यहांपे तो हुम क्रोश ले चुके ठीत अब कहा लेंा यहां पर लेंगे दो उसके बास सिधा सिधा तो तो यहां पर सिधा सिधा नहीं अई इधर सिदा सिदाब तिन दोना अ तीन दोना चेयर आठ अए समझ में एक बार नोट करिए एक बार समझाते हैं कि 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 क कि यह बैच ऑनलाइन भी अभिलेबल है तो आप जितने भी आर्थी लोग पहड़ रहा है तो आपके भाई बहन या कोई दोस्त जो पात्ना में नहीं रह रहा है वाहार रहता है कोई मुझा परफूर है कोई सिता मड़ी है समस्ती पूर है मदेपूरा है खगड़िया है या कोई सिवान है गोपालगाज आरा दिश्टेट जहां भी झारखन कहीं भी ठीक है ना उस तरह के कोई बच्चे है जिनको है कि मैथ को बिल्कुल मैथ का ग्रिप बनाना है प्यार स लोग का अप्रिकेशन है उस अप्रिकेशन को डाउन्लोड करें गे ना डाउनलोड करके वहाँ से अपना रजिस्टर करेंगे और रिस्टर करके उसके बास से ऑप Divzu ऑनलाईन प्र और सारним शचिस करेंगे और सारा चीज। जो आप पढ़ रहा है यह से ऩी टाइम पे जै सबसे पहले आप लो तो पहले आप लो तेली ग्राम, आप में से कितने बच्चे टेली ग्राम यूज करते हैं, थुरा हाथ उठाईए, अच्छा आप टेली ग्राम पे, ठीक है ना, आप लोग ऐसा करिएगा, कि इंजिनियर भीके गुपता, दू चीज़ वहां पे आप, एक इंजिनियर भीके गुपता केमपस, ठ उसमें ज्वाइन हो जाईएगा, यह चैनल है, यह क्या है बावू, चैनल है, मतलब होता है, कि इसमें सिर्फ और सिर्फ हम मेसेज करेंगे, आप नहीं कर सकते हैं, कोई भी इंफोर्मेशन देना होगा, तो हम इस चैनल के मादियम से उसमें एक मेसेज डालेंगे, कि आप इस चैनल पर जुड़े हुए हैं, इंजिनियर भीके गुपता केमपस चैनल पर जुड़े हुए हैं, तो सबके पास तुरंट इंस्टेंटली मेसेज आएगा, कि आज आपका मैथ का क्लास कैंसल है, आप घर से निकलने वाले होंगे, या आने वाले होंगे, तो आप आप उस दिन जोता है, मेसेज आपको पहुँ जाएगा, बात आरे समझने, तो इसके लिए जरूरी है कि इंजिनियर भीके गुपता केमपस चैनल को जुड़े करें, बात आरे समझने, मुबाइल हो अभी, मुबाइल निकालिए सभी लोग, दो चार काम करना है, सब लोग अच्छा, गर्स लोग के लिए, सुनिए, गर्स लोग को बहुत डर लगता है, कि का हम चैनल पर ज्वाइन हो जाएंगे, तो कोई कोई मैसेज करने लगेगा, तो इस चैनल का खासियत क्या है, इस चैनल का खासियत क्या है, इसमें प्राइवेस, ये मेंली गर्स लोगों के बनाया ग하겠습니다 आप लोग entire a cop असवार के लियो में ते ने पर लोगWow लोग वायगा कि चैनल में किसी लड़की का या किसी लड़के का नमबर किसी और के पास नहीं में को मेरे ध्यूपस भी कोई चाहए कोई चाहा कि कि लड़की को आपने कई लोग जरूरी का चीज है बहुत जरूरी जरूरी का चीज अभी होने वाला है सब्सक्रवाद एक आपके काम का चेज़ है चोकि क्लास कभी केंसिल हो कभी कुछ भी नोटीस हो तो नोटीस आपको मिलेगा तो आपका जो समस्या है बहुत गंभिर समस्या है को जो पाता है तो कोई दोस्त बना लिजए के जैसे कोई फैंड आपकी कोई लगोई से कंडेक्ट रखें कि आउसे बन दीजिए आपके कवी क्लास होता है तो में से या कॉल कर देना ठीक है नाट्यू कि कि किसी के पास टेलीगराम नहीं हो क्या करेंगे एक दोस्त बनाएंगे ठीक है ना और उसको बोलेंगे उसको कभी कभी समय समय पर मिठाई समोसा लीटी कुछ भी खिला देंगे अब बोलेंगे कि कभी भी ऐसा मेसेज आ जाए तो तुरंत हमको क्या किजेगा कॉल कर अचा जोइन कर लिए अरे आयस जोइन कर लिए ना चुनिये दूसरा आशा हाला नहीं करिए बागो लोग एकदम बात नहीं किजे सब टाइम वेस्ट नहीं करना है काम का चीज निव बैच है ध्यान देजे ते इसमें जोइन हो गए सब लोग उसके बास से दूसरा ग्रू बीके गुथा डाउट सेल टेलीग्राम पर ही सर्चा मारिय अब यह सर्चा मारिय यह क्या है पललीस का पर अपर सब्स्क्राइब्स अमझाय करना इसमें क्या है कि इसमें करना क्या है आप लोगों को जब आप मारिएगा इंजिनियर भीके घुपता डाउट सेल, तो इसमें आप लोग मेसेज कर सकते हैं, तो इसमें का जो मेसेज होगा हम भी कभी कभी देखते हैं, मेरे स्टाफ भी देखते हैं, इसमें आप लोग नहीं मेसेज कर सकते हैं, इसमें कौन मेसेज करेगा, पर इस डाउट सेल पर माल लिजे आपके बैच में चलेगा बेसिक, चुकि अब जो हम लोग का जो न्यू मेटेरियल है, जो कि हम दिन रात बैठ कर यहां खुल डिजाइन कर रहा है, न्यू मेटेरियल जो आपके बैच के लिए especially आने वाला है, उस मेटेरियल में बहुत ज्य आप घर पर जाएंगे, बनाएंगे, आप उस में से कोई भी डाउट होगा, तो आप क्या करेंगे, उसका फोटो खीचेंगे मुबाइल पर, आप फोटो खीच कर क्या करेंगे, इस डाउट सेल पर डालेंगे, और लिखेंगे please solve this, कुछ भी लिख दीजेगा, हिंदी भी से अच्छे बच्चे भी जुड़े हुए हैं, इवन आपके बैच के भी सारे बच्चे भी जुड़े होगे, तो आपके बैच में, मालीजे कैए आपको कोई questions doubt हुआ, वोon question दूसरा लड़का देखेगा, तो ups को सकता है कि बना कर अब डाल देगा, तो डाल देगा तकर doubt क वहां से आके मेरे से पुछने की जवर्द नहीं है, क्योंकि आने में जाने में आपका टाइम वेस्ट होगा, समझ रहा है? मेरे पास आईएगा तो भीडू लगेगा, आपको टाइम वेस्ट होगा, तो आप इस टेंट डाउट किलियर के लिए तुरंत डाउट किलियर करने क यह उस परपस यह बनाय गया है कोई भी कोशिन आप डालिये इस पर सॉलूशन आपको मिलेगा कोई लड़का अगर टाउट नहीं किलियर करता है तो मेरे अपने स्टाप है हैं जो कि मेरे लिए विए करते हैं तो लोग क्या करते हैं कि ये व calend यूज लोग बेखता हैं कि इस ग्यूश bara passed जब आइक मंदेर आई ऐंपने स्कॉमांधडिण स enroll मचें आपड clingring बग्राइब इसके अलावा इसके अलावा अब हम आते हैं आप फेस्बुक पर यान इंजिनेर भीके गुपता केंपस हुम लोगों सोनिये थीजे कोई आप excited केमपस जो है सच मारेंगे जिए साल पहले की बात है लेगन वह जो इंजिनेर वीकेगुपता केमपस था वो कोई जो है फोरेंग का आदमी जो है कर लिया है करके इसको जो ताना नामचेंज करके मोजी चैनल बना दिया तो बहुत दूख लगा था, बहुत रोए थे, बहुत परसान हुए थे, पल हैक किया, हैक करके हमको हैडमीन से गाइब कर दिया, उसके बासे इसका जो भी है, इंजिनेर भीके गुपता केमपस लिखा हुआ था, उसके बासे उसमें जो भी कंटेंट हम डालते थे, ट्रिक ब हाँ, उसके बासे क्या क्या है, कि हम रिव्यू, मेरे बारे में बच्चा लों उसमें बहुत बढ़िया रिव्यू दिया था, लिखा था ऐसे करके, कि चीते की चाल, बाज की नजर, और इंजिनेर भीके गुपता के कंसेप पर कभी संदे नहीं किया करते, बादारस में, य यह चीज़ उसमें लिखा हुआ था, यह बच्चो का फिरवेक है, ठीकन, और भी बहुत बढ़िया बढ़िया फिरवेक है, हम जली-जली स्कीन स्वाट करके, जो बच्चा लों फिरवेक दिया था, उसको बखे हुए हैं, सेव करके, लवग हजार बच्चो का फिरवेक थ बनाए और नया गुरूब बनाए तो अभी तक, दो लाख एगा रहे हैं, यह बारा हजार होगा, देख लीजेगा, आपनों फेस्वूप पे साच मारियेगा, तो कितना है, दो लाख 14,000, हाँ, एक देर साल में 2,14,000, दो लाख 14,000, दो लाख 14,000 इस्टूडेंट जोता है इस पे जोता है, जुड़े हुए हैं, ठीक है ना, इंजिनर भीके गुर्ता क्यमपस, कोई इस पे हम वर्क नहीं किये, लोगडाउन ही लग गया इधर, 10 महीना से, तो 2,14,000 दो जुड़े हैं, इस पे भी कोई ना कोई ट्रीक होगर हम लोग डालते रहते हैं, आप देख भी सकते हैं, ठीक है, लेकिन इसमें हम लोग ना नोटिस नहीं डालते हैं, तो टेलीग्राम फास्ट है, आप फेस्बुक क्या है, स्वे है, टेलीग्राम से तुरंत आपको मेसेज आएगा, इसलिए वो ज़्यादा इंपोर्टेंट इसे वो पहले बता है, लेकिन किसमें दाउट माल लिजे कि पुछना हो, तो इस पे फेस्बुके पर एक ग्रूप है, इंजिनियर भीके गुपता, भीके गुपता, डाउट सेल, उस पे भी नाम है डाउट सेल, और ये ग्रूप है, सब लोग ग्रूप रखता है, सब लोग ग्रूप रखता है पब्लिक, सब ल आपॉबलीक का मतलब कोई भी जुड़ गया, अपॉबलीक रखते तो हो सकता है कि उसमें 50,000 लोग जुड़े होते हैं, यह भी हम 2.30 साल पहले ही बनाया हैं, तो हो सकता है कि 50,000 लोग जुड़ गillar होते हैं, लेकन मेरा बस टार्गेट होता है, जो मेरे ही यहाँ पढ़ता ह वो मेरे से जुड़ा रहा है तो इसलिए इस गुरूप को हम कैसा रखे हैं प्राइबेट तो प्राइबेट में खास्यत क्या है कि जब आप लो इस डाउट सेल पर उधर से रिक्वेस्ट भेजिएगा तब इधर से मेरा स्टाप देखेगा देखेगा तो समझेगा कि यह तो इसमें आप लो भेजिएगा तो केवल जिसका एडमिसन हो जाएगा जो अपने बैच के हैं वो जुड़ेंगे तो इसमें जुड़ जाएगा इसमें फाइदा क्या है कि माल लीजिए कि कल के डेट में आपको कल के डेट में आपको कोई कोशने पुछना है लेकिन आप आप इसमें पुछना चाहते हैं, तो आप सेम फोटोन लेकर टेली ग्राम पे भी डाल दीजे, और कहां डाल दीजे, फेस्बूक पे भी डाल दीजे, अपने कलास का ही बच्चा, अपने मेथर से, मेरा परहाय हुआ मेथर से ही कोई ना कोई सॉलूसन दे रहेगा, बातार इसके लाग क्या फाइदा है, कल के डेट में माली जे के आपको, आप जैसे माली जे रहते हैं, कोई माली जे रहते हैं बजार समीती में, उसको जोता है माली जे की रूम लेना है, माली जे रूम लेना है भीखना पहारी में, चाहा है मशुवा टोली में, तो वहां लिख द दोस्त देखेगा कि मेरे भीके सर के यहां के कोई बच्चा को रूम की जरो थे भीकना पहारी में, अब वो आसपास में रहता हुआ तो लिखेगा, दोस्त इस नंबर पर कॉल करो चाहिए, प्लीज कम हेर, I will help you. बात हारे समझ में, अब सुनिए, माल लिजे, कोई बच्चा घर से अकेले आया है, तो अकेले रूम लेकर नहीं रह सकता है, क्योंकि एक रूम का किराया ज्यादा है, उसको पार्टनर चाहिए, अरे रूम पार्टनर चाहिए, अरे बात हारे समझ में, तो रूम पार्टनर च को速 भूर खरी करद कैम्पक को साथ में रहते हो जालेगा तो आपने केंपस के लॉद सबांगा होसे क्वारोग सब्सक्राइब लिए थेलों में बैएलगा करेक्वाय जो आप है ऋपना को पीपर निट अपना जेस्का अपने केमपस के सब्सक्राइब तो आपका मेंसे देखेगा कि रूम पार्टनर रिकुआयर कंटेक्ट बारे में कैसे हम रहते हैं वह कैसे रहता है वह कितना बज़ता है वह फोन पर कितना दिर बात करता है इस अब समझ बजगे ठीक है ना इस्टबेंस ज्यादा नहीं हो सब चीज मैच करना चाहिए ना तो पाटना छोड़ियेगा तो इस पर मेसेज कर दीजेगा कि एक गैस सिलिंडर बेचना है ठीक है ना तो गैस सिलिंडर बेचना है अपने केंपस यह काल गदधा आपना कंटेक्ट करेगा ना कंटेक्ट करेगा कि ठीक है भाई तुम डेच सिलिंडर दे दो हमको तुम कितना मिली थे हाथ हम पान्सलों मिलिये थे अच्छों कितना में तो 300 आर 200 में तो उसका गैस सिलिंडर उपिचार कहां बेचेगा तो जाहिए तो कोई पुराना बेच रहा है तो कोई पुराना बेच रहा है अगर उपलब्ध हो जा रहा है तो बनिया उसको भरवार हो आपके सब फुरा कर देंगे गैस भरवा के खाना बरा के खुब खाएंगे पीएंगे रहेंगे चीका ना समझ गया आप लो माली ज़साइकल चाहिए किसी को साइकल चाहिए तो आप बताइए पाटना में घर से तो साइकल लेकाई एक नहीं ना कुछ लो तो घर से बस पर पहले लाद के लाता था जाता गाव में हाफ हाफ रेट पर चोकि ए स्टूडेंट लोग त्वास अब गरीब होता है इसमें कुछ खायत नहीं है सब लोग हम भी गरीबे थे सुरू में इस्टूडेंट थे तो इसमें कभी भी अपने आपको नीचे नहीं सबाजना है ठीक है ना तुमाले जे साइकल ले अब उसे करके बने का मतलब है कि मल्टी पर परस आप यूज कर सकते है ठीक है अब यह मत लिख दीजेगा या पर ठीक है यहां यहां इसा मत लिख तीजेगा कि लाइफ पार्टनर रिकवाइड अगर इसको जो है आप लोग मेट्रिमोनियल साइट मत बना दीजेगा कि मेट्रिमोनियल साइट नहीं है यह अर्यार स्वाज में कि लिख दीजेगा कि लाइफ पाटनर रिक्वाइड माई हाइट इज पाच फीट आथ हिंच सिप्यों में जॉब हो गया है भीके सरका इस्ट इसके बाद सुनिये जूड गया है गुरूप में जो यह नहीं खाली सुन रहा है सुर्य हाँ अब देखिये आप लोग में प्लेस्टोर में जा इस सभी लोग लेस्टॉर में जाएए ज़रूत का छीजे सब प्लेसटोर में जाना की कई onlineAr supportive jakby spend the away तो प्ले स्टोर का नाम सुने है एक प्ले स्टोर में गए वहां पर सर्च मारी है एकजाम मंतरा वहाँ पर सर्च मारी एक्जाम मंत्रा सर्च मारी एक्जाम मंत्रा ठीक है सर्च मारी एक्जाम मंत्रा डाउनलोड करिए उसको जो डाउनलोड कर लिए ठीक है जो नहीं किये हैं डाउनलोड कर लेज़े हाँ जी ओनलाइन वाले लोगों को पीडियेफ मिलेगा टेंसर नहीं लीजे डाउलोड कर लिए सुनिए अशा इसमें ना इसमें आप लोग करिये का सुनिए अशा वाइफ ही वाइफ ही हम नहीं दे सकते हैं पासवर्ड आप लगाईए कि डाटा सारा खतम कर दीजएगा ठीक है ना आदा गांटा पहले आईएगा फिल्ड में बैठ जाएगा मोवी डाउनलोड करिएगा हम सब जानते हैं आप लोग को वेब सीरीज डाउनलोड करिए गाएफ सीजडेए धिजना एक दरख रहे गांटा इजा मंतरा ठीक है ना तो अब एजाम उन्तर डाउनलोड करिएगा तो सुनिए एजाम उन्तरा डाउनलोड कर लीजीगा घर पे भी जाके कोई दिकत नहीं है आपके काम कहीं बात कर रहे हैं वहले थोग फजाम उन्टर डाउनलोड करिएगा तो उसका मोबाइल अप्लिकेशन है मोबाइल अप्लिकेशन में जाईएगा तो इना डैसिबर होगा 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 बहुत कुछ है उसमें आपके बैच का टेस्ट होगा क्या होगा जी टेस्ट होगा जो अच्छाइब मंत्रा हम लोका है दूज़े अविलेफल है मौबाइल में अविलेफल है मौबाइल अप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लिजेगा जिसको जिसको जो है वेब से काम करना हो, मुबाइल के थूर नहीं, जिसको लेप्टप या डेस्टोप पे देखना होगा, तो करेंगे www.online.exammentra.com, ठीक है न, तो सर्च करेंगे तो वहाँ पर ये खुल जाएगा, या exam mantra आप जो ता है, Google पर सर्च मारिएगा, Google पर लिख दीजेगा exam mantra, अपने से क्या मतलब है, हालेगे आपका भाई बहन कोई पढ़ने वाला होगा, तो वहां से आप पता सकते हैं, यहां मैं देखे पेड लाइफ क्लासेस है, तो पेड लाइफ क्लासेस पर क्लिक तरह का कोर्स है यहां पर, new exclusive foundation math offline badge, जो लोग offline admission लेना चाहते हैं, कोई जरूरी नहीं काउंटर पर आके admission ले, आप चाहें तो आप घर से बैठे बैठे, आप कहीं भी है, समझतिपूर से है, समझतिपूर दर्भंगा, जहां भी हैं, वहां से direct आप जाईए, और admission लेने के लिए इस पर क्लिक करिएगा, जाईएगा उसके बास से, ठीक है ना, उसके बास से यह काम चल रहा है सारा ओफिस का, तो एक आउन से रुपिया, एक आउन से रुपिया यहां पर पे करके, एक आउन से उसके बास से यहां पर जाईएगा, तो आपका सब डीटेल देना होगा, उसके बास से यहां पर बाइप पेकेज करिएगा, दूसर रुपिया यहां बैंक पर नहीं आईएगा तो बैंक चार्ज आपका नहीं लगेगा आगर घर से लिजेगा जैसे बहुत सारे बच्चे अभी क्या किये हैं अभी जैसे कोरोना का टाइम चल रहा है जिए सीट अपना हम लोग का अल्मुस्ट फुल है बहुत सारे बच्चे जारखंड के कहीं कहीं द लोग आ नहीं रहें क्लाश बात अगा समझ में जैसे एक्जाम कंप्लीट हो जाएगा तो आएंगे जो कि बेसिक चल रहा है तो बेसिक हम दुसरे बैच में मैनेज कर देते हैं तो लोग एक्जाम देकर आएंगे इस बैच में एडमिस्ट ले चुकर हैं बहुत सारे बच् अब यहां से अइडेंटी कार मिल जाएगा आपका क्लास लाओड हो जाएगा जो ओनलाइन करना चाहते हैं यहां से ओनलाइन सिर्फ पर्चेश करेंगे उनको आइडेंटी कार और नहीं लेना है कहीं से दिली से हैधराबाद कहीं से भी जुड़े हुए आप एडमिस्ट ले सकते हैं ठीकए अध्यान लाइन अपना क्लास के जे बहुत सारे बच्चे करते हैं ठीक है और धान दीजेंगे और भी बहुत सारा कोर्स है जोगी पुर्णा क्रस से उसको हड़ाइए अब सुने यहां पर टेस्ट प्लान है यह फिरी क्लासे छोड़ दीजिए हम फिरी नहीं पढ़ाते हैं ठीक हर मैं फिरी का मतलब है कि अब एक दो क्लास अगर हम डेमो टाइप का दे दे तो उसमें आपको फायदा नहीं होगा फिरी भी पूरा अच्छे से पढ़ाई जाए उसका परचाल भी हो गया हूँ अलाइन कमाने का चक्कर है सब ठीक है तो वह सब हम ज्यादा यूटेव अगरे प्रेक्टिव नहीं है तो फ्री क्लासे का टेप बना हुआ है एक आध क्लास यहां मिल जाएगा उसे फायदा आपको नहीं है ठीक है कोई भी कोस यूटूब पर पढ़ा रहा तो समझें कि आधा अधूरा पढ़ा रहा कुछ ना को छोड़ देता है ताकि आप फंस है लाइफ बर्बाद नहीं करना है कहीं भी पेर कोर्स पढ़िएगा तो टीचर का भी जिम्वारी होता है कि हम पैसा लिये हैं तो अच्छे से पढ़ा है हम यह नही कुछ चार्जर लगता है इसका को जरूरी नहीं है लेना आपके बैच के लिए चेप्टर वाइज जैसे माल लिए कभी बेसिक का बेसिक का जब खतम होने वाला होगा तो यहां पर टेस्ट आएगा उस सब के लिए नहीं रहेगा जो एडिमिसन लिया रहेगा एफ लाइन सिर्फ उसी के लिए यहां पर आज आएगा उसके पेकेज में आएगा लिए तक हम यहां बेच में बोल देंगे कि आज रात में आपको इतना एक्रश के ना है आपको उस समय हम ऐसे करेंगे कि मेरा टेस्ट मेरे अप्लिकेशन पर हमेशा एविलेबल नहीं रहेगा हमातर एक दो हंटे का टाइम देंगे ताकि आप पंचुल रहा है क्या होता आपके साथ कि टेस्ट दिया जाता है कि ये टेस्ट जोता है कभियो मार लीजे तो आभी छोड़ देते हैं कि कभियो मारना के लिए हम टेस्ट का टाइमिंग देंगे हाला कि हम चाहेंगे तो मेरे लिए कुल कोस्ट नहीं हम चाहेंगे तो टेस्ट आपको जोता है हम दे सकते हैं जितना हमको दो घंटा के लिए देने में जितना कोस्ट आएगा ना टेस्ट वह हम दो महीना का भी चाहेंगे तो उत खतम करेंगे, डेट यहां पर रहेगा टेस्ट का, उस दिन टेस्ट यहां पर हम एक certain time पर live करेंगे, लाइव करेंगे तो उस समय आपको पता रहेगा, आप उपने घर पर बैठे हुए, टेस्ट मारेंगे, टेस्ट मारेंगे, उस चेप्टर से related question होगा, उस चेप्टर से related question टेस्ट मारेंगे, उसके बास से solution तुरंट वहां पर मिलेगा, तुरंट solution मिल जाएगा वहां पर, आप उसके बास सब्मिट जैसे करिएगा, आपको जो होता है result भी आजाएगा, कि आपका कितना marks है, कितना positive किये, कितना negative किये, आपको पता चलेगा कि जो हम basic किये हैं, जो क्लास किये हैं, वहां कहां कहां पर weakness है, उसको improve करिएगा, तो ऐसे हट topic में, कोई बड़ा topic होगा, तो तीन test भी ले सकते हैं, छोटा topic होगा, जैसे माली जो search and indices है, तो यह छोटा topic है, जैसे छोटा topic से हो सकता है, एक के test लेंगे, जैसे percentage है, बड़ा topic है, 35-37 क्लास पढ़ में, इसके बाद से माली, यह कोई-कोई hard question उसमें रहेगा, easy question का तो हम solution दिये ही रहेंगे, hard का भी solution दिये रहेंगे, लेकिन जो बहुत hard question होगा, हम आपके package में ही, आपके package में ही क्या करेंगे, को उसका video बना कर, हम यहां से live जोता है, कभी 8 बजे, 9 बजे रात में live होकर, हम सारा discussion दे देंगे, तो आपके mobile पर एजा मंत्रा जो application है, उस application पर उस test का discussion अपने आप आएगा, आप test के discussion को attend करिएगा, तो जो hard question है, उस समझ जाईएगा, समझ गया आप लोग, तो यह होगा, इससे पहादा, बाकी और भी कुछ है, current affairs आपको देखना है यहां से, तो जाईएगा, current affairs उस पर अपडेट होता है, ठीक है ना, तो current affairs यहां पर है, जैसे की, हिंदी चाहिए इंग्लिस, दोनों language है, language यहां से selector हीएगा, इंग्लिस है, हिंदी यहां पर किली करिएगा, तो हिंदी आजाएगा, ठीक है ना, तो पर slow चल रहा है, मतलब अपने आप यहां पर current affairs है, 20 January, January 20, 2021, Wednesday, आज का दिन, आज का दिन का current affairs इस पर upload है, पुरा पढ़िएगा कि January 20 को क्या क्या हुआ, इसमें आईएगा, तो यहां पर होगा, ठीक है ना, उन्हें इसका पढ़ना है, जिस दिन का पढ़ना होगा आप पढ़ सकते हैं, ध्यान दीजेगा, ज उन्हें आज को कर ले निजेगे, आपको में मोबाईल में हो जाना होगा, ठीक है ना, तो निकान होगा, ठीक है ना, तो सब कर दो को किने देख सकते हैं, इसके अलाभा, बाकी आगे भी कुछ-कुछ प्लान है हम लोग का वो जो होगा हम बता देंगे क्योंगी जोगर का अभी प्लान है जो आएगा तो हम नहीं है ठीक है ना तो यह सब चीज है अरे समझ गए है तो टाइम थो हो गया हुआ हां तो इजाम मंत्र डाउनलोड कर लिजेगा क्योंकि टेस्ट इस पर चलेगा आप लोगा ठीक अभी हम बंद नहीं करना है क्लास ठीक ना एक दो कोशन कराक छोड़ते हैं यह कोशन और करा देते हैं अच्छा तीन अंकों का गोड़ा तीन अंकों से आप सिखे न भी अरे सीख लिए ना एक अपने मन से एक जाम पर लेकर प्रैक्टिस करिए का हम दूसरा एक और ट्रीक बता के छोड़ते हैं आप लोग को ठीक है ना अब उसको भी कर वाएंगे हम तो पांच मेरे बैक से ज 2.0.3 into 2.0.3 into seven zero two इसको multiply करना है शिक बाद बताएए आ सो पुर समान को multiply कर सकते हैं कि नहीं कि यहाँ पलो प्र ऐखी समान के more और बेस्मान करेंगे नहीं आशा ती नंगों करेंगे पैसे कर सकते हैं करिए जल्दी करिए तीन उंकों करीये बेरिए पेरिगोड तीन अंकों का तीन अंकों से भी किया थे ना जी सिधा सिधा क्रोस ऐसे करके कम्प्रेट क्रोस फिर क्रोस सिधा सिधा हो गया क्या हो गया है चलिए देखेंगे बाबो लोग इधार इतर देखेंगे आप सर भी लोग अकलिनद की अई लिघक प्लीज देखेंगे आप करें ओंगे ऐसे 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 किए रहा है हम थ्य tellement नंबर हो लेकिन क्या लिखिया बताईए और बीच में क्या हो जीरो भी बीच में कितना धाड़ु आप लोग बीच वोग कैसे वारा तो के स्क्रास करेंगे था इसका गोड़ा ही इसमें आप डीजेगा..... एक अंको का गुड़ा एक अंको से कितना अंग ? दो अंग तीन दुना अरे बोलिए छे अउसके बाष से साथ दुना चाउदा आप बीच में दो अब इताए दो दुना चार दो दुना चार आप सात तरीका 21 आए 24 पशीस अरे आया समझ में क्या ? इतना ही आया है इतना ही आया है, तो समझे कि नहीं, नहीं समझे माल लीजे, कि समझ गया है, सिंपल, एकदम सिंपल है, देखिए, उतना माथा होथा नहीं लगाना है, कभी कभी बीच में जीरो आजाएगा, तो आप उगा दीजेगा एकदम ऐसे, तीन दुना छे, जिरो छे, साद दुना चौदा, अद्दु दुना चार, तीन साते एक एस, एक एस चार कितना जी, पुशिस, अरे किलियर है, हम एक और एकदम पल दे देते हैं, भान दीजेगा सभी लोग, हम यह आप दे रहे, 402 का मल्टिप्लाई करना है, 509 के साथ, कर ल भेरी होगा, आरे 5, 4, 20, 9 दुना कितना जी, 18, आशे बते इधर, 9, 4, 9, 4, 36, 5 दुना, 10, 36 सा 10, आरे बोल दीजे लोग, मन होग, कितना अंसर होगा, यहीन होगा, कर लिजेगा, एक और एकजामपल देखिए एडर, इधर देखिए, एक और एकजामपल देते हैं, 309 इंट 708, कर लिजेगा, कर लिजेगा, कर तो लिजेगा, फटाक देखिए करना एकदम, करिए बताईए, अब दाईए, आठ नवा कितना, 72, 7 तरीका, 21, आठ तरीका, आठ तरीका, 24, आणनो सते, 33, जोड़ी है, 87, आशा, यहाँ, यहाँ अगर 187 आ जाता तो क्या करते हैं, हाँ, एक यहाँ, एक यहाँ के ज़ब पर क्या कर देते हैं, 22 कर देते हैं, पीशे वाले लोग समझ के हैं, आशा, एक हो मोर्क हम दे रहे हैं, घर से करके आईएगा, ठीक है ना, तो दूसरा ट 35, थोड़ा करबर हो गया है, इसको नहीं इसको लिखे, थोड़ा easy है पहले, यह थोड़ा high level का हो जा रहा था जो लिख रहा थे, 3M4, into 4, into 4, 1, 2, 1, 6, 1, 2, 1, 6 है, तो आपको बताना है कि, what will be the value of M, M का मान क्या होगा होगा, हो मर्क है, आप अब यह बता सकते हैं, लेकिन home work है हम दे रहे हैं, zero, ठीक, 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 चलिए, okay, good, home work है, zero हो जाएगा, कैसे प्रदर चला, ठीक, ठीक, हाँ, तो यह ठीक है, 4, 4, 16, 8, 3, 4, 12, 20 में zero होतो, हम यह समझाना चाहरा है थे, अब इस गरी, कि 409 का गुड़ा अगर हमको इससे करना है ना तो कुछ नहीं करिए, नो चोव का 36 लिख दिजिए, आचार चोव का कितना लिख दिजिए, 16 लिख दिजिए, खेर, हम कल बता हैंगे, चलिए, आज की लिए इतना ही, okay, ब्राज लो, दो मिनट रोक के जाना है, दो, पीछे, प्लीज, रूप जाए, इदा या कुदिया मत, बैट जाए ना दो मिनट, दो मिनट बैट जाए, निकले, फटा फट निकले, तेजी से निकल ये लोग, तेजी से निकल ये लोग, और लाइन प्रॉसांत, जोही, दिपक, पूजा, किसोर, स्वेता, जो लोग भी है, आप सबका आनसाच सही है, ठीक है, अकल इसके आगे कंटीनू करेंगे, हम कल आपको ये समझा रहे थे, कल हम ये समझा थे, लास्ट में, कि जैसे 308 का मल्टिप्लिकेशन, अगर माल लिजए कि आप पो 407 से सपूज करना हो, लास्ट में, यहीं पर क्लास क्लोज किये थे, ठीक है न, कि 307 into 407 मल्टिप्लाई करना है, इसमें कंटीशन क्या है, कंटीशन है कि बीच में, ये जो बीच में है न, बीच में, बीच में क्या हो, जीरो, बाइस सरी से समझना है, बीच में क्या हो, जीरो, हमेशा नहीं, जब बीच में क्या हो, जीरो हो, तो आपो करना क्या है बाब हो, क्यां दीजे, सबसे पहले यहां पर दो अंख, यहां पर दो अंख, यहां पर दो अंख, यहां पर दो अंख, छे अंख बनाना है, ठ तो अंक है अगर तीन अंक बनता तीन विकले में नहीं क्योंकि 9 9 होगा तो 9 x 9 बनाबर 8181 है लेकिन अगर 3 अंक अगर आएगा तो दो आखी यहां पर लिखेंगे और एक कईरी फरवार्ड कर देंगे ठीकहँ है अब पूरो दादिए थे जयरों का कि इस बार Administration दो आख मार्ण करके दो अंक कई यह दोणों को मिल्टीप्लाई करके इस रूब सेले और अंद्र का दो अंख हो गया बीच में बाना है बीच में आना है दोस्त और ध्यान दिजे बीच के लिए हम आपको बताये थे जिरो को देखना ही नहीं है आप लोगों को साथ से यह साथ को जो है थीरी से मुल्टिप्लाइ करना है और यह 4 को 8 से मुल्टिप्लाइ करना है तो फता है यह 7 3 का कि यहां पर हम लोग लिखेंगे कितना जी 53 तो यहां पे 53 हो गया और यह समझ में यह बताया थे ना चली रेखिए गाब एक और एक्जाम्पल भाई एक्टी भाई यह कि जले से बैठा लीजे दोस्त कोप्रेट कर दिजे बैठा लीजे चले रेखिए यहां पर यहां पर एक और एक और इसे इसक्टर करना कर सकते हैं को अगर आप लोग मिलेगा घुनलाइगा तो क्या मिलेगा तो हां बताईये जल्दी कमेंट करिए बता ये वहुत ही हंता बेरी गुड्च बेरी गुड्च बेरी गुड्च जल्दी बताईय विलों और केल कुलेट करेंब आगे ऊण्लाइन वाले लोग भी आंसर दीजेगा आसू अतूaj सांसर्सी विसाल दीपक पूजा प्रिया जोलू भी है चले ध्यान देजे सभी लोग देखिएगा जी यहां देखिए आप सभी लोग अशा इसका इसका गूड़ा करेंगे वन डिजिट मल्टिप्लाई बाई वन डिजिट इट विल बिकम टू डिजिट यानि कि वन होगा तो बनेगा कितने दिजिट गतरओ याओटफर मतलफी लिजिट साथ सोपू हो कितना जीए अठाइस कुछ एप सत्यूह किन देखिए वन डिजिट मल्टिप्लीन कितना जीट यानि कॉलियर है अच्छ सब्सुन करना है ला कौर्णरे ने साथ पच्छे 25 टू इन्टू फोर कितना एट पैंटिसाथ पैंटिसाथ तिरा लीज तो यहां पे तिरा लीज एनी 43 किलिए रहे क्या हो जाएगा किसी को डाउट नहीं है यहां तक डाउट नहीं है हम एक और लास्ट इक्जामपल लेंगे और उसके बास हम आगे अध्याशन कि मफ घ्राइब तुरंथ जल्दी से बैट जाईए ताइम पे आना है 645 टाइम में आपका ठीका ना क्लास का 645 मेरा इन करने का टाइम है आपका इन करने का टाइम है छे 30 लेकर 1645 के बीच में 50 मिनित में आपको बैट जाना आ कर ठीका ना चलिए देकिए हाँ ध्यान देज़े सभी लोग तो यहां पर हमें काफी इजी एक्जामपल ले रहे हैं ठीक है ना 203 multiply by 102 सपोज इसको multiply करना है कर सकते हैं किजे किजे सभी लोग ठीक है करिए हो गया हो गया क्या अपर तो सब्सक्राइब दोना में दूर बैठें आप इदे रहे हैं और इदे रहे हैं इतना जगाया अठीक चले देखिए तीछ वाले लोग देखना बाप देखिए अचे बताईए इजा देखिए गासा भी लोग थे इंटू टू पू तीन दूना छे तीन दूना कितना जी चे शे लिखें कि जी रहे जी रहे जी रहे यहीं चीज जीखना है डो आंक बनाना भई पाई जीर छे लिखिएगा इसका कुछ मीनिंग है बट इसका कुछ में यह बीच में आएगा तो इसका कुछ मेनिंग है बट इसका ये 0 जो है last में होगा, last में कोई इसका significance नहीं होगा, इसको नहीं भी लिख सकते थे हम लोग दो दूना चार, तीन एकम तीन, चार तीन, तर साथ लिख देना, साथ के 0 साथ, बेरी हुट, 0 साथ, अब समझ गए, मेरा आंसर है 20706, क्लियर है ना, चलिए, आशा एक बात समझना है, फिरे बोला जाता है ना, कि बुंद बुंद, बुंद बुंद क्या भरता है, घड़ा घड़ा की तलाब, भुंद भुंद तलाब भरता है, घड़ा भरता है, घड़ा, ठीक है ना, घड़ा भर एक तलाब ही बर जाएगा, आचले रेखें इतार देखें अब, अच्छे देखिएगा, हम लोगों 302, मल्टिप्लाई, बोलने नहीं है समझना आ अपकी बार, 302, इन दोनों को भाई मुल्टिप्लाई करना हम लोगो नहीं पेंच लाइए इतार देखिए अच्छा एक बात बताईएगा कैसा करिएगा दो गूड़े दो बराबर कितना चार की 0404 दो अस्क्वाइर दो गूड़े दो दो अस्क्वाइर जीरो चार तिलियर है अच्छा पता प्रेकर मत्लब कितना है जी बारो एक के लिए हर लिःशन माल गढ़िए तीन दो नहीं च्छे यान यरAD यह से इन है कि गुड़े दू तीन दूना च्छे दूबर आएगा तो हम ऐसे भी कर सकते हैं कि तीन दूना च्छे दूना बारा नहीं समझें हम दूबर ऐसे करें एदम आप लोग एकदम केफुल हो के सुनिये ठीक ना इदम देखे साधानी अच्छे साथ समझेगा ना पसेलेक्शन छोटा छोटा गैप बना के चलिएगा सुचिएगा कि यह ओला नहीं समझेंगे तक क्या हो जाएगा अगला समझ लेंगे तो यह हो गया ऐसे एक दिन और हो जाएगा फिर जाने का आदत लग जाएगा यहीं बड़ हैबिट होता है क्या चीज़ कि आपको कभी मन करेगा कि अगला एक दिन दो दिन बाद पिसरे दिन बाद क्या होगा फिर मन में आएगा क्या मन में आएगा कि क्लास में फिर आज आने का मन नहीं क्या रहा है चाहे स्चाहिए आज में आइज बन गलते हैं उज़े 오े जी नहीं है आगःगा उस्य विधोर आनम पर मलत थो फिर एक ताइम आये का आई जैंव हो थो फिर जाने का मैं आघ नहीं समझते है निगेटिव फिंकिंग ठीक है ना उसके वाद से ऐसा होगा कि फिर से क्लास छोड़ दीजेगा और उसके बाद से पढ़ाई आपका क्या होगा ये हम एकदम इंस्पेक्टर बने रहेंगे तो क्या होता है धीरे धीरे जोग हर इंस्पेक्टर बने लगते हैं ही चेहिकत में हैं बस यहीं कमी हम लोग का ठीक है ना तो चलिए देखिए हम जो बोले उसको सुनिये ध्यान से टाइम पाईए लोग एकदम टाइम पर 6.45 आपका टाइम नहीं है आप लोगा टाइम कितना है 6.30 6.30 में क्लास इन करने का टाइम है I request each and everyone please come on time हम आप सबसे request कर रहे हैं क्योंकि हमको बहुत पढ़ाना है हम 6.45 में एकदम मेरा टाइम रहेगा 6.46 मेरा टाइम रहेगा 6.45 में हम क्लास में मेरा पैर इन हुए आएगा तो हम इसलिए आपसे चाहते हैं कि आप लोग 6.30 से 6.45 के बीच में इसके बीच में आप आकर बैठ जाएगे प्लीज मतलब last आपका आने के time 6.45 मेरे बाद मतलब क्लास है क्योंकि हम लोगा क्लास है यह आपका क्लास है मेरा क्लास है इस क्लास को अच्छे से चलाना हम सबका काम है, हम सबका जिमवारी है, आपको प्रेट कीज़ेगा, तो ही जाकर हम टाइमली कम्प्रीट करेंगा, अभी तो हम स्लो चल रहा है, डरियेगा मत, ठीक है न, हर चीज समझे में आएगा, कितना हो फास चलेंगे तो, लेकिन पठाना बहुत ज्यादा है, ट टाइम पाई ये लोग, और कभी क्लास मिल श्यादा कीज़ेगा, ठीक है न, है चलें रहेते है, हम क्या बोले, टीन दूना छे, टीन दूना छे, ता ज्टू बार छे आया, त्छे दूना कितना आजी, बार, इसको ऐसे भी कर सकते थे, टीन दूना 3 2 6, डुना 12, 3 2 6, हम जाते ही कि एक बड़ और रहेगा, तो 3 2 6, डुना 12, डायरेक्ट हम यह आपर कितना लिखेंगे? 12 लिखेंगे, actually, actually हम आपको जो समझा रहे हैं वो समझे नहीं आप, यहां पताइए 2a squared अर्यारा स्मझ में अशा 2a squared क्या लिखोगे बही क्या लिखिएगा 0 4 की 4 अशा ज़ी लेगो अशा कितना लिखना है 2 अंक अब बीच में कितना अंक 2 अंक अशा Last में कितना अंक 2 अंक तो लास्ट में 2 अंक जी कहना अब ध्यान दीजिए आपसे भी लोग अब अच्छा एक बात बताइए 2a² 0 4 अच्छा एक बात बताइए 3 into 3 3a² बोले थे हम 3 into 3 3a² 3a² का मतलब 0 9 या 9 लास्ट में हम 9 भी लिख सकते हैं तो आप बताइए 3a² कितना अरे बोले ये 0 9 अब बीच में कितना अंक बचा है दो अंक ध्यान से सुनिएगा ध्यान से सुनिएगा 3 2 6 6 2 1 3 2 6 3 2 2 बार तो 3 2 6 2 बार तो 3 2 6 2 बार या 3 2 6 2 बार तो 3 2 6 2 कितना जी बार अरे आया समझ में कर लिजेगा कि नहीं कर पाएंगे अगर कर लिजेगा लोग 4 0 7 का a square आप within seconds बताईए जल्दी बताईए हम तो एक साइट से बोल देंगे आप लोग भी बोलिए 16 56 49 बेरी गुड बेरी गुड दिखाईदे आपको चलिए क्लास मत छोड़िये लोग प्लीज और टाइम पाईए लोग आपके आपके आने के एक मिनट के वह जास है देखिए हम लेट हैं हम पुरा बैच लेट हो गया उन फुर्ण नहीं मानिएगा लेट सभी बच्चों को हम बोल रहे हैं मेरे माइन में यह आए आपको वह बढ़ियास नहीं समझाए हैं मेरे माइन में अचल रहा भी और यह बढ़ियास नहीं चमदें समझे तो इसको समझेने में हलका वह फूरो जो आ गया है सभी है स्टूडेंट वह फूरो आप में नहीं आया होगा ठीक है ना तो फिर एक बस समझे लेकिन कल से टाइम पाइए प्लीज मैथमेन आप एक सेकंड छोड़ियेगा तो कई ना कई थोड़ा सा लेप्स करेगा अरे शोला जी अशा बताईये साथ चोग अठाइस अठाइस दुना चपन तो यहां पर हम लिखेंगे 56 किलिए रहे क्या आशा यहां तीन आंक आया होता तो कितना आंक लिखते लिखते दो आंक आईदा सोला के जब्सक्राइब क्या हो जाता है सटरा किलिए रहे हैं आशा बीच में बीच में क्या हो जीरो लोट कीजैंटना आप लोग बीच में जीरो बीच में जीरो हो तो ऐसे हम करेंगे हूं लाज помощ के चलिए अम ऑगर दोस्त कि चलिए देखिएगा आप सभी लोग देखिएगा यहां पर हम लिख रहा है अच्छा एक हम एजामपल और दे रहे हैं आप लोगों जस्ट पर प्रैक्टिस कि आप लोगों को बताना है 708 का स्क्वायर का भेलो क्या होगा कि आपने बनाए बेरी गुड़ बना लिए क्या होगा पीछे वाले दोस्त बना लिए क्या लाएं आप लो ठीके चलिए देखिए इदर मेरे तरफ एक दूस्रे की तरफ नहीं देखना है मेरे तरफ देखिए सभी लोगे देखिए इतना भी समझेंगे एज़ां घ्राधर फिर से देखना है बार बार समझना आ है ठीक ह offenders आठीक ना देखिए आठ अस्कॉार कितना जी 63 के लिए अचे बाद बिता प्रोइस होता है इधर से किया थो प्रोशने लिए के लिए लें आले हम समझाने के लिए वैसे किये थे लेंगे सभी प्रोसेस इधर से इधर बढ़ना है हम इधर से इधर बढ़ेंगे अब ठीक है ना तो बताइए आठ रे स्क्वाइर कितना 64 सब्सक्राइब का सब्सक्राइब कर लीजेगा हम एक और एक्जामपल देते हैं लास्ट इक्जामपल इस टाइप का 908 का स्क्वाइर इधर केल्कुलेट आटे स्क्वाइर कितना जी 000 रहे खर पूए बड़े 1च नाकिशri ऑस्क्राइब कर दना कितना जी 45 ऐसे फसक्राइब केूफ केल्छ ऐसे हाथ में एक अरे एक अशाबत है ये नो का स्क्वायर एक आसी आई एक आसी है एक 82 तो यहां पर हम लिखेंगे 82 कि लिए रहे क्या है किसे को डाउट नहीं नहीं है आगे पर जाएं ध्यां दीजेगा इस एक पर और ना समझाएं हाँ देखें यहीं दिकत होता है देखें कोई बात ने समझे अच्छे से 8 स्कॉयर 8 स्कॉयर 64 ठीक है 2AB ठीक है ना 9 8 72 72 दुना अब आप से नहीं हो पा रहा है कोई बात नहीं है 72 इंटो 2 करिएगा तो हो जाएगा 4 144 ठीक है ना 144 का कितना दो अंक लिखना है तो 44 ठीक है ना केरी कितना होगा वन उसके बाद बताईए 9 का स्कॉयर करेंगे तो 9 स्कॉयर 81 81 81 में एक जाकर जुड़ जाएगा तो बताएं कितना हो जाएगा 82 समझ गया है पुषना है अगर नहीं समझ में आएगा तो मेरे से ड़िएगा नहीं ठीक है ना फुषने के लिए बुड़ा पाजाद है लेकिन डिस्टरब करना टार्गेट नहीं होना चाहिए किसी किसी का intention होता है class में so करना, कोई कोई दिखाने लगता है, ठीक है ना, वो चीज पसंद नहीं है, कोई कोई को डिस्टर्ब करता है, class disturbed नहीं होना चाहिए, बाकि आप, आपका intention सही होना चाहिए, और आपका intention सही है तो आप मेरे से पांचो बार पूछ सकते हैं, हमको दि कितना अंग था, कितना अंग था, तीन अंग, चाह तीन अंग था, सुनिए, तीन अंग था, लेकिन बीच में वो condition था, कि बीच में क्या होना चाहिए, जीरो, तो क्या सभी तीन अंगों का a square आप निकाल सकते हैं, क्या सभी तीन अंगों का a square निकाल सकते हैं, नहीं, निक ताके वहां पर कुछ और लाते हैं और उसको सिखते हैं कि उसको हम कैसे निकालेंगे, ठीक है ना, हम एक बहुत एजी एक जामपल, 3,1,2 का स्क्वाइर हम निकालने जा रहे हैं और एक दाम मन से समझेगा, हम बहुत स्लो बताएंगे, बाद में बहुत फास्ट आप कीजिए एक बार में देखके बूल दीजेगा, ठीक है ना, लेकिन हम पहले सुबह बताएंगे, ठीक है ना, देखिए आप, देखिए, तीन पार्ट में, हम अभी समझा हैं, तीन पार्ट में, पहला पार्ट ब्रैक अलर से है, दूसरा पार्ट ब्लू है, ये लास्ट वाला रेड ह ठीक हा ना तीन पार्ट में जो मरें रहा हैं जीरो होता हुझाली हैं तो क्या करें कुछ नहीं करना है सदी है अब यह सुचिएगा ना यह सुंची एगा कि लिए फौरेंगे चलिए तीन से बार ज्याद है तो बार लो लेके चलिएगा हम तो टीन तरीका है मेरे पास लेगन हम पहला तरीका फैर है वो बेस्ट है ठीक है ना 12 का A-square बताइए 114, 144 तो 144, 144 यहां पर एक आएगा अगा, अगे रहे कलियर है गरे कलियर है ना दोस्त, अगला देखिएगा अच्छा इसको हम माने हैं तू, आये माने हैं A, ये माने ही क्या चीज भी? तो अभी हम किये को B square फर्मूला होता है A plus B का whole square A plus B का whole square कहता है A square 2AB और क्या चीज? B square तो से पहले B square करते थे तब 2AB करते थे A square करते थे अरे करते थे थे ना देखेंगे यहाँ पर तो यहाँ पर हम B के जग़ाँ पर दो माने है कि 12 माने है 144 का क्या चीज? 44 हाथ में कितना? 1 अब बताइए यहाँ पर क्या होगा? 2AB अरे होगा जी आपको बताया थे कि इधर सीधर जाना है पहले B square तब 2AB 2A बताइए 2Ti 6 और 6 गुड़े 12 72 आप 72 आएक बोलिये लो 37 अरे कि लिए रहे इतना? आशा लास्ट में बताइए क्या होता है? अरे लास्ट में क्या होता है? A स्क्वाए एक जगा पर क्या है? 3 3 A स्क्वाए 0 नो लिखना है लेकिन चुकि 0 इदार आएगा तो कोई उसका मिनिंग होगा नहीं तो हम यहां पर क्या लिखेंगे? 9 यहां 0 लिखिए यहां न लिखिए बात बराबर है यहीं आपको आंसर है नोट कीजिएगा भेरी हूड जो लो भी ओनलाइन है आप लोग आंसर देते रहिए और भी तरीका है बहुत तरीका है ठीक है ना? दो-तीन तरीका है मेरे पास भी लेकिन जैसे हम बता रहे हैं वैसे बनाईए वो ज़्यादा अच्छा रहेगा ठीक है ना? हो गया है क्या? चलिए देखिये आप लो समझ गया है अचलिए हम एक देते हैं उसको बनाईएगा अप लो बनाईए गा लोग बताईए बनाएगे सब दो-सौण नीस का इस पर नकाल सकते हैं आप लो आशा ये दो अंकोगा है कि तीन अंकोगा तीना कोगा बनाई बेरे गोड़ बेरे गोड़ बनाई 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 बनालिय नाओ हो गया है चलिए देखिए इधर आप लो और हम दे रहे हैं दस सेकंड बनाई बिस सेकंड दे देते हैं चलिए आराम से बना लीजिए आरे इस चालिस सेकंड आपके पास बनाई आराम से जो लोग कमजोन है वो टेंसर बनाते हैं ताइम में नहीं मिल रहा है तेसले ज्यादा टाइम दे रहा है है अपर ही भाइज करते रहे एक है ठीक न आप जो है जो है बेशिक टेस्ट वन जितना पढ़ाई हो चुक है वहां तक करब टेस्ट वन हुँआ अगले आथ दिनमाहिए रही है ठीक न अगले आठesz दिन को अंदर सें सर्प्राइश होगा ठीका ना, क्लास में आप आएंगे, क्लास में paper on हो जाएगा, आपका application है ही आपके पास, सब लोग exam देंगे यहीं पे, ठीका ना, 20 मिनट का paper होगा, बागी पर हाई होगा, 20 मिनट में exam देना है, submit करिए, ठीका ना, तोर surprise test कभी भी ले लेंगे, ठीका ना, test होगा, test के साथ में prize भी रहेगा, top 10 के लिए prize रहेगा, top 10 के लिए क्या रहेगा, कुछ ना, कुछ हम जोता है, जो है, क्या करेंगे, आप लोगों को appreciate करेंगे, ठीका ना, ताकि आप और मन से पढ़े हैं, ठीका ना, top 10 को, जो top 10 में रहेगे उनको कुछ ना, कुछ प्राई कि 19 को बलीए लो 19 को जी 19 को प्कड़े ना 19 का स्कॉर प्लीए 300 भेरी फिरीगोर जैना इस एक शर्थ हाथ में हाथ में कितना है थीन है अशा बताए कर दोट दू ना चार तू एट बी के जगए पर क्या है कि बीके जवाब पर एक है कि नौ है हाँ उनिस है तो पताए टू ए बी तो दूना चार आउने इस चोग को ची हट्थर अच्छी हट्थर तीन सेवेंटी नाइन तो सेवेंटी नाइन हम लिख दें यहां पर अरे लिख दें आशा बताएए दो स्क्वार जीरो चा अब तो समझ गए होंगे समझ गए हैं ना कि कोई डाउट है नई डाउट है ना चलिए देखे देखे इधर आब अचा एक बात बताएए हम आप लोगों को पढ़ाये थे हम आप लोगों पढ़ाये थे दो अंकों का टू डीजिट का एस्वायर निकालना हम सिखाय थे हम एक बहुत ईजी तरीक आपको बताया थे कि स्वायर वी बीडे स्कॉर आप गया ऑख लिए बीच स्कॉर फिए ना व Zaris सी तर लिखते थे साध घुर अνचास का हात में अचा यहां एक एक हगों का लिखते थे यहां या लिखते थे यहां यहां अएक हगों को लिखते थ तू ए बी दो ती आई, छे सते, अब दे आलिस चार, छी आलिस का, हात में चार, तीन स्क्वार, और नो चार, ये बताये थे क्या, अरे बताये थे ना, सुनिए साही से, मन से सुनिए, जिन्द्गी बदलने वाला है, बस, यही धिया रखना है, जैसे माल लीजे भाई, और त रिकाइण बंद कर दिजी, पीछे, सबसे लास्ट बैंच पर, रिकाइण बंद रखे, चले देखे, यूटीब पर नहीं पढ़ा देते हैं, चले देखे, एदर आठ, आठ का, स्कॉय Κiतना जी? चոर और, चसर का कितना? चार, चोन सर का कितना? चार, इसके बाद एक हाथ म कितना है छे तू ए भी दो चोगा तो चोगा आठ, आठचाटाई 6 अचल सअест सच बोलिये सतर ना यहां से आठ इसपा चॉइचार लिखे हैं छे बचा हुआ था सब चोगर चॉआ निक्त शे बचा गया हुआ है कितना 7070 को क्या लिखेंगे जीरो हाथ में कितना साथ 4Sqr 16 आ 167 बोले लो तेज़ जी अरे हां कि ना अब कहिए अगर सब्सक्राइब क्यों कर वारे जो तेज बच्चे हो तो यह भी सोच रहे होंगे कि चलिए वैसे भी ठीक है लें हम वैसे थोड़े निकालेंगे पचास हो काई स्क्राइब है तो फचीशौ 2 और 1500 क्यों टेइस्वरा अधोशा-थोष्टी फट पालाउडा नीकाले ना स्कूर्स पातिजया को और दो को कजब निकाल पाईएगा तभी तो बढ़िया से तीन अंकों का निकाल पाईएगा हम दो अंक नहीं सिख रहा हैं हम स्कूर्सिख रहा है कितना या तो कि तीन आंकों में दो आंकों की जड़ütfen है अगर मां लीजिए कि हम लोग को निकालना है 746 का A² निकालना है अभी हम 312 दीये थे तो आप फटाक फटाक 12 का A² 322 का A² 244 बता दिये थे 319 दिये थे तो 19 का A² 361 याद था लेगिन अभी बार हम 1746 का A² तो च्छी आली से स्क्वाइर निकालने आना चाहिए तेजी में या च्छी आली से स्क्वाइर याद होना चाहिए दोनों में से कुछ ना कुछ होना चाहिए अरे हां किना जी, अरे हां किना, अब बताइए, 46 स्कोर बता सकते हैं, बताइए, 46 स्कोर बता सकते हैं, अशा 46 स्कोर, 50 से कितना कम, अगर 50 कितना बढ़िया समझाते हैं, दुसरा को टीचर ऐसे समझाता है, बताएं, वहीं चीज़ा कोई दुसरा पहा देगा, हम पहा देगे जमील असमान का अंतर हो जाएगा, ऐसे टेकों मेरा मैच नहीं करेगा सब किसी से, ठीक है ना, टेक भी नहीं मैच करेगा बहुत कुछ, और कुछ मैच भी करेगा तब पढ़ाने के तरीका मेरा यूनिक होगा, एक्जांपल देते हैं, हम ऐसा पढ़ाते हैं, हम ऐसा पढ़ाने का सपस्पा है कि और पेट में नहीं गाएँ, जैसे खाना खाते हैं तो कहा जाता है, पेट में पच्छता है उँव, को कि दाइजेश्लो अभल Simmons के बासे जो उसमें से जो ही भी voitamin आज होता है कि अ यहुद में चैश्री अधिर्छ करदे कि सीरे सीधियां जाए प्लोड में भेजते हैं इसे लिए इतना मेहनद करते हैं अपको हम पह young सुनिए आप लोगों को हम पढ़ाये थे टूपल नाइन का A-square एक रम हला नहीं करना है प्याप से समझना है हम समझाये थे कि 9 का A-square बताई कितना होता है एक आसी अरे बते आशा एक नो का A-square होगा एक आसी कितना नो बचा है दो नो तो दो प्लेस यहां अदो प्लेस यहां यादर आए है हम चाहते तो आपको इसको ऐसे भी पहा सकते थे हम ऐसे पहा सकते हम सिंपल तरीका से बोलते कि इधर इधर सुनो ना घटा दीजेगा हम तक हटा दीजेगा तो जीरो जीरो अब बहा दीजेगा तो नो नो इतना हम बोल देते आगे बढ़ जाते अब उसमें दिकत क्या होता आपको दिकत हो जाता आप जैसे तो तीन महिना बीत था आपको यह याद आता कि 9 का A-square तो एक आसी लिख देना है दो अंग का मतलब दो अंग लिख देना है वे इससार घटाने बढ़ाने का बात किये थे किधर घटाना है किधर घटाना है किधर बढ़ाना है यह माइन में अभी जिस तरीके से फिट है अगर हम सीम्पल बोल दिया रहा थे तो फिट नहीं होता हो सकता आपको लगता कि लगता है कि इधर घ डिव दोन लोर करें, हाईयर पर क्या करें? हाईयर करें. अर्यारे समझें, क्या भूल पाएंगे, जे दिन मरते रहिएगा नौ। जे दिन मरते रहिएगा जिस शास चल रहा है, लास्ट। प्रेट नाणों से स्वाइब जैने कर्दक म्तम स्वाइं तुम सब्सक्राइक है निचालना ooh अधर्त है चलिए छोड़िया जाए हम कहां थे इंधर थे अ इस थे अझय का asks कि वहार रही तो कोई एक चटा देगा होस में आएगा तो तो आप बोलेगा कि 9991 का स्कॉैर बताइए तो क्या किजिए गारी एक मौका स्कॉैर लिख दो उसके बाद लोगर पर लोगर करो और हाईयर पर हाईयर करो याद रहेगा ना हाँ वेसे ही यहां पर आये च्छी आलीस स्कुरार लिखना हम लोगों को एक बार में नहीं लिख सकता है सुनिए कितना बढ़ियां से पचास होता तो पचीस सो अरे पचास होता तो पचीस सो चार कम चार सो कम तब पचीस सो में चार सो रहा बोलिए एक एक एस सो अरे कितना कम है कितना कम है चार चार का स्कुरार अरे बोलिए सोला किलियर है क्या कि नहीं किलियर है सुनिए तो यहां पर कितना लिखेंगे तो अंक सुनिए ही में हैं है दो आंग दो अंग दो आंग तीन पहोता है अरे होता है ना यहीं ना फिर यह स्टेप होता है होता है होता है अब तो 46 स्काइब कितना मन में आना चाहिए 46 स्क्वाइर कितना मन में आना चाहिए मन में लाईए नहीं ला पार है तो सूचिए सही से 46 50 से कितना कम चार कम 50 वोता तो 2500 चार कम तो 400 कम तब 2500 में 400 हो गया अरे बोलिये एकई सो, इसका कव में तो चार कास्कवर कीतना है? 16, 1016 сейчас 16 here, ह कासल यहां पर आएगए अभ इसका आगे देखियेगा, 2AB, 2, A, B, आरा समय में? अब 2AB करना डिफिकल्ट है, लेकिन हम तो चाहेंगे तो एक मौखी कर सकते हैं, लेकिन हमको सिखाना है, हम आराम से करते हैं थीखे, और हम दू तरीका से करते हैं 46 दूना कै है ऐज यह भी नहीं आता है 46 दूना नहीं आ रहा है अरे नहीं आ रहा है तोー कोई बात नहीं 45 दूना मांड एसर काम करना चाहिए 45 दूना 90, एक ज्यादा है तो दूगुना करेंगे तो दो ज्यादा तो कितना बानवे हो रहा है अच्छा नहीं पहो रहा तक अधिक हो जाएगा जैसे अच्छा सुने एक हम कोशन देता है इस पर आते हैं बाद में कुछ शेहरा को देखते हुए कुछ लोग चेहरा मयूस बनाय हुए ह कुछ जो क्या है सब्सक्राइब नहीं चल रहा है इसलिए पता आप नहीं चला है जो भी कम जो हैं कोई बात नहीं है हम बोले थो आपको सेखने घर कुलास में बॉले थे सामी बिवेकानन का स्ट्रेटमेंट बोले हुए थे उसमें ये बात बोले थे कि वाट रिव तोड बताया थे ना, आज आप थुआ सा कम जोड भी हैं, तो पीछे थुआ खराब काम किये हैं, नहीं बढ़ियां से काम किये हैं, बढ़ियां टीचर से भेट नहीं हुआ था, बात आवे से वज में, या आप मेहनत नहीं किये थे, कही नहीं कमी रह गया था, लेकिन, वाट यू आप मेहनत करेंगे, तो यह 46 x 2 नहीं होगा, क्या, यह तो होगा ही, होगा कि नहीं होगा, बात आवे से वज मेना, तो इसे घबडाना नहीं है, हम एक कोश्यन आपको देते हैं, उस कोश्यन का अंसर नहीं देना है, क्या है? उस कोश्यन का अंसर देना है कि नहीं देना है, आप पूरा कोश्यस कीजिएगा है कि हम आंसर नहीं देंगे, ठीक है, मन में गाना होना सोचिए, कोई मोभवी के बारे में सोचिए, कुछ भी सोचिए, मेरा कोश्यन बस सून लीजेगा, लेकिन आंसर मन में भी मत लाइजे आपको आंसर नहीं देना था, कितना भी आप अपने आपको रोके, आपका मन, आपका दिल, हर चीज, आपका नस, आपका हाथ, आपका मुँव, सब आंसर दे चुका है, आपके हर जगा पे साथ है, अरे हाई की नहीं है? इसको क्या बोलता है? प्रेक्टिस, बश्चपन में यही तीन और साथ को जोड़ते थे बाबू, तो ऐसे करते थे, जब छोटे थे आप इतना छोटा, तीन ले लेते थे पाले, तीन को हो गया है, अब चार जोड़ना है, एक, दो, तीन, चार, अभी पता नहीं चलता था, फ तीन, चार, पांट, छे, साथ, साथ होता है, ऐसे बताते थे, अरे आफी लोग तो थे, हम भी ऐसा किये है, आप भी किये है, किये है कि नहीं किये थे, क्यों, क्योंको उसमें हम सीख रहे थे, प्रेक्टिस नहीं किये थे, अरे हाँ किना जी, हम उसमें प्रेक्टिस कर रहे इसलिए 3 प्लस 4 जोड़ना में रिफिकल्ट था लेकिन चुकि हम लोग अब जब जोड़ते हैं जब भी जोड़ आता है जैसे माली हम 3, 4, 2 दे आई यहां पे माली जोड़ने में 2 प्लस 1, 3 इतना बार कर चुके हैं 4, 2, 6, 3, 7, 10 इतना बार कर चुके हैं इतना ना प्रेक्ट कीसे कुर्टे हैं कि हम बोले कि 3 प्लस 4 हम बोले ते कि नहीं दे लेकि अलौ र जगे आपके शरीर में ब्लड में नस में शांसों में रूं में हर 400 तथा μ 252 हम तो बोले थे कि नहीं देजिए लेकिन आप23 आमसर मूंस नहीं न बोले लिंपा सरी अपषी में आंशर देच था मैं ठान अंगर जैसे एकन को से शिखे थे कि अपर प्रेक्टिस करते कहलें अचौर्ण बड़ेंगे शड़े जोड़ेंगे तो अच्छ जोड़ेंगे, श्रॉच जोड़ेंगे, वह भी हम दिज़ते हैं, आच्छ तेयरों पहले हैं, एन रेज जोड़ेंगे, बटीस ए तरिस बटीस इस वह पी तीर है, नहीं है। यह भी होता है, माइन ऐसे नहीं काम करेगा, तो ऐसे सोचे, ऐसे नहीं, ऐसे जोड़िए, अगर हम बोले कि 32 प्लस 36, तो आप जोड़िए 30 प्लस 36, माइन बहुना चाहिए ऐसे, आपना माइन मेंटल कल्कुलेशन, हम तो किस पर वर्क कर रहे हैं भी, मेंटल कल्कुलेशन, 32 30 प्लस 36, जैसे माइन बाएगा, तो 30 प्लस 30 कितना, 60, आच 6 प्लस 2 कितना, 8, तो कितना हुआ, 60, अब इसी चीज को फास्ट लाना है, हो पा रहा है क्या, हम जो सिखारे हैं, सीख पारे हैं कुछ-कुछ, ठीक है न, जो तेज होंगे तो आप बरदास कीजिएगा, आपके विलें, ठीक है न, चले एक और जोड़ा देते हैं जी, हम अले जैरों को 37 में, हमको क्या करता है, 37 में, 37 में, 37 में, आ हमको 38 जोड़ना है, नहीं पदा चल रहा हमको, कोई बात नहीं है, 35 प्लस 25 si 750, मन में ला रहे है, 35 प्लस 35 siyttad, अरे ठीक है, ठीक है, गाना नहीं गाना थीक है, थीक है, थीक है, ठीक है, चलिए, यथे रहे, थीज ब्लस 25 कितना, 70, और कितना बोले थे, 37 एछा है, दू आत तीन कितना, 5 कितना हुआ, 27, Doing so, let's make a money, जोड़ दिजेगा, जोड़ दिजेगा न, ठीक है, 44 प्लस 35, 44 plus 35 बोलिए 79 कैसे जोड़े आप लो हाँ ऐसे जोड़ लिजे सुने सांथ हो जाए कुछ कम जोड़ बच्चे हैं उदार से बेचारे ऐसे हो जाए 44 में 35 जोड़ना था तो हम 40 माल लिए 4 उदार से निकाल दिये इसको दे दिये तो 44 का 4 निकाल के इसको दे दिया ये बन गया 39 ये बन गया कितना 40 अब दोनों को 40 40 माने 80 ये वो एक कम था तो अशी की 79 79 ये जिस फिल होना चाहिए ये क्या होना चाहिए फिल होना चाहिए फिल हो पा रहा है पीछे वाले लोग हो रहा है 44 44 plus 35 4 उदहर मन मैन आना चाहिए से मैन मेनन 4 उदहर बचा 40 चालिस और से अच्छा 4 उदहर नहीं होना चाहिए कुछ और होना चाहिए , होन तालीस हो गया यह खाम है 20 हो यह माहिन में आना चाहिए ऐसाण है न !!! एक जोडदे 500 टीजेगा जोड़ के लो..? अन्थावन में जोड़ना है बहतर और यर्दूस का लाक इसको दीजिए बहतर वाला दूसको डीज़े साठ्वा संटाथ प्रस सतर नहीं कर सकते हैं ए सब्सक्रण अजी अधैसे जोड़ियेगा प्रैक्तिस ठीक है ना क्राइब करेंगा वैसा ही रिजल्ट होगा ठीक है ना सिंपल चलिए हमाते हैं जी कहां से कहां लेकर चल गया हमको हम रिदा थे आज यह चलिए बता है छी आली से स्क्वार्र है बोलिए है कितना एकाई सोल है एकाई सोल में क्या लिख दिये बाबू सोल है क्या बचा है एकाईस को भी करना है तर्प्रेवी दो तरीका से एक दो साते चौदा गुड़े 46 कर दीजे है हम को तो बढ़ियां लग रहा है कि 46 दूना बानवे गुड़े साथ मन में बैठा लेंगे बानवे गुड़े कितना है जी साथ यह हम लिख रहे हैं आपको समझाने के लिए हम इतना भी नहीं लिखेंगे ति एक अंका गूड़ा दो अंको से वड़ा सात दुना बोले साथ दुना चोओदा चाओदा एक पंदरह एक हासल था ईको जोड़िए यह जोड़ी 14 14 15 15 हाथ में एक अशा बताईे साथ मावा साथ मावा अपिर सठथ दू इस बोग ये मैं सट आपैसर एक छाठड का शे हाथ में से समझ पा रहे हैं अशे लास्ट में पताईए क्या करेए साथ स्क्वार साथ स्क्वाइर उन्चास अच्छे पच्पंड तो यहां लिख मेरा आंसर यह है समझ पाया है बाकि यह सब क्या है हम जो कैलकुलेट किया हो सब जो आया है ठीक है ना अच्छा पते 46 स्क्वाइर कितना एक 116 परसोनर सो निकाल रहे थे 46 स्क्वाइर बड़ी मेहनत करना पढ़ दाता तो यादे है वैसे कल 346 भी याद रहेगा जो याद करने वाले हैं जो मुर्ख है जो मेरा एक परसेंट फॉलो तो तो कुछ नहीं होगा घर पे जाके दस हम बोले हैं कि आने के समय आधा घंटा डिविजन जाने के बाद आधा घंटा बस एक घंटा हमको देजे पर दे आप घर पे था हम आपको आधा देए मं मैध में याद रहेगा हमको जीनी में किatना भी चाहिए जाहिए तो कि दライ कर देंद नहीं करवा कर जिसका रिजट आप चाहते हो कि नहीं हो इससा सब्सक्राइब इंस्पेक्टर बनेगा, रुखो, खर आपटीचर पस ले जाके इसको छोड़ देते हैं, तो उसका नहीं करवाएगा, बाकि जिसका रिजल करवाना होगा उसका तो मैंने पास करवाएगा, भरे कितना उडाटेंगे, इसलिए कि पढ़ाएंगे इतना सुपर कि कोई नहीं प कि 724 स्क्वार बताना है जी, बेरी वूड ओलाइन जितने भी लोग पढ़ रहे हैं, आपका कमेंट हम देख रहे हैं, आप टेंसर मत लीजेगा, करे करे जल्दी करे करें, चल् Strategy इप मेरे तरफ देखिए अब, च्छोड दीजे मेरे तरफ देखिया प्लीज, आप लोग बेंसरा बंद किजिए मेरे तरफ देखिए सभी डिख नहीं कोई बात नहीं है, किसी और से नहीं समझेए, मेरे से समझेए, क्लास में सिर्फ मेरे से समझना है सावा घंटा मेरा है किसी और का एक परसेंट हमको इंटरॉप्शन नहीं चाहिए आपका सावा घंटा मेरा है 6.45 से आठ इसमें किसी तरह का डिस्टरब आप अपने आपको मत किए जब अस मेरा बात सुने आप सही से आप हमको इतना हुज अमांट पे किये है उसके बदले में हम प्रॉमिस किये हैं कि तीगुना चोगुना आपको लोटाएंगे इन टर्म आफ नॉलेज इन टर्म आफ ठीक है ना इन टर्म आफ नॉलेज डिसिप्लीन संसकार, कल्चर, यह सब सिखाएंगे हम आपको जितना पैसा दिये है उसका चोगुना हम आपको देंगे वसूली है, सही से, सिखिए ठीक है ना? चलिए रहां दीजे आप हम सबसे पहले लेंगे 24, हम यहीं समझा रहे हैं तो 24 स्क्वाइर हम आपको 24 स्क्वार 566 का उससे तो बहतर यह लग रहा है कि 24 दुना, 48. 48 गुने कितना जीस साथ improv, 48 गुड़े कितना जी साथ हर जगर देखे टाइम बचाने का हम उपाय बता रहे हैं दोनों तरीका से आंसर सेम आएगा लिए आपको टाइम बचाने का हमेसाथ हान रखना है जेनल कंप्रिशन है तो बताइए दो गुड़े 24, 48, 48 में 8 बाद में होता है, 4 पहले होता है उसमे क्या है, 8, 7, हम देख नहीं रहे है उधर, अभी उधर में देखे अब, मन में रखे, 7 गुड़े कितना जी, 48 तो बताइए, 7 वाठे, बोलिए बाद लो, 7 वाठे कितना, 56, अशा, 56 में ये 5 जोड भी देते हैं, इसको क्यों रखेंगा, जोड देते हैं ना, तो 56, बोलिए एक साठ, एक साठ का कितना, एक हाथ में कितना, 6, किलियर है, अशा, बताइए, तो हम किये थे, 7 वाठे, 56 कर चुके हैं, अब बताइए, क्या करेंगे, 7, 24, 49 में 8 है, या बीच में 4 है न जी, तो बताइए, 7 चोग कितना, 28, 7 चोग, 28, अच्छा, 28 अच्छे, बोलिए, 34, 34 का, 34 का, 4, अच्छा, दो अंग हुआ कि नहीं हुआ, यहाँ दो अंग पहले लिख चुके थे, अब दो अंग हो चुका है, 34 का हम चार लिखे है, हाथ में भी कितना बचा हुआ है, तीन बचा हुआ है, क्लियर है, अच्छा, लास्ट में बताइए, 7A स्क्वार कितना, जी, एक और दें, करिए का, अच्छे सुनें, किसी किसी को 24 का स्क्वार याद नहीं है, तो कोई बात नहीं है, ऐसे करिए, सारा इंतिजाम करेंगे हम, ऐसे करिए, है चूवित से स्क्वाइर हम अलग नहीं निकालेंगे इसी में सब कुछ करेंगे हम मालें लेंगे दो अंक्वो कगोड़ा एब इसक्वाइड डूबी एसक्वाइड प्लेट पिए एसक्वाइड चार इसक्वाइड 16 का कितना चे सम्झो बाबु अ स्वाज 16 का कितना है जी छे हात में एक वी था चया दुबर सब्सक्राइबbaum को जाएं दूरा चार चार चाहुइस का चार गौनिक लिखना घ्रें रहा है फाचसर रख लिये दो अंक लिख चुका है नहीं समझेग और ऊसके बाद उसके बाद, दो साथे चोवीस, आड़ तालिस, आड़ तालिस हम साथ से कर देंगे? करेंगे ने जी, जो आएगा लिखेंगे 5 उसमें जोड़के, यहां पे तालिस लिखेंगे, तीन हासिल आ गया, और साथे स्वारून चास, उन चास, तीन कितना जी? 22 हम यह समझाए कि माल आपको दे रहे हैं उसको करिए गुड़ा करना तो सिख लिए हैं लगभा कुछ-कुछ और सिखेंगे भी तीन अंकों का तीन अंकों से कल सिखाए थे ना ठीक अच्छ अच्छ कि अच्छ कि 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 चिले ध्यान दीजेगा सभी लोग दिख रहा है ना नहीं दिख रहा है अच्छा ठीक है हम बजा किये थे नहीं पता चला था क्या उतना में कैसे दिखेगा कि अभी नहीं दिखेगा क्या जे इता फट रहा है अच्छा कोई बात नहीं है घबड़ा ही नहीं हम उपाय करते हैं हम उपाय करते हैं घबड़ा ही नहीं कि कि अब इस उपाय हो गया नहीं अब ठीक है ठीक है अच्छे लिए ओके एक एक दिखवास हम लेंग्वेज वहला प्रॉड़म लेते हैं उसको भी करते चलिए इजी हार्ड सब मिलाकर पढ़ते हैं ताकि दोनुचीज होते रहे एक साथ में कि आप कोश्य नंबर वन देखिए मल्टिप्लिकेशन का कोश्य नंबर वन देखिए सभी लोग कि यह वाला सीट जो है ना दोनों लेंग्वेज में है जी लेकिन इसमें जो है ना जो फोटो नहीं लिया गया उसका लागवशन कोश्य नंबर वन पढ़िये सभी लोग पढ़िये लोग दीख रहा है क्या और थोड़ा बड़ा करते हैं कितना बड़ा करवाज़ेगा अब देखिए आप लो अब नहीं दिखाई देगा तो सीरे जो है योगाई होस्पिटल है उसमें जागा अपना आख दिखाईएगा ठीक है ना पढ़िए कोशन नबर वन बाइलिंग्वल है मेटेरियल बसी यह सही से फोटो नहीं आ पाया है क्यों हिंदी वाला फोटो सही साय था लिके कोशन अभर लिकिए आपलों पी में एक लड़का को लिखिये एक लड़का को इक संख्या एक लड़का को एक एक संख्या 423 में एक अन्य तीन अंकों की संख्या से एक अन्य अन्य मनें अधर तीन अंकों की संख्या का मतलब त्री डिजिट नंबर तीन अंकों की संख्या यानि त्री डिजिट नंबर से मल्टिप्लाई करने को कहा गया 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 और उसने मल्टिप्लाई करके उसने मल्टिप्लाई करके 67789 67789 लाया 67789 लाया इस तरह से इस तरह से प्राप संख्या में इस तरह से प्राप्त मने अप्टेंड नमबर प्राप्त संख्या में दोनु सेवेन गलत है बोट सेवेन रोंग है दोनु सेवेन गलत है दोनु सेवेन गलत है तखा तथा अन्य अंक सही है तथा अधर दीजीट करेक्ट है का मतलब अधर दीजीट करेक्ट है सही उतर ग्यात कीजे सही उतर ग्याद कीजिए, करेक्ट मल्टिप्लिकेशन, करेक्ट आंसर ग्याद कीजिए, फाइंड आउट दा करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर ग्याद कीजिए, तथा इसके हल करने के, इसको सॉल्फ करने के लिए, हल का मतलब सॉल्फ करने के लिए, करने के लिए चर्णों की ब्याख्या कीजिए सारे स्टेप्स को explain कीजिए वहासा हम आंसर तो खहें objective तो इतना ही पूछेगा कि सही answer ग्यात कीजिए लेगिन हमको सिखाना है तो हम क्या लिखिया है कि सभी चर्णों को क्या कीजिए explain कीजिए यह answer है रेर बाला a boy was asked to multiply a three-digit 423 by another three-digit number and he got the multiplication as 6789 and thus obtained number in obtained number both seven are wrong, both seven was wrong, and other digits are correct, find out the correct answer. Continue to get it, quickly. Do not step further. Do not step further. है सबलो कि आप तो खुब बूड़ा पढ़ है गूब आप लोगो आप लोगो गूड़ा करना यह की लिए इसी प्रसार म्ताइब बताई क्या है जी सथ पहला संख्या क्या है तीन अंको का चार सो तेस, एक और ने तीन अंकों की संख्या से गुड़ा करना है, और रिजल्ट क्या मिलेगा बताइए, 67789, देख लिजे, 67789, और उसके बाद बोल रहा है कि सही उतर ग्याद करना है, दो डो 7 गलत है, बाकि सब सही है, तो देखिएगा आप लो, सबसे पारे मल्टिप करना होता सपोर्ज, तो आपको कैसे मल्टिप्लाई करते, कैसे करते, कैसे हम बेसिक तरीका से करते हैं, वो समझे है, 1, 1 जा, 1 इसकल टो 1, 1 इंटो 3, 3, बताइए, यहां पर कितना हो जाएगा, 2, होता ना जी, आशा, उसके लिए यहां से लिखिएगा कि छोड़ कर, 2 एक इसके लिखेंगे, एक के सामने के दो के सामने, छे के सामने है, ठीक है, चार एकम कितना है, जी, 4, 4 ती यहीं कितना, 12, हाथ में एक, 4, 2, 8, 8 है कितना, जी, 9, इतना समझे कि नहीं है आप लो, अरे समझे, अब उसके बाद क्या करते हैं, बताएए, उसके बाद हम लोग आ ऐसे नहीं होता है, अच्छे, पताए, 6, 4, 10, 10 तू कितना, 12, 12 का कितना है जी, 2, हाथ में, 1, 4, 2, 6, 6, 7, और यहां पर कितना नहीं, ऐसे ही न, ऐसे ही न मल्टिप्लाई करते हैं, चलिए ध्यान देजे, यह हम लोग का बेसिक तरीका है, जो बच्पन में आप पढ़े हैं ठीक है ना, अब इसी तरीका से हमको इस question का answer निकालना है, ठीक है ना, ध्यान देजे, इसमें क्या बोला है, एक 3 अंको की संख्या 423 है, एक 3 अंको की संख्या 423 है, इसमें एक other 3-digit number, 3-digit का मतलब 1-digit, 2-digit, 3-digit से multiply करना है, क्या करना है जी, multiply, सुने से इसे आप अब दोस्त, अगर आप multiply करियेगा लो, करियेगा लो, तो step 1 में, इससे multiply 3 में होगा, जो भी यहां पर होगा, उतना गुड़े उतना मिलके यहां पर कुछ मिलेगा, अरे हां कि ना, इतना गुड़े इतना multiply होगे कुछ मिलेगा, इतना गुड़े इतना multiply होगे यहां पर पांच टाइप का है तो पांच और बीस यहां पर कोई जरूरी नहीं कि एक अंक मिलेगा दो अंक भी मिल सकता है अरे हां कि ना जी कि यहां तरवыми जर्ब्त नहीं है है मिलेगा इससे गुरा होगा यह मिलेगा इससे गुड़ा होगा यह हो सकता है कि यहां पर ऑड़ा होदा कर dengan सकता है अजिये यह गिन भी अखयेравствуйте है अधकर बकिस है करिएगा तThere areट हैं आ सब्सक्राइद च्रहिए हो यहां पर लिखें यहां पर लिखें कि पिसरा जबस अ हाटी है तो यहां है यहां पर यहां पर आइस एक आधर बारा होगा तो चार रहुँ बन सकता पर ज्योदुदका है, यहो सकता है कि तीन ही अंग बहने, दोना अप सर माहिन немного के चलेंगे, यहां तेन हैं तो चार अज़ाए कि भी को जो जोड़िये तो यहां पर आईगा और यहां की यहां जोड़कर यहां आईगा यह जुड़न यहां بटे क्या मिला है डीजर्ट में ऐसे हूं इस इंदर से मुलिए ना इधर क्या सबसे पहले ञाइग नाइन यहां पर eight अचा नाइन यहां पर eight यहां पर यहां पर 7 यहां पर 7 उसके बाद यहां पर 6 अगर आया है तो यह वाला digit होगा कि नहीं होगा नहीं होगा तो इसको हम हटा ही देते हैं इतना तो समझ में आगे भाई कि यह वाला नहीं होगा इतना समझे कि नहीं आप लो यहां तक में कोई डाउट यह पूद में अब सुनिएगा एक बात यहां पर 9 होना चाहिए यहां नो होता तो ही यहां पर 9 होता अब बताईए यहां नो बनाने के लिए सूचना है अब हमको कि यहां पर 3 है यहां पर क्या रखेंगे कि से 12 क उलेबा बने वय इंतरी होता है यहां परका छीम करेंगे मल्टिप्लाई करेंगे कि न व बनेगा बुलिए वलिये से एक सद्सेल नहीं होगा चुनिए एक होड़े 3P यंश्य दू पिंट टेवья य८्टियों कि दू तीव तीव चैन रखेंगे तो तीन तरी के नौ बन ग आठ तिरी के 24 नहीं बना नौ तिरी नौ रखेंगे तो ना तिरी 27 साथ नहीं बना दस रखें रख़ा दीजिए आप लोग का बस चलेगा तो आप लोग कुछो रख़ा दीजिएगा अरे एक से नौ तक ना ठीक है तो बताए क्या रखने से काम बन रहा है बोलिये जी क्यों आप क्यों उद्चा है अ की आप क्यों अधास है अ कार विए आप दो चुप रही है आप नहीं पीछे है अब नहीं अब अब बैठ जाया आप बैठें उदर क्यों उद्चा है कि उदास नहीं रहना है, ठीक है, उदास, जीवन में कितना भी कर्ष्ट आजाए, कुछ भी हो जाए, उदास रहना है कि नहीं, नहीं रहना है, अपको यह सब आप मेरा कर्ष्ट क्या जानिएगा, अब यह मानने चलता है, जैसे मानने लिजेए कि कोई बोलता है ना, कोई कोई जैसे हम कभी टेंसर में होता है, तो कोई समझाता है, समझाता है कि टेंसर नहीं लिजे, तो फिर लगता है कि मेरा टेंसर आप क्या जनिएगा, आप मेरे लिए कितना टफ है, ऐसा होता है, हम भी समझ आएंगे, तो। आप ऐसार लगेगा. लेकिन, यह समझ ज़िये, कि जो हम समझा रहे ही वही करह यह बाकी ज़ण टेंशल ले रहा है उसही में टेंसलेने वहाला चीज़ है ही नए अगे जमीर कोई बूस्स्य अहिक है कोई भी सबस्या हो Regional का कर नग पर द्सरे नहीं less कि कि अपने डिल एक तेंसल नहीं बाध कषय संदेर अपने आफ जो प्रोडर्ब्लम है जो तिसे से हांद दिखाए, बोल दिया कि कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है ना, कुछ भी ऐसा हो गया तो टेंसन नहीं लेना है, ठीक है ना, बिंदास रही है, परही अच्छे से, जो होगा आप अपना कर्म अच्छे से किज़े बस, ठीक है ना, हमेशा जो ता है कर्म की कुछ ना है, सही से कर्म कीजिए, अपने अप फल मिलेगा, बढ़ी अफल मिलेगा, बहुत मीठा होगा, ठीक है ना, चली कोई बाद नहीं है, उदास इतना है, हम पढ़ा रही दर तीन इंटो तीन, आ उनके मन में कुछ और चल रहा है, ठीक है तो बहुत है, ठीरी इंटो सही की गलत, सही, आईए सही तो यह सही, तो सही है यह अब, एक स्टेप पुरा हो गया, अब पुरा करिए, तीन तिरी के, नो, तीन दोना, छे, तीन चोग का, बार, इतना किलियर है, एक स्टेप किलियर हो गया, अरे हुआ जी, अगला आईए, अशा बता है, यह सही की गल तो नाना है, तो इतना गुड़े सम्फिंग बराबर दो, क्या लिख्या है, चार, बेरी गुड़, तो चारतियाई, बाहर, घर पर जाके चार कलावा कुछ ट्राई करके दिखेगा, हम यहां पर एक से लेकर नौ तक ट्राई किये थे, आप हो समझाने के लिए, डायेक्ट हम एक, चार दुला, आठ है कितना जी, नौ, चार चोका कितना, सोल, इतना के लिए रहे क्या, यह स्टेप भी क्या हो गया, लास्ट इस्टेप, सबसे इंपोर्टेंट इस्टेप अभी बाकी है, इसको सुन लिजेगा, आपके सामने होगा, चले देखिएगा, ठीक है, देख जब यह गलत इतना प्लस इतना प्लस कुछ बड़ाबर गलत यह पता नहीं है तो यह निकलेगा कि नहीं निकलेगा इने कुछ Miranda आशा विसे इस इस स्रेप पूरेंगे लेकिन यह सही की गजट है अश्रा यह स्वाथिये तो यह हैं ल किस पांग है यह तो यह कितना है जीत आफ है किस सब्सक्राइब तो एक पलáस पांच बढब कितना है। Шए कि हो सकता है ने । अच्छा यहां यह और चांस से बताते हैं, तीन पल से कितना? बोलिए चार हासिल कितना? दो तो भी छे हो सकता है, हो सकता है? तो आप देखिये, अब देखिये मन से, हम एक बार और समझाएंगे, जो उदास आत्मा है, खबराना नहीं बस ठीक है, ठीक है ठीक है, ठीक है, त देखिये, यहां छे हो सकता है? नहीं, क्योंकि छे और एक साथ बन जाएगा, यहां छे बनाने का possibility क्या क्या में है, अगर यहां पांच होगा, तो पांच और एक छे बनेगा, चार होगा, तो चार और एक पांच हो सकता है, हो हासिल आजाए, तो क्या बनेगा? छे बन अर reflected यहां पर चारा सोट दिसे और एक रहो कर एक बार्में पहाडेंगे, पारा परेंगे तो एक गुड 543 7 ब्रहाबर यहां पीलाफ दोना कॉर देंगे तो चार सो टोना कीटना आइब 1 रैट औरफ गुणा करने चैये कि गूना और मारे घुणा करें गूना है छया क्या आप है कऊंया है आए सबस्क्राइब कर टेला कर सुष कि factors यजु क्या अाएंगा हासिल क्या होगा है अब जोड़िये तो नौ आठ अब जोड़िए पर दो नो आग जो नो एकारट तीन चाहर कितना चाहर में एक एक ऐक भू ऑच रिखा जिरी रो आप में एक जाहर कितना पांच आगे कि तना रेच झे अशाब बताइए यह दोनों सेवन जो गलत था उसके जगह पर क्या आ गया जी रोचार तो वाट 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 इस दो करेक्ट मल्टिप्लीकेशन क्या करेक्ट मल्टिप्लीकेशन है 6,7,7,8,9 कि 6,0,4,8,9 6,0,4,8,9 किलियर हुआ है एक बार नोट किजिए जल्दी से जल्दी से नोट करें टाइम हो गया है विसाल स्वेता रोहित प्रसांत नरेंदर खुस्बू जोही अम्रित अकलेस पूजा प्रिया जल्दी आंसर लिखी आप लो लिखे जल्दी लिखे लिखे हो गया है चलिए चलिए देखिए सभी लोग इदर देखिएगा सभी लोग देखिएगा इदर सुनिये मिटा दिये टेंसन खतम अभी तक टेंसन था था न जी बोड़ पर था तो टेंसन था अब टेंसन है की खतम खतम अब फिर से समझेए ठीक है ना देखिए चार स्वतेईस इंटू डैस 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 ठीक है ना डैस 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 भूड़ गूवर बढबर, डैस डैस बून भूड अवट, बढबर या गइस सुन मेर, अच्या Calm एस गे स्टैस से करएंगे तो, जैस डैस ≃ यह दो स्कुश्.. यह दूग हो डैस र माली मिल बेका दो आगपकं एड यहां तो बहुत आसान चीज बढ़ रहा है मैथ में यहां पाचास में पचास इस खुड नहीं किया तीसमें पीस नहीं किया सो में सो नहीं किया, उस समझेंगा कि लुड़का नहीं है, चलिक आदिए, अटरी किसा, कि आखना है, अशे, यहां पर 9, तो यहां पर कितना, बोलेलiban और यहां आठ दूना मुष्णारे दोनों गलत था था यहां आठ यहां पर मोलिये रुप मैजने में करक्म करने यहां इस दोको यहां पर चार त्य आई रहाव मतले तर की तैनलों 17 संगरा Rs यहां छे सो यह उस्से कं बनाना है तो 800 रखेंगे तो सही हो गलत हो जाएगा गलत हो जाएगा किलियरली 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 यहां पर ऊने होना चाहिए उड़े हाँ किthat अभ्यद है यहां पर मिल जाएगे तो 423 औरह धोगा की नहीं होगा अब जोडाएगा तो 9 8 4 यहां पर कितना है चार यहां पर कितना है जीरो चार यह पांच यह वहां सरी दर से छे तो करेक्ट आंसर है 60489 यह मेरा आंसर है कि लिए हुआ कि नहीं हुआ एट नाइन और सी सही था एट नाइन और सी सही था बीच में दिया है यह ओप्सर में दिया है 00, 007, 004, 005, 007 के जगा पर चेंज करना था तो चेंज करके क्या लिखेंगे? 004 007, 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 00 झाल झाल कि अब भी भी नहीं जाना है अब सभी से नोट नहीं किया है करें नोट किज़े जल्ली कर लें नोट पीछे वाले रोग भी कर लिया है चले देखे हम क्या लिखे है हम लिखे कि डॉन टेल पीपल योर्स डिरीम्स डॉन टेल पीपल योर्ड डिरीम्स इस पर हम हाइलाइट इसको नहीं किये थे इसको इंपेसाइज नहीं किये थे हम कि don't tell people your dreams इसको हम a small letter में लिखे थे और इसमें मेरा focus था कि सब क्या है बोले लेटारे, क्या करना है किसी भी person को, people को अपने dreams के बारे में बताना है, कहना है अरे कहना है कि नहीं don't tell people your dreams अपने dreams के बारे में किसी भी person को, people को बताना है, कहना है, नहीं करना है, कुछ कहना नहीं है, डायर्टली क्या करना है, सो देम, क्या करना है, सो देम, सो देम का मतलब, यह दम हाइलाइट एक दम, सब बोल्ड लेटर में और सब केपिटल लेटर में लिखे हैं क्यों, क्योंकि बताना नहीं है, करके क्या करना है, द कि आपने से कुष बच्चे सुनिए को अभी यहां से निकलेंगे निकंद से तो जाएंगे राश्ते में टूल किमर में में चलेगा जलीच Luigi ड máximya इस पार से खुब हो सब्सक्राइब्स सब्सक्राइब इदर के सामज की सबक chilli है कि हन спасибо हा इसे वो immense एक हाऊ कि अब मद एक ममी के आपके सोच्छक के आपकी सोच रहा है है ह अममजांक नहीं dal इतना अपर आप मजाद करके जाईएगा तो क्योंकि जो हम जिस लेवल पाफुल लेगा थे वो लेवल तुर्ण डाउन हो जाएगा मिरे काने का मतलब है आज जाएंगे मेहनत करेंगे कल दीन भर मेहनत करेंगे और फिर कल हम लोग 6.45 में मिलेंगे लेकिन कंडिसन यह है आप सबसे हां जोड मेहनत करना है करिएगा उसके बाद कल आईए प्रोजुटिंटीब इनर्जी के साथ हम पढ़ाएंगे और आप पेसं साथ क्या कीजिएगा पढ़िएगा अरे ठीक है ठीक है ओकर से बाधको आज लोग ठीक है ना हम ऐ और लाइन वाले लोग, आप लोग भी ठीका ना, आप लोग भी एकदम दिल से पढ़िए, करल हम लोग मिलते हैं, छे ते तालिस में, बैठे रहिए, खड़े बोने से महल खराब हो जाता है, हर चीज का रीजन है, जेके हम क्यों बोलते हैं कि बैठे रहिए आप लोग, इसक समझने लगे हैं, आप लोग हमको समझने लगे हैं, आप लोग हमको समझने लगे हैं, अरे हमको समझने लगे हैं, ठीक है, बेरी गुड, तो धिक खड़े होने से क्या होगा है, आप में से जैसे माल लिए, आप दो बच्चे खड़े होगए, हमको को कोई दिकत नहीं है, फिर आप मैं ख़ड़े और प्रीखी घंप फ़हल होने से महुल खराब हो जाता हूं इस क्षमेगा लेकिन कोकुछ नहीं जाएंगा। दिदेंग केला हूं जाना टीक Стolay कि कि यहां इस campus में principal साहब है management है बहुत कुछ है तो सब लोग हम मतलब हमको agreement में लिखा गया है कि आपके बच्चे कोई किसी तरह का छेड़ खानी किसी तरह का बदनासे इस campus में नहीं करना चाहिए तो भी एक अब लोग लेटे जाएंगे वही होता है नहीं का अध्याव के चक्कर में सब्लों बंदमास उजाता है तो अब टेलिग्राम पर सही चीज़ लिखिएगा अब टेलिग्राम पर लोटा का फोटो डाले थे आप ही थे क्या हो खड़े होई एगा आज अब दिन में लड़का यह लोटा का फोटो डाला था लिखाए कि हमको सेल करना है अरे तो लोटा का फोटो लोटा सेल करिएगा अब साइकल के बारे में बोले थे हैं साइकल आगे सिरिंडा के बारे में बोले थे वह भी बोले थे टेलिग्राम पर नहीं सुनिए सुनिए टेलिग्राम पर सिर्फ कोशन डालना है अलोटा का फोटो से सिरिंडा का फोटो फ तो अभी gas cylinder या कोई महांगा टाइप का चीज़ अभी डालना होगा तो डाल सकते हैं उस पर, Facebook पर डाल सकते हैं, टेलिग्रम पर नहीं, ठीक है, अब आकी कोई आपको डाटे होंगे तो मेरे ही आद में कोई डाटे होंगे, हम यह किसी को रखे होंगे, उसमें बहुत सारे अ पर नहीं को लगा होगा कि मिश्टे होगा, कल आपी लोग पर डाटे हैं मेरे पास, आप लोग हमको जो बढ़ियां से समझने लगिएगा कुछ दिनों में, में अपते टेलर चल रहा है, टेलर का टी स्टाट हुआ है, अभी टेलर भी बाखी है, ठीक है ना, तो जब आप गलाट युज मत के जिएगा, ठीक है?